नमस्कार, जय CLC. मैं समर चौधरी आज आपका CLC के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। कल 3 सितंबर 2023 को मैथमेटिक्स ओलंपियाड के तीन स्टेज में से जो फर्स्ट स्टेज होता है जिसको IOQM बोलते हैं, उसका पेपर कंडक्ट हुआ, जो कि तीन घंटे का पेपर था जिसमें लगभग 30 सवाल आए थे। 3 सितंबर 2023 को मैथमेटिक्स ओलंपियाड में तीन स्टेज में से फर्स्ट स्टेज का पेपर का video solution team CLC आपके लिए लेकर आई है। उससे पहले मैं आपको थोड़ा एग्जाम के बारे में बताना चाहूंगा कि ये एग्जाम तीन स्टेज में होता है, जिसमें फर्स्ट स्टेज को IOQM बोलते हैं, सेकंड को RMO बोलते हैं और थर्ड को INMO बोलते हैं, जो कि मुंबई में एक एसोसिएशन है होमी भाभा, वो इस एग्जाम को कंडक्ट कराता है। अब मैं ये भी बताना चाहूंगा कि CLC क्लास सिक्स से ही प्री फाउंडेशन बैचेस के द्वारा अब अपने बच्चों को इन Olympiads के लिए तैयार कराती है। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये भी बताना चाहूंगा कि CLC ने CLC Techno 2024 लॉन्च कर दिया है, जिसकी रजिस्ट्रेशन चालू है। इसकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीटली ऑनलाइन है, जो कि आप C L C techno dot com पर जाकर इसको विजिट करके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसकी में क्लास फिफ्थ से लेकर ट्वेल्थ साइंस तक के बच्चे इस एग्जाम को दे सकते हैं। इसमें कोई बोर्ड मैंडेटरी नहीं, आप किसी भी state board, CBSE, ICSE board के हो वो आप दे सकते हो। उसके साथ इस साल टेक्नो थोड़े और अच्छे लेवल पर आया है। हमने India के छह स्टेट्स कवर किए हैं, जो कि राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब, यूपी, एमपी। तो आप C L C techno dot com पे जाएं और अपना नियरेस्ट सेंटर सेलेक्ट करें। एग्जाम पाँच नवंबर को होना है और आप अब इस एग्जाम का पार्ट बने और आप देखें कि आप अपने क्लास में हजारों बच्चों के बीच में कहाँ स्टैंड करते हैं।
हेलो बच्चों, जय CLC, myself Pradeep Takhar, team mathematics CLC Sikar. बच्चों तो तीन सितंबर संडे को अपना जो पेपर हुआ है INDIAN OLYMPIAD QUALIFIER IN MATHEMATICS का बच्चों, उसके अंदर नाइन टू ट्वेल्थ के जो चैप्टर्स हैं बच्चों मैथमेटिक्स के, उनको बच्चों कवर किया गया। स्पेशली बच्चों ज्योमेट्री एंड अलजेब्रा को बहुत ही बच्चों अच्छे लेवल पे पूछा गया है, ठीक है। तो बच्चों अपन वन बाय वन क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं बच्चों, ठीक है। तो बच्चों ये अपने पास नोटेशंस है, ठीक है बच्चों, इनका खास आपको ध्यान रखना होता है जो पेपर के अंदर सोल्व करते टाइम, ठीक है। तो बेटा पहला सवाल अपन देखते हैं बच्चों, एन तुम्हारे पास एक बच्चों पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है, एंड बच्चों एन तुम्हारे पास वन टू थाउजेंड के अंदर बच्चों दिया हुआ है, ठीक है, n is from one to thousand, ठीक है। एंड बच्चों अपने पास क्या है बेटा, आप सवाल को आपको ढंग से बच्चों बिल्कुल बारीकी से पढ़ना होता है सवाल में, ठीक है, right. And let m n be the number of integers in the set. बच्चों जो तुम्हारे पास एम एन है बच्चों, वो इंटीजर्स की बच्चों काउंटिंग कर रहा है, ठीक है। एम एन बच्चों क्या है, number of integers in the set, ठीक है बच्चों, इस सेट के अंदर आपके पास बच्चों इंटीजर्स की काउंटिंग कर रहा है, ठीक है। एंड बच्चों ए तुम्हारे पास बच्चों मैक्सिमम है, बच्चों बी तुम्हारे पास बच्चों मिनिमम है, ठीक है। बच्चों ए हमारे पास क्या बेटा, इस सेट के अंदर बच्चों मैक्सिमम इंटीजर्स की बच्चों काउंटिंग करवा रहा है, एंड बी हमारे पास क्या बच्चों, इसी सेट के अंदर मिनिमम नंबर ऑफ इंटीजर्स की काउंटिंग करवा रहा है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे लेट्स अठारह, एक्स वन तुम्हारे पास क्या है बोलो बेटा, अंडर रूट पांच रूट छह, रूट सात एंड बच्चों रूट, ठीक है बच्चों वन थाउजेंड फोर बेटा, ठीक है ना। तो बच्चों इस साइड के अंदर आपके पास एंड बच्चों इसी प्रकार से एक्स टू तुम्हारे पास क्या आएगा बोलो भाई, बच्चों एक्स टू तुम्हारे पास आएगा, एन को टू रखा तो बच्चों रूट नाइन, बच्चों उसके बाद <clears throat> एन को टू रखा तो रूट एट टेन, रूट बच्चों इलेवन एंड अप टू बच्चों यहाँ पे हमारे पास आएगा एन को टू रखा तो अंडर रूट वन जीरो जीरो फोर बच्चों वन जीरो जीरो एट बेटा, ठीक है। एंड बच्चों इसी टाइप से तुम्हारे पास एक्स थाउजेंड बच्चों तुम्हारे पास बनेगा अंडर रूट ऑफ बच्चों यहाँ पे रखा तो under root four thousand one, under root four thousand two and बच्चों यहाँ पे अंडर रूट एन को बच्चों थाउजेंड रखा तो बच्चों ये बन जाएगा तुम्हारे पास फाइव थाउजेंड, ठीक है बेटा। तो बच्चों ए तुम्हारे पास बच्चों मैक्सिमम जो नंबर ऑफ इंटीजर्स है बच्चों वो तो बेटा एक्स वन साइड में आएंगे, और बच्चों मिनिमम नंबर ऑफ इंटीजर्स बेटा है वो बेटा एक्स थाउजेंड में आएंगे यार। बच्चों यहाँ पे अपन देखें बच्चों तो ये तुम्हारे पास बच्चों होता है, ठीक है बेटा, इसमें तुम्हारे पास अपन देखें बेटा तो तुम्हारे पास बच्चों थर्टी वन का जो आपके पास बेटा थर्टी वन का जो स्क्वायर आपके पास होता है बेटा वो होता है नाइन सिक्स वन में, ठीक है ना बच्चों। थर्टी टू का यहाँ से ऊपर निकल जाएगा बच्चों, तो इसमें बेटा यहाँ पे क्या तीन बच्चों आएगा, चार का आएगा बच्चों, पांच का है बेटा, एक का तो आएगा नहीं, दो का बच्चों नहीं आएगा क्योंकि रूट पांच से स्टार्ट हो रहा है बच्चों। तो बच्चों टोटल यहाँ पे जो इंटीजर्स बेटा है वो आएंगे ट्वेंटी नाइन, ठीक है बच्चों, यहाँ बेटा ट्वेंटी नाइन आ जाएंगे, ठीक है। और बच्चों यहाँ पे बेटा अपन देखें बच्चों ना, तो ये तुम्हारे पास बच्चों क्या बन जाएगा बोलो भाई, बच्चों यहाँ पे तुम्हारे पास बेटा टोटल सात इंटीजर बच्चों आएंगे, ठीक है ना बच्चों, यहाँ पे टोटल सात बच्चों इंटीजर आएंगे। तो हमारे पास बच्चों ए का मान तो होगा ट्वेंटी नाइन एंड बच्चों बी का मान मेरे पास सात बच्चों, तो ए माइनस बी मेरे पास बच्चों बन जाएगा बाईस, ठीक है ना। तो बच्चों पहले सवाल का जो तुम्हारे पास आंसर है बच्चों दैट इज ट्वेंटी टू, ठीक है, राइट। नेक्स्ट सवाल आ जाओ बच्चों, ये बिल्कुल सिंपल सा, मतलब बिल्कुल आराम से बच्चों कर सकते थे आप सवाल को। Find the number of elements in the set बच्चों, बेटा इस सेट के अंदर आपको बच्चों नंबर ऑफ एलिमेंट्स की संख्या बच्चों काउंट करनी है। तो बेटा मैंने पुट कर दिया, put log b base a बराबर टी बच्चों, तो बन गया t plus six by t equals to बच्चों पांच। बेटा यहां से टी तुम्हारे पास आएगा दो एंड तीन, ठीक है बच्चों। जब टी तुम्हारे पास टू बच्चों बच्चों है ना, तो log b base a बराबर टू बच्चों, तो b बनेगा ए स्क्वायर बेटा। बेटा ये जो तुम्हारे पास पॉइंट्स हैं ये बच्चों आएंगे तुम्हारे पास y equals to x square graph पे आएंगे बेटा, ठीक है ना। तो बच्चों यहां बेटा इस ग्राफ पे कौन कौन से पॉइंट आ गए बोलो भाई, दो आ गया, चार, तीन, नौ, चार, सोलह बेटा अप टू बच्चों यहां पर अपन देखें भी है ना, तो बच्चों 44 का स्क्वायर अपन देखें भी बच्चों, 44 का स्क्वायर अपन 45 का बेटा स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है ना। 45 का बेटा 45 का स्क्वायर तुम्हारे पास जो भी आएगा 45 इंटू बेटा 45, ठीक है ना, वो बच्चों मेरे पास आएगा यहाँ पे एग्जैक्ट।
ठीक है बेटा, 45 के स्क्वायर तक बच्चों यहाँ पे जाएगा, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ पे एक तो बेटा है नहीं, तो बेटा 44 नंबर बेटा यहाँ पे आ जाएंगे तुम्हारे पास, ठीक है। फिर बच्चों यहाँ पे सेकंड वाले पे क्या आएगा भाई बच्चों, टी का मान 3 अभी, तो log b base a that is 3 बच्चों, तो यहाँ पे b बन जाएगा तुम्हारे पास a पावर 3। तो बेटा ये कौन से पॉइंट अभी बच्चों, ये पॉइंट तुम्हारे पास जाएंगे y बराबर एक्स स्क्वायर पे क्या बच्चों, y इक्वल्स टू एक्स क्यूब पे आ जाएंगे बेटा। तो ये तुम्हारे पास पॉइंट आएगा बेटा 3 27, ठीक है भाई, 4 64, ऐसे बच्चों करके तुम्हारे पास बेटा 13 पे आ जाएंगे बेटा, ठीक है ना, 13 बेटा समथिंग यहाँ पे आएगा, ठीक है भाई। तो बच्चों तुम्हारे पास टोटल बेटा ये पॉइंट आ गए, सॉरी टू एट, टू बच्चों एट भी यहाँ पे आएगा, टू एट भी आएगा, ठीक है ना, ठीक है बच्चों, बारह बेटा बारह आएगा यहाँ पे ना, 12 से बच्चों, तो टोटल बेटा ये बेटा 2 से लेके बच्चों, ठीक है भाई बच्चों 12 तक के पॉइंट ये बेटा, तो 11 बच्चों पॉइंट ये आ गए भाई, ठीक है। तो बच्चों 11 पॉइंट ये हो गए एंड बच्चों 44 पॉइंट वहां से थे भी, तो 44 प्लस का बेटा, सॉरी सॉरी बेटा, यहाँ पे बच्चों तुम्हारे पास 44 आएगा बेटा ना, 44, तो 43 बच्चों यहाँ पे 11 वहां पे बच्चों में, तो 54 पॉइंट्स आ गए हमारे पास टोटल, ठीक है। तो बच्चों इस सवाल का जो आंसर हमारे पास है बच्चों 54 आ जाएगा, ठीक है, 54 will be the answer. Next पे आ जाओ, नेक्स्ट पे क्वेश्चन नंबर 3 पे आ जाओ बेटा। इसको अपन देखें भी तो तुम्हारे पास बच्चों ये 16 upon 37 less than alpha upon beta less than 16 7 upon 16 बच्चों, इसका बेटा अपन इनवर्स लेंगे ना, रेसिप्रोकल बेटा लेंगे तो 16 upon 7 less than beta upon alpha बच्चों लेस देन 37 अपॉन बच्चों 16 बच्चों ना। बेटा क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि बच्चों अल्फा तुम्हारे पास पॉजिटिव इंटीजर है, तो ये बन जाएगा 16 बाई 7 इंटू अल्फा लेस देन बीटा बच्चों लेस देन 37 अपॉन 16 इंटू बच्चों अल्फा भी। बच्चों रेशियो तुम्हारे पास बच्चों एग्जैक्ट हमारे पास बच्चों रेशियो आएगा 2.28 बच्चों आएगा 2.28 इंटू अल्फा लेस देन बीटा, और बच्चों ये आएगा 2.31 इंटू बच्चों अल्फा। अब बच्चों अल्फा को यहाँ पे 10 रखो बेटा, बाकी सब बच्चों डिस्कार्ड हो जाएंगे। बच्चों अल्फा को अपन 10 रखेंगे यहाँ से, तो ये आएगा 22.8 लेस देन अल्फा लेस देन बच्चों 23.1 बच्चों, है ना। तो यहाँ पे इंटीजर बच्चों कौन सा बन गया अभी बच्चों, बीटा मान बन गया आपके पास 23। तो बच्चों सबसे ना लिस्ट जो वैल्यू है स्मॉलेस्ट है बेटा वो आएगा तुम्हारे पास 23। तो बेटा इस सवाल का आंसर हमारे पास बच्चों 23 बन जाएगा, ठीक है जी। नेक्स्ट पे जाओ बच्चों, next let x comma y be the positive integer such that बच्चों यहाँ पे x पावर 4 प्लस का 1 बराबर x माइनस 1 इंटू बच्चों y क्यूब माइनस का 23, then find the maximum possible value of x plus का y। बच्चों इसको मैं लिख सकता हूं x पावर 4 माइनस 1 प्लस का 2 बराबर x माइनस 1 इंटू वाई क्यूब माइनस का 23। बच्चों ये बनेगा मेरे पास <clears throat> इसको बच्चों डिवाइड कर देंगे अपन ना, x माइनस एक, x प्लस एक, एक्स स्क्वायर प्लस का एक अपॉन बच्चों x माइनस का एक plus two upon x minus का वन बराबर वाई क्यूब माइनस का तेईस। बच्चों ये से कैंसिल आउट आपके पास हो गया, तो हमारे पास बन गए x प्लस का one into x square plus का one plus two upon x minus का वन बच्चों बराबर वाई क्यूब माइनस का तेईस। अब आपसे बोला बच्चों x and y positive integers हैं बच्चों, तो ये क्वांटिटी तुम्हारे पास इंटीजर बच्चों आएगी, ये भी क्वांटिटी इंटीजर बच्चों आएगी, तो इट हैज टू इंटीजर। तो बच्चों x माइनस वन तुम्हारे पास इधर क्या होगा वन आर टू बच्चों, तो तुम्हारे पास x का मान या तो दो बेटा या तीन अभी, तो बच्चों मैक्सिमम बच्चों मान निकालना भी, तो बच्चों मैंने x को तीन रखा भी, बच्चों x को मैंने यहाँ पे तीन रख के देखा तो मेरे पास ये क्या बनेगा देखो भी, x को बच्चों तीन रखा, मेरे पास ये बन गया आपके पास तीन पार तो एटी टू बराबर two into y cube minus का तेईस, इसको डिवाइड किया तो फोर्टी वन प्लस का तेईस बच्चों बराबर वाई क्यूब, तो y का मान बच्चों यहाँ से चार आ गया भी, y का मान बच्चों चार आ गया। बच्चों x का मैक्सिमम के लिए बेटा मैंने x को तीन लिया भी, ठीक है ना, ठीक है, तो बच्चों x का मान तीन, y का मान चार भी, तो मैक्सिमम बच्चों मान आ जाएगा सात। तो आपके पास फोर्थ वाले सवाल का जो आंसर है बच्चों बनेगा सात, ठीक है। बच्चों सवाल को आपको बिल्कुल ढंग से पढ़ना है एंड देन बच्चों आपको उसको अप्रोच करना है सवाल को सोल्व करने के लिए। नेक्स्ट सवाल देखिए बच्चों, इन बच्चों ट्रायंगल एबीसी, इसका डायग्राम बनाओ, बहुत ही अच्छा सवाल बेटा, ये बहुत ही सिंपल सवाल है बच्चों। एबीसी तुम्हारे पास ये एक ट्रायंगल है एंड बच्चों let E be the mid point of, बच्चों ई तुम्हारे पास एसी का मिड पॉइंट है and F be the mid point, बच्चों F be the mid point of AB and बच्चों medians BE and CF intersect at G, let Y and Z be the mid points of BE and CF। बच्चों तुम्हारे पास Y इसका मिड पॉइंट है एंड बच्चों Z इसका मिड पॉइंट है, ठीक है जी। If the area of the triangle ABC बेटा, बच्चों एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी तुम्हारे पास क्या भाई बच्चों वो दे रखा फोर एटी भी, तो आपसे पूछा भाई area of triangle G Y Z equals to what, ठीक है भाई। बच्चों आपसे इसका बच्चों एरिया पूछा हुआ इस ट्रायंगल का, ठीक है ना, इसका बच्चों आपसे एरिया पूछा हुआ। आप बच्चों जानते हो मीडियन क्या करता है बेटा, इसको टू टू वन के रेशियो में डिवाइड करता है। तो बच्चों मैं ऐसा रेशियो ले रहा हूं भाई, मान लीजिए बेटा मैंने एज्यूम किया let B F sorry B E मेरे पास मान लीजिए बेटा सिक्स एक्स है एंड बच्चों सी एफ को मैंने मान लिया सिक्स वाई, तो बच्चों आपके पास ये टू टू वन का रेशियो होता भाई, तो बच्चों ये टू एक्स आएगा, ये बच्चों फोर एक्स आएगा, ठीक है बच्चों फोर एक्स आएगा बेटा, ये तीन एक्स क्योंकि वाई इसका मिड पॉइंट अभी, तो बच्चों ये तीन एक्स हो गया तो बच्चों एक्स हो गया, इसी टाइप से ये बच्चों तीन वाई, तो ये तुम्हारे पास वाई बच्चों हो गया। तो अपन एरिया का कंपेयर कर लें अभी, मतलब बच्चों area of triangle G Y Z upon area of triangle B G C बच्चों। ये क्या बनेगा अभी बच्चों, चार एक्स अपॉन एक्स तो बन जाएगा एक बटा चार का स्क्वायर क्या। अब बच्चों एबीसी ट्रायंगल का एरिया आपको पता रखा 480, तो बच्चों इसका एरिया क्या बनेगा अभी बच्चों, जी वाई सी का एरिया बनेगा 160, ये भी 160 बेटा ना, ठीक है भाई। तो बच्चों आपके पास बी जी सी का जो एरिया तुम्हारे पास बच्चों, इसका आपके पास 160 भी है ना, तो बच्चों आपके पास area of triangle G Y Z बराबर one upon sixteen into one sixty बच्चों, है ना, तो कैंसिल हो गया तुम्हारे पास बन गए 10 बच्चों। तो ट्रायंगल जी वाई जेड का जो एरिया तुम्हारे पास बनने वाला है इट विल बी 10, ठीक है बच्चों। आगे का जो सवाल है जो बच्चों आपके मेरे साथी लोग आपको बच्चों सोल्व करवाएंगे। थैंक यू, जय CLC।
Hello everyone, this is Sushil Chaudhary, team math CLC Sikar। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं 3 सितंबर 2023 को जो IOQM का एग्जाम हुआ था, उसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर 10 तक डिस्कस करते हैं। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 से। क्वेश्चन देखो क्या पूछा है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। Let x be the set of all even positive integers n such that the measure of angle of some regular polygon is n degrees, find the number of elements in x। इसमें सबसे बड़ी दिक्कत ये थी, जो पॉलीगन की साइड्स हैं वो लोग n समझ रहे थे, लेकिन इसमें पॉलीगन की साइड्स नहीं दी हुई n, यहाँ पे पॉलीगन की साइड अपने लिए अननोन है। ओके, तो हम लोग क्या करते हैं, किसी भी पॉलीगन के इंटरनल एंगल का जो सम का फॉर्मूला होता है वो सबको पता है। Let the side of number of side of the polygon are suppose m, मान लेते हैं कि m साइड्स का, let the number of sides in the polygon, sorry of the polygon लिख देते हैं, of the polygon are m। N हम लोग इसलिए नहीं ले रहे, n ऑलरेडी यूज हो रहा है। n के n किसको बोल रहा है, x with the set of all even positive integers n। तो इवन इंटीजर्स जो है उनको वो n से शो कर रहा है, इसलिए हमने number of side of the polygon m ले लिया। ओके, अगर किसी पॉलीगन के साइड m है तो उसमें sum of internal angles of polygon क्या होता है, m minus two into one eighty. ठीक है, डिग्री में बात कर रहे हैं अपन। अगर उसके एक एंगल की बात करें तो हम बोलेंगे डिवाइड बाई एम। ओके, यहाँ पे एक पर्टिकुलर एंगल की बात हो रही है, एक एंगल की बात हो रही है, इसलिए हमने डिवाइड बाई एम कर दिया। और ये किसके इक्वल आ रहा है, एन, जो अपना इवन इंटीजर बोला है एन, उसके इक्वल है एन। एन यहाँ पे इवन इंटीजर है।
और वो भी इसने इवन इंटीजर भी बोला है और वो भी पॉजिटिव इंटीजर बोला है। ओके, तो जो n है वो एक तरीके से 2 का मल्टीपल है, तो हम लोग मान लेते हैं 2 लेमडा के बराबर इसको पुट कर देते हैं, तो m minus two into one eighty upon m, और इसको हम 2 लेमडा के इक्वल कर देते हैं। ओके, 2 लेमडा के इक्वल करेंगे, 2 से हम लोग इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, तो यहाँ पे क्या बन रहा है हमारे पास, m minus two into ninety divide by m equals to lambda. ठीक है, अब यहाँ पे जो 2 लेमडा था वो इवन इंटीजर था, अब लेमडा है वो एक इंटीजर है, पॉजिटिव इंटीजर है, तो यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है लेमडा की जो वैल्यू है एक पॉजिटिव इंटीजर आनी चाहिए। ठीक है, अब देखो हम लोग m को दोनों से डिवाइड करते हैं, m माइनस टू को, m माइनस m को भी और इस माइनस टू को भी m से डिवाइड करते हैं और 90 को मल्टीप्लाई कर देते हैं अंदर। तो ये जो वैल्यू बन रही है ये बन रही है, पहले m से डिवाइड कर रहा हूं मैं, 1 minus two by m into ninety is equals to lambda. Okay, तो ये 90 से मल्टीप्लाई करते ही बन रहा है 90 minus one eighty by m is equals to lambda. अब देखो आगे सोल्व करते हैं इसको, तो हमारे पास जो आ रहा था वो आ रहा था 90 minus one eighty by m is equals to lambda. अब ये इंटीजर कब आएगा, जब 180 पूरा पूरा डिवाइड हो जाए, किससे, m से, और वो कब हो सकता है, जब m उसका डिवीजर हो। ओके, तो सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा 180 के नंबर ऑफ डिविजर्स कितने होंगे। तो तुम जानते हो 180 को हम कैसे लिख सकते हैं, 180 को हम लिख देते हैं 45 इंटू फोर, और 45 को फर्दर हम लोग स्प्लिट करेंगे तो ये आ जाएगा 9 इंटू फाइव इंटू फोर। तो हम इसको लिख सकते हैं two raise to power two into three raise to power two into five raise to power one. तो टोटल नंबर ऑफ डिवीजर इसके कितने बनेंगे भाई, two plus one, two plus one and one plus one. तो ये three into three into two, total आ गया अपने पास 18। अब पता है 18 आंसर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे अपने को ये बात ध्यान देनी है, हमने number of sides of the polygon को m लेट किया था, तो उसके लिए एक तो m एक नहीं हो सकता, दो नहीं हो सकता, क्यों, पॉलीगन के लिए मिनिमम साइड 3 होनी चाहिए। और हमारे जो ये डिवीजर आए हैं 18 180 के, उसमें 1 भी इंक्लूड हो रखा है और 2 भी, तो इन 18 में से हम क्या करेंगे, फ्रॉम 18 माइनस 2, क्योंकि m equals to 1 and m is equals to 2 have to be excluded तो करेक्ट आंसर हमारे पास क्या रहेगा, 16। तो ये काफी सिंपल क्वेश्चन था, जो भी अपने 30 क्वेश्चन है उसमें one of the easiest question था ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन देखो, ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Unconventional dice are to be designed such that the 6 faces are marked with the numbers from 1 to 6 with 1 and 2 appearing on the opposite faces. तो ये क्या कहना चाहते हैं कि हमारे को एक डाइस है, उस पर नंबरिंग करनी है 1 से लेकर 6 तक, और इसने पहले ही फिक्स कर दिया 1 और 2 ऑपोजिट साइड में। तो ध्यान से देखिए भाई, अपन एक डाइस बनाते हैं, सपोज करो ये, इसमें यहाँ इसने 1 है और 1 के ऑपोजिट, 1 के जस्ट ऑपोजिट मान लो, यहाँ पे इसके जस्ट पीछे मान लेते हैं 2, ये 1 है, इसके नीचे मतलब 1 सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन पे ले रहे हैं हम लोग और 2 उसके जस्ट नीचे, मतलब जस्ट ऑपोजिट। और 3 4 5 6 देखो यहाँ 3 है मान लो, ये 4 है, 3 के पीछे मान लो 5 है और इस 4 के सामने इधर 6 है। तो हमने क्या किया है, 1 और 2 को तो टॉप पोजीशंस दे दी और 3 4 5 6 को सर्कुलर मार लो, एक तरीके से सर्कुलर मैनर में हमने मान लिया। अब इसने बोला क्या है, further each face is coloured with either red और yellow with opposite faces always of the same colour. तो ये क्या कहना चाहता है, each face is coloured with either red और येलो। मान लो कि जैसे 1 पे है, ये 1 भी, 1 पे हम लोग या तो रेड कलर करेंगे या येलो करेंगे, और आगे बता रहा है with opposite faces always of the same colour, मतलब अगर हमने 1 पे रेड किया तो 1 के ऑपोजिट जो 2 था उस पे भी रेड होगा, और 1 पे येलो किया तो 2 पे भी येलो होगा। तो एक तरीके से मैं कह सकता हूं ऑपोजिट फेसेस को कलर करने के दो तरीके हैं अपने पास, जैसे 1 और 2 दोनों पे आइदर रेड और येलो, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, two dice are considered to have the same design if one of them can be rotated to obtain a dice that has the same number and color on the corresponding faces as the other one, find the number of distinct dice that can be designed. तो यहाँ पे हम लोगों को सर्कुलर परमुटेशन का कंसेप्ट यूज करना पड़ेगा। जैसे हम लोग सर्कुलर परमुटेशन के अंदर क्या करते हैं कि सपोज करो ये तीन लोग बैठे हैं ए बी सी, अब हम लोग सर्कुलर परमुटेशन में ये सीखते हैं कि जब तक एक को फिक्स ना कर दिया जाए, जब तक हम एक को फिक्स नहीं करेंगे तो बहुत सारे, अगर हम डायरेक्ट जैसे एक लीनियर वे में हम ए बी सी को जब अरेंज करते हैं, मान लो तीन डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं ए बी सी, इनको हम लीनियर वे में अरेंज करते हैं तो फैक्टोरियल 3 हमारा आंसर रहता है, फैक्टोरियल 3 दैट इज 6। लेकिन सर्कुलर मैनर में ऐसा नहीं होता। अगर हम लोग इसको फैक्टोरियल 3 करेंगे तो कुछ केसेस सेम हो जाएंगे। कैसे? अब मान लो हमने इसको रोटेट कर दिया, ए इधर आ गया, सी इधर आ गया, बी इधर, ए इधर आया, सी इधर आया, बी इधर आया, तो ये सेम कंसिडर किए जाएंगे ये दोनों। क्यों? जैसे मैं बी के राइट में बोल देता हूँ सी है और बी के लेफ्ट में ए है, बी के राइट में सी है और बी के लेफ्ट में ए है। तो अगर हम अब बी की पोजीशन में जाएं तो बी की पोजीशन में अब भी लेफ्ट में ए ही है और राइट में सी है, तो इस तरीके से ये दोनों सेम कंसिडर किए जाएंगे। तो हमें सर्कुलर परमुटेशन में क्या सीखते हैं हम लोग कि एक ऑब्जेक्ट है उसको फिक्स किया जाएगा और इन दो को रोटेट करेंगे हम लोग फैक्टोरियल 2 वेज में, तो ये फैक्टोरियल 2। तो इन तीन ऑब्जेक्ट को अगर एक सर्कुलर मैनर में अरेंज करना है तो इसके नंबर ऑफ वेज फैक्टोरियल 3 ना होगी, फैक्टोरियल 2 होंगे। ये चीज हम लोग सीखते हैं। सेम वे में हमें इन चारों को 3 4 5 6 जो 3 4 5 6 है जो हमारे सर्कुलर मैनर में एक तरीके से है, क्योंकि 1 और 2 तो एक तो बॉटम मोस्ट एक टॉप मोस्ट पोजीशन पे है, तो इन चारों को, इन चारों को 3 4 5 6 जो दे रखे हैं इनको अरेंज करने के हमारे नंबर ऑफ वेज होंगे फैक्टोरियल 4 माइनस 1, फैक्टोरियल 4 माइनस 1। ये तो हो गया इनको अरेंज करने के तरीके। अब कलरिंग करनी है। कलरिंग में हम लोगों ने, हमारे को पता है कि ऑपोजिट फेसेस पे सेम कलर होना चाहिए और ऑपोजिट फेस पे रेड भी हो सकता है और ऑपोजिट फेसेस पे येलो भी हो सकता है। तो दो ऑपोजिट फेसेस हैं, उनको कलर करने के दो तरीके, आइदर रेड और येलो। तो इन दो, जैसे 1 और 2 वाले दो हैं, इनको कलर करने के दो तरीके। सिमिलरली 4 और उसके जो पीछे है उनको भी दो, सिमिलरली 5 और उसके पीछे उसको भी दो। तो नंबर ऑफ वेज हो जाएंगे factorial 3 that is 6 and this is 8, so 48 is the correct answer. तो काफी सिंपल क्वेश्चन था, थोड़ा ट्रिकी था। सर्कुलर परम्यूटेशन हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 8। देखो भाई, ये है given at two by two tile and 7 dominoes जो कि two by one tile, find the number of ways of tiling that is cover without leaving gaps and without overlapping of any two tiles. Okay, at two by seven rectangle using sum of these tiles. हमारे को एक टू बाई सेवन का जो एरिया है, टू बाई सेवन का एरिया है, उसको फिल करना है without any gap and without any overlapping, और यूज करना है हमारे को एक टू बाई टू की टाइल है और एक two by seven two by one की है। तो ऑब्वियसली बात है जो हमारे पास सेवन डोमिनोज और टू बाई टू का एक टाइल दिया हुआ है वो एरिया ज़्यादा है जितना अपने को कवर करना उससे, तो हमारे को सिलेक्शंस करने पड़ेंगे, क्योंकि टू बाई सेवन का मतलब इसका फोर्टीन स्क्वायर यूनिट जो एरिया आ रहा है, और यहाँ पे हमारे पास जो अवेलेबल है इसको फिलअप करने के लिए एक टू बाई टू का तो फोर तो ये हो गया और सेवन इसके हैं तो फोर्टीन ये हो गया, तो अपने पास जो एरिया है वो एटीन है। तो इसका मतलब हमारे को केसेज लेके चलना पड़ेगा। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम केस वन ये लेके चलते हैं कि हम लोग ओनली डोमिनोज ही यूज करते हैं, only dominoes. So filling area using dominoes, जो कि two by one tile, two by one area का टाइल है। तो हम पहले जनरल केस लेते हैं, टू बाई सेवन का ना लेके टू बाई एन का केस लेके चलते हैं रिकर्जन फॉर्मूला ड्राइव करने के लिए। तो मैंने क्या किया, एक टू बाई एन डायमेंशन का रेक्टेंगल ले लिया, ठीक है, और मैं इसको फिल करना चाहता हूं किससे, टू बाई वन से, टू बाई वन का टाइल यूज करके। तो देखो इसका तरीका क्या है, तो मैं टोटल नंबर ऑफ एज इसके मान लेता हूं, सपोज करो F N, okay, total number of edge इसके मान लेता हूं एफ एन। तो पहला तरीका तो मैं ये यूज कर रहा हूं कि मान लो सपोज करो मैंने एक यहाँ पे टू बाई वन का यहाँ पे रख दिया, तो यहाँ पे जो अपने पास विड्थ, जो ये वाली जो विड्थ, जो लेंथ सॉरी बच रही है वो एन माइनस वन बच रही है, क्योंकि हमारे पास टोटल ये जो दे रखा है ये टू बाई एन का, तो ये एन हो गया। तो अगर मैं टू बाई वन का डोमिनोज यहाँ पे यूज कर लेता हूं तो ये जो हमारी लेंथ आगे बच रही है एन माइनस वन बच रही है, तो मैं इसको लिख सकता हूं, रिकर्जन फॉर्मूला डराइव कर रहे हैं हम लोग, F N equals to F N minus one. और दूसरा तरीका हम लोग क्या लगा सकते हैं भाई, दूसरा तरीका हम लोग ये लगा सकते हैं, ये टू बाई एन का है। मैंने क्या किया, सपोज करो टू बाई वन का एक डोमिनोज यहां रख दिया और टू बाई वन का एक डोमिनोज यहां रख दिया, तो इस बार जो हमारी लेंथ कवर हो गई है वो टू हो गई है, तो जो बच रही है ये एन माइनस टू बच रही है, बोल सही है, जैसे यहाँ पे जो बच रही थी ये एन माइनस वन बच रही थी। तो इसके लिए हमने इसको फिल करने के तरीके, क्योंकि हम पूरे जब एन, इसका लेंथ पूरा एन ले रहे हैं तो हमने उसको नंबर ऑफ एज बताया एफ एन। तो अगर ये जो लेंथ बच गई है एन माइनस वन है तो इसके तरीके बच के एफ एन माइनस वन, और यहाँ पे जो बच रही है वो एन माइनस टू, तो plus F N minus two.
ये मेरे हिसाब से तुम समझ पा रहे हो। तो मैं फिर से फॉर्मूला लिख देता हूँ, F N is equals to F N minus one plus F N minus two, ठीक है। अब हम लोग इससे एक सीरीज, फिबोनाची सीरीज जो हम पढ़ते हैं वैसी सीरीज हो जाएगी, लेकिन नॉट एग्जैक्टली द सेम, लेकिन उससे मिलती जुलती सेम पैटर्न के ऊपर। देखो कैसे, अगर हम एन का वैल्यू वन लें, सपोज करो एन का वैल्यू वन ले लेते हैं, अगर हमने टू बाई एन लिया था, टू बाई एन हम लोग कंसिडर करके चल रहे थे, अगर हम एन इक्वल टू वन लेते हैं, एन इक्वल टू वन, तो ये क्या बन रहा है टू बाई वन, ये बन जाएगा टू बाई वन। तो इसको फिल करने का तो एक ही तरीका हुआ, कैसे, क्योंकि हमारे पास हम डोमिनोज यूज कर रहे हैं जो कि टू बाई वन का ही है, तो इसको फिल करने का तरीका हुआ एक, तो इसलिए हम एफ वन जो बोलेंगे वो वन ही आएगा, क्योंकि एफ एन हमने क्या बोला था, जब इसकी लेंथ एन थी उसको फिल करने का नंबर ऑफ वेज देखा तो एफ एन, अब इसकी लेंथ हमने टू बाई वन लिए तो एफ वन आएगा, इससे सिंपल सी बात है, वो वन आया। अगर एन इक्वल टू टू लेते हैं हम लोग, एन इक्वल टू टू, तो ध्यान से देखिए भाई, एन इक्वल टू टू लेंगे तो ये टू बाई टू का बन जाएगा, टू बाई टू। अब टू बाई टू का फिल करने का तरीका देखो ध्यान से, हम लोग थोड़ी सी स्पेस यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं। तो देखो टू बाई टू का मैं बना रहा हूँ, टू बाई टू का बना लेता है मान लो। अब ये तो एरिया तो हम लोग जो बना रहे हैं रेक्टेंगल टू बाई टू का है, लेकिन हम लोग फिल किससे कर रहे हैं, डोमिनोज टू बाई वन से। तो देखो इसका तरीका क्या है, सपोज करो एक तरीका तो ये मान लेते हैं, ये मैंने टू बाई वन का एक रख दिया, ये वन है, और एक टू बाई वन का यहाँ रख दिया, ये वन है, तो दो डोमिनोज, एक तो तरीका ये हो गया, ये टू बाई वन का एक यहाँ रख दिया, टू बाई वन का एक यहाँ रख दिया, ओके। दूसरा तरीका देखते हैं, इस बार हम लोग क्या कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, ये टू बाई वन का एक डोमिनोज, ये भी टू बाई वन का एक डोमिनोज। तो ध्यान से देखो, अगर टू बाई टू का एरिया है तो उसको फिल करने के दो तरीके हमारे पास आ रहे हैं। दो तरीके कैसे, एक बार दोनों डोमिनोज को वर्टिकली पुट कर दिया, एक बार दोनों डोमिनोज को हॉरिजॉन्टली पुट कर दिया। तो यहाँ पे एफ ऑफ टू जो आ रहा है हमारे पास वो टू आ रहा है, एफ ऑफ टू जो आ रहा है वो टू आ रहा है। अब ध्यान से देखो, आगे हम लोग इसको सोल्व करते हैं। हमने सबसे पहले डेराइव किया था एफ एन रिकर्जन फॉर्मूला जो है एफ एन F n is equals to F n minus one plus F n minus two. तो हमने एफ ऑफ वन लिख दिया वन, एफ ऑफ टू आ गया था हमारा टू। ये कैसे आया मैंने बताया, क्योंकि हमने टू बाई एन के लिए लिखा था जनरलाइज फॉर्म। जब हम वन ले रहे हैं एन की जगह तो two by one, two by one में तो एक ही तरीका है, क्योंकि हमारे पास जो डोमिनो है वो टू बाई वन का ही है, और अगर टू बाई वन का जैसे एन की जगह वन रखते हैं तो टू बाई वन का तो एक ही तरीका होगा, एक डोमिनो टू बाई वन का रख देंगे, इसलिए वन आया। जब हम एन की जगह टू रख रहे हैं तो ये टू बाई टू का बन रहा है। टू बाई टू के मैंने दो तरीके बताए कि टू बाई वन के जो दो डोमिनो हैं उनको आइदर हॉरिजॉन्टली पुट कर दो, आइदर वर्टिकली पुट कर दो, दो। अब एफ ऑफ थ्री हमारे पास इजीली आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे एन की जगह थ्री रखेंगे तो यहाँ पे अपने आप इस फॉर्मूले से यहाँ पे एफ टू, यहाँ पे एफ वन, तो इनको ऐड करते जाओ प्रीवियस टू को। भाई क्या कह रहा है ये फॉर्मूला, बोल क्या रहा है ये फॉर्मूला, बोल रहा है कि एफ एन निकाल रहा है तो इसके प्रीवियस टू को ऐड करते जाओ। तो ये ऐसे ही एफ ऑफ थ्री, थ्री आ गया, एफ ऑफ फोर प्रीवियस टू को ऐड करो फाइव आ जाएगा, एफ ऑफ फाइव प्रीवियस टू को ऐड कर दो भाई एट आ जाएगा, एफ ऑफ सिक्स प्रीवियस टू को ऐड कर दो भाई थर्टीन आ गया, एफ ऑफ सेवन प्रीवियस टू को ऐड कर दो ट्वेंटी वन। और हमारा एरिया भी टू बाई सेवन का था तो हमारे को एन बराबर सेवन ही रखना है, तो टू बाई सेवन का तो अपना आ गया एफ ऑफ सेवन ट्वेंटी वन आ गया हमारा। तो ये तो हमारा एक केस हुआ है जब हम पूरा जो एरिया है उसको फिल कर रहे हैं किससे, टू बाई वन के डोमिनो से। लेकिन दूसरा केस हम क्या ले सकते हैं, केस नंबर दो, using one tile of dimension two by two and five dominoes two by one. ये देखो काफी इंटरेस्टिंग है यहाँ पे। अब हम क्या कर रहे हैं, इसके सेवन पार्ट में कर रहा हूँ, one two three four five six, ये टोटल जो लेंथ है वो सेवन है, ये टू है। अब देखो एक तो टू बाई टू का टाइल हमारे को यूज करना, क्योंकि हमारे पास क्वेश्चन में गिवन था कि हमारे पास एट टू बाई टू टाइल और सेवन डोमिनोज है। ओके, तो अब ध्यान से देखो यहाँ पे, अगर मान लो मैं पोजिशनिंग कर रहा हूँ, टू बाई टू का टाइल हमने यहाँ रख दिया, टू बाई टू का टाइल यहाँ रख दिया, मैं नंबरिंग कर रहा हूँ, यहाँ से स्टार्ट किया वन नंबर। अगर मैं टू बाई टू का टाइल यहाँ रखता हूँ तो ये तो फिल हो गया, आगे क्या बचा, वन टू थ्री फोर फाइव।
और उसको किससे फिल करना है, डोमिनोज से। और डोमिनोज के लिए हमने फॉर्मूला डेराइव कर रखा है, ये रहा, और वो कितने हैं, 5। तो एफ फाइव, एफ फाइव क्या है हमारे पास, एफ फाइव है अपने पास 8। तो इसको फिल करने का तो वन एक तरीका हो गया, क्योंकि इससे पहले तो कुछ है ही नहीं। 8 प्लस, अगर मान लो ये टू बाई टू का टाइल हम यहां से स्टार्ट ना करें, यहां से रखना स्टार्ट करें, एक मिनट, हम्म, यहां से कर रहे थे हम लोग, तो 1 2 3 4 5 6 7, ओके। सबसे पहले जो हमने लिखा है, हमने टू बाई टू का जो टाइल है उसको यहाँ रखा है, यहाँ पे। तो बाद में कितने स्पेस अपने पास वैकेंट थे जो वन वन यूनिट में, क्योंकि अपने को एक टू बाई टू का तो एक ही टाइल है, बाकी अपने पास डोमिनोज यूज करने हैं हमारे को, तो फाइव टू बाई वन के डोमिनोज रखेंगे अपन। उसके लिए हमारे पास तरीका क्या है, एफ फाइव यहाँ पे डायरेक्ट लिखा हुआ है अपने पास 8 प्लस अगली बार अगर मैं डोमिनो को इसको टू बाई टू का जो टाइल है उसको यहाँ रख दूं, मैं पोजिशनिंग कर रहा हूँ, इस बार टू बाई टू का टाइल यहाँ 2 नंबर से स्टार्ट किया हमने, 2 नंबर। अब पता क्या है, एक तो पहले वाला खाली रह गया और 4 बाद वाले, एक तो पहले वाला और 4 बाद वाले, तो एफ वन इंटू और ये एफ फोर, तो एफ वन कितना अपने पास 1 और एफ फोर कितना अपने पास भाई 5 प्लस, अब मैं कहां से रख रहा हूं, जो अपना टू बाई टू का टाइल है वो 3 नंबर से यहां से रख रहा हूं, तो ये देखो इस बार यहां पे, तो इस बार क्या हो गया, 2 तो पहले वाले, ये 3 नंबर पे रख रहा हूं इस बार, 2 तो पहले वाले खाली रह गए और 3 बाद वाले, तो एफ टू पहले 2 को भरने के लिए एफ टू, एफ टू कहां पे है अपने पास 2, और बाद वाले 3 खाली रह गए, तो एफ थ्री कितना है अपने पास 3 प्लस, इस बार मैं नंबर 4 से स्टार्ट कर रहा हूं इस टाइल को टू बाई टू वाली को, ये देखो ये, तो पहले रह गए 3 बाद में रह गए 2, तो F three into F two, F three three है और एफ टू टू है, प्लस अगर मैं इसको 5 नंबर से स्टार्ट करता हूं तो ध्यान से देखो, इस बार पहले कितने रह गए 4 और बाद में 1, तो 4 के लिए एफ फोर कितना है भाई अपने पास 5 और 1 के लिए 1 है ही। और अगर मैं यहां से टू बाई टू के टाइल को रखता हूँ, 6 नंबर रख रहा हूँ यहाँ पे, लास्ट जो नंबर होगा, क्योंकि इसके बाद तो टू बाई टू का रख नहीं पाएंगे, तो बाद में तो कुछ नहीं बचा, पहले वाले कितने बच गए 5 बच गए, तो एफ फाइव कितना हमारे पास 8। तो देख सकते हैं हम पहले 3 और आखिरी के 3 सेम ही आ रहे हैं, तो पहले 3 तो 8, 8 और 5 13, 13 और 6 19, तो 19 दूनी 38, तो ये आ जाएगा 38। और पहले अपना जो आंसर आया था, पिछला जो पहला केस था उसका आंसर आया था अपने पास, सॉरी यहाँ पे एफ सेवन ये 21। तो हमारे दोनों केसेस के आंसर को अपन ऐड करेंगे तो 21 प्लस 38 दैट इज 59।
तो इसमें थोड़ा सा सोचने वाला क्वेश्चन था, ये अच्छा क्वेश्चन था, 2 मार्क्स के लिए अगर देखें तो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फिर से क्वेश्चन काफी इजी था लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी था, एक चीज में गलती हो सकती थी। देखो अपन डिस्कस करते हैं। Find number of triples, actually triplets लिख देते हैं इसको। Find the number of triplets A B C of positive integers such that A B is prime. अब देखो सबसे पहले तो ए बी सी जो है वो पॉजिटिव इंटीजर्स है, तो सिंपल सी बात है, अगर अपने को ए बी प्राइम चाहिए, ए बी अपने को प्राइम नंबर चाहिए, तो ये साफ साफ पता लग रहा है कि either A is, either A is 1 और बी इज 1, क्योंकि अगर ये 1 नहीं होंगे तो फिर ए बी का मल्टीप्लीकेशन प्राइम नहीं होगा, तो दोनों में से एक को तो 1 होना पड़ेगा, और ए बी 1 हो सकता है और बी भी 1 हो सकता है। तो यहाँ पे यही दो केस हम लेके चलेंगे कि आइदर ए इज 1 और बी इज 1। ओके, तो हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं आइदर ए इक्वल टू 1 और बी इक्वल टू 1। फिर आगे देखो, आगे क्या बोल रहा है, BC is a product of two primes. BC जो है वो प्रोडक्ट है दो प्राइम नंबर्स का। ओके ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी गलती जो हो रही है वो ये हो रही है, बीसी जो है वो प्रोडक्ट है दो प्राइम नंबर्स का। उसने ये नहीं कहा कि बी और सी दोनों प्राइम होने चाहिए, उसने ये नहीं कहा है कि बी और सी दोनों प्राइम होने चाहिए। बीसी है वो प्रोडक्ट होना चाहिए दो प्राइम नंबर्स का। जैसे मान लो सपोज करो कोई, ए, बीसी है, वो उसने बोला product of two prime numbers. तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि अगर बी वन हो जाए और सी को सिक्स ले लें, मैं मान लो बी वन ले लेता हूँ, सी सिक्स ले लेता हूँ, तो बी सी सिक्स आ गया। तो ये जो सिक्स है product of two prime numbers है कि नहीं है? है बिल्कुल, टू एंड थ्री का प्रोडक्ट है, दो प्राइम नंबर्स का प्रोडक्ट है, और यहाँ पे बी और सी दोनों प्राइम नहीं आए, दोनों प्राइम नहीं है। तो यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि बी और सी दोनों को प्राइम लेना जरूरी नहीं है। ठीक है, तो अपन आगे चलते हैं। तो ध्यान से देखिए, आगे A B C is not divisible by square of any prime, तो ए बी सी के प्रोडक्ट में ऐसा, ए बी सी के प्रोडक्ट में का कोई भी फैक्टर, कोई भी फैक्टर है वो अपना जो जितने भी प्राइम नंबर है उसका स्क्वायर उसमें नहीं होना चाहिए, सिंपल सी बात है। और इन तीनों का जो प्रोडक्ट है वो लेस देन इक्वल टू 30 दे रखा है, लेस देन इक्वल टू 30। तो अपन आगे बढ़ते हैं इसमें। हम्म, तो ध्यान से देखिए, ये कंफ्यूज नहीं होना इनको, ठीक है। तो हम पहला केस लेके चलते हैं, केस नंबर 1, ए इक्वल्स टू 1। अब देखो इसने बोला ए बी इज प्राइम, तो ए वन ले लिया तो बी प्राइम नंबर होगा, सिंपल सी बात है। और केस नंबर 2 मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, ए प्राइम हो जाए एंड बी वन हो जाए, सिंपल है, बी इक्वल टू 1। तो ध्यान से देखो ए बी प्राइम होना चाहिए, तो A one, either A one B prime और ए प्राइम बी वन। तो देखो ए को हम 1 फिक्स कर रहे हैं, 1, ए वन है। अब सपोज करो बी प्राइम है, तो मैं कैसे बनाता हूँ, पहले मैं बी की जगह फिक्स कर रहा हूँ वैल्यू 2, ओके। तो ध्यान से देखो 1 2, आगे हम 3 ले लेते हैं। अच्छा सी की जगह हम 2 क्यों नहीं ले रहे, अगर हम सी की जगह 2 लेंगे, अगर हम सी की जगह 2 लेंगे तो इनका जो प्रोडक्ट करेंगे तो 2 का स्क्वायर बनेगा उस प्रोडक्ट में, तो जो कि इसने साफ साफ मना किया है A B C is not divisible by square of any prime, तो सेम नंबर हमें लेना ही नहीं है, ओके। तो डिफरेंट लेंगे, तो 1 2 3, 1 2 5, 1 2 7, 1 2 11, 1 2 13। देखो प्रोडक्ट भी मैं साथ साथ देख रहा हूँ, 30 है उससे कम दे रखा है, तो 1 2 17 अगला है वो नहीं हो सकता, 34 हो जाएगा प्रोडक्ट। तो अब ये तो वैल्यू होगी 2 की, मैं, मैंने बी की जगह 2 फिक्स किया था, अब मैं बी की जगह 3 फिक्स कर रहा हूँ, 1 3, और आगे हम ले लें वापस 2 नहीं ले रहा हूँ मैं। देखो ध्यान से, केसेस को कम करने के लिए, जल्दी सॉल्व करने के लिए हम इन दोनों को फैक्टोरियल 2 कर देंगे, तो अपने आप 2 3 आपस में चेंज हो जाएंगे, इंटरचेंज, इनको भी फैक्ट, तो हम मैं आगे चल के जो नंबर ले रहे हैं उससे बड़े वाले नंबर ही खाली कंसिडर कर रहा हूँ। तो 1 3 के बाद मैं 5 ले रहा हूँ, 1 3, इसके बाद हम 1 3 के बाद 1 3 5 है, 1 3 7 ले सकते हैं, वन थ्री इलेवन हम लोग नहीं ले सकते, वन थ्री इलेवन लेंगे तो थर्टी थ्री हो जाएगा प्रोडक्ट, तो वो भी हम नहीं ले सकते। और वन फाइव लेंगे तो वन फाइव सेवन वो भी ज़्यादा हो रहा है, तो इतने ही केसेज आएंगे, लेकिन इनमें दो दो केस बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि टू थ्री है यहाँ पे, इसको थ्री टू भी लिख सकते हो, टू फाइव है फाइव टू भी लिख सकते हो। ऐसे फैक्टोरियल टू वन को चेंज नहीं करना है क्योंकि वन हमने फिक्स ले रखा है, ए इक्वल टू वन है, ए इक्वल टू वन है इस केस में। तो टोटल देखो केस कितने हैं, one two three four five six seven, लेकिन इन सेवन से डबल केस बनेंगे क्योंकि इन टू और थ्री को हम इंटरचेंज कर सकते हैं, टू फाइव को कर सकते हैं, टू सेवन को कर सकते हैं। तो मैं ऐसे कह सकता हूँ सेवन केस है इंटू फैक्टोरियल टू, तो ये फोर्टीन केसेस बन गए अपने पास। अपने पास केसेस कितने बन गए, फोर्टीन। दूसरा क्या ले रहे हैं, A prime and B one, A prime and B one, इस बार बी को फिक्स कर रहे हैं, ए प्राइम नंबर है। अब हमें ध्यान क्या रखना है, यहां पे इसने बोला था BC is product of two primes, तो देखो BC is product of two primes है, तो बी तो फिक्स कर दिया वन, तो सी को हम टू इंटू थ्री ले लें ताकि जो बीसी है, बी ये रहा सी ये रहा, तो product of two prime numbers हो जाएगा, बीसी जो है वो प्रोडक्ट ऑफ टू प्राइम हो जाएगा। अब ध्यान से देखो ए को क्या लिख सकते हैं, ए प्राइम है इसने लिखा हुआ है, क्या हम यहाँ पे टू लेंगे? टू नहीं लेंगे, क्योंकि टू ले लेंगे तो इस प्रोडक्ट में टू दो बार आएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा, तो थर्ड कंडीशन जो है अपनी वो वॉलेट हो जाएगी, वॉलेशन ऑफ थर्ड कंडीशन कि A B C is not divisible by square of any prime. तो टू भी नहीं ले सकते किसी का, थ्री भी नहीं ले सकते, फाइव ले सकते हैं। फाइव लेने प्रोडक्ट थर्टी हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। सेवन लेंगे तो प्रोडक्ट ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। और क्या ले सकते हैं हम, सी की जगह अगर हम ले लें, सपोज करो थ्री इंटू फाइव और बी तो वन है ही, तो थ्री यहां नहीं ले सकते क्योंकि थ्री का स्क्वायर बनेगा, फिर फाइव नहीं ले सकते, टू ले सकते हैं आप। थर्टी आ रहा है, मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो थर्टी चलेगा, A B C less than equal to thirty लिखा हुआ है, लेकिन सेवन नहीं ले सकते क्योंकि प्रोडक्ट ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि फिफ्टीन वहाँ है, सेवन यहाँ, तो वन जीरो फाइव हो जाएगा। और हम क्या ले सकते हैं, और हम ले लें मान लो टू इंटू फाइव, बी तो वन है ही, टू इंटू फाइव लेंगे तो इसके साथ थ्री ले सकते हैं, टू तो ले नहीं सकते, डबल बार आ जाएगा तो जो अपनी कंडीशन है वो वॉयलेट हो जाएगी थर्ड कंडीशन। और फाइव भी नहीं, थ्री तो इनका प्रोडक्ट आ रहा है थर्टी, तो यही हम लोग ले पा रहे हैं, क्योंकि अब आगे तुम सोच रहे हो कि टू इंटू सेवन लेंगे तो टू इंटू सेवन उसका प्रोडक्ट फोर्टीन आ रहा है, तो यहाँ पे टू तो ले नहीं पाएंगे, थ्री भी लेंगे तो फोर्टीन को थ्री से करेंगे तो फोर्टी टू आ रहा है, जो कि ज्यादा हो जाएगा, तो इसलिए और कंडीशंस हम नहीं ले पाएंगे। तो फोर्टीन केसेज ये हैं <coughs> और थ्री केसेस ये हैं, थ्री केसेस ये हैं, और इनको अपन स्वैप नहीं कर सकते एक दूसरे में। कैसे, अगर यहाँ सिक्स को इधर लाओगे, फाइव को उधर ले जाओगे तो गड़बड़ हो जाएगी क्योंकि ए प्राइम है, तो इसलिए तीन ही केस बनेंगे। तो अपना total number of cases fourteen plus three seventeen आ जाएगा।
तो इसमें केस नंबर टू जो था वो जनरली बच्चों ने छोड़ा होगा, क्योंकि हम लोग यही सोच के चलते हैं ए बी प्राइम है तो, और साथ में B C is a product of two prime, तो हम बी को प्राइम लेके चल देते हैं कि भाई B C product of two prime है तो बी भी प्राइम सी भी प्राइम, ऐसा था नहीं। तो ये सेकंड केस था, इस वजह से मैक्सिमम लोगों ने फोर्टीन आंसर किया होगा इसका। आगे चलते हैं, अगला जो क्वेश्चन था वो थोड़ा डिफरेंट अप्रोच पे था। देख के हमारे को ऐसा लगेगा कि जैसे कोई सीक्वेंस सीरीज का क्वेश्चन हो, लेकिन जब हम सीक्वेंस सीरीज की हेल्प से, जैसे अपने को ए जीरो दे रखा है, ए वन दे रखा है, इनकी हेल्प से जब हम A two, A three, A four, A five ये सब लिखते हैं तो हम लोग कुछ कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर पाते, जिसकी वजह से ये आ जाए ए फिफ्टी का square minus A forty nine, A fifty one, easily नहीं आएगा, और वैसे तो काफ़ी लेंथी कैलकुलेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे हम डिफरेंट अप्रोच जो सोच सकते थे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हम इस तरह के कंसेप्ट पढ़ते हैं और वो अप्रोच हम लोग यहाँ पे समझ सकते थे कि सपोज करो ए एन प्लस टू है, यहाँ पे हम इसको एक्स स्क्वायर लें, ए एन प्लस वन है इसको एक्स ले लें, और ये कांस्टेंट की तरह हो जाएगा, ए एन है, तो ये इस तरह से इक्वेशन बनेगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। देखो पहले मैं गिवन डेटा बता देता हूँ, ए जीरो अपने पास वन है, ए वन अपने पास माइनस फोर है, और ये लिखा हुआ है, और जो अपने पास पूछा है अपने को, अपने को जो पूछा है वो ये ए फिफ्टी का square minus A forty nine into A fifty one. तो क्वाड्रेटिक में हम इस तरह की इक्वेशन यूज करते हैं। तुमने काफी बार क्वेश्चन देखे होंगे इस तरह के आते हैं कि P N plus two minus four, सिर्फ ए को मैं पी से रिप्लेस करके दिखा रहा हूँ। इस तरह के काफी क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं। क्वाड्रेटिक में हम डायरेक्ट लिखते भी हैं इस तरह की चीजें, ऐसे क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं काफी। तो ध्यान से देखिए भाई, तो ये जो इक्वेशन बन जाएगी तो ये बन जाएगी x square is equals to minus four x minus seven. So this will become x square plus four x plus seven. अगर थोड़ा थोड़ा ये चीज़ें याद आ रही हैं, इस तरह के क्वेश्चन JEE में भी काफ़ी बार पूछे जा रहे हैं। जैसे कई बार ऐसे लिख देता है P one equals to A alpha raise to power n plus B beta raise to power n, इस तरह की चीज़ें हैं होती हैं। तो हम डायरेक्टली इसको P n plus two plus four times P n plus one plus seven times P n, ये हम लोग लिखते हैं ऐसा। काफ़ी तरह काफ़ी क्वेश्चन हम लोगों ने इस तरह के किए हैं। तो ध्यान से देखना भाई, इसको हम सोल्व करते हैं।
तो क्वाड्रेटिक को सोल्व करने के लिए हम यूज कर रहे हैं quadratic formula, minus four plus minus b square sixteen minus twenty eight divide by two, this is equals to minus four plus minus, ये हो गया माइनस ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को हम लिख सकते हैं टू रूट थ्री, और माइनस होने की वजह से आयोटा आएगा two root three iota by two. तो यहाँ से जो एक्स की वैल्यूज आ रही है वो आ रही है minus two plus minus root three iota. तो यहाँ पे मैं रूट्स बोल देता हूँ alpha and beta, two plus root three iota, beta बोल देता हूँ मैं minus two minus root three iota. तो यहाँ से हम अल्फा प्लस बीटा अगर लिखना चाहें, अगर कहीं आगे काम में आती है चीज़ें, तो this is minus four alpha into beta. ये चीज़ हम पढ़ते हैं a plus iota b into a minus iota b, a square plus b square, so this will become four plus three seven. तो ये चीज़ें हमारे पास आ गई हैं। तो आगे हम इनको फर्दर यूज करते हुए आगे चलते हैं। तो मैंने बताया था कि अब हम लोग मान लेते हैं ए एन को, ए एन को मान लेते हैं, सपोज करो K one alpha raise to power n plus K two beta raise to power n, और इसकी वैल्यू हम के वन के टू की कैसे फाइंड आउट करेंगे, ध्यान से देखो। ए जीरो वन दे रखा है, ए वन माइनस फोर, तो ए जीरो अपने पास वन दे रखा है, ए वन माइनस फोर, तो ए जीरो की वैल्यू यहाँ वन, एन की जगह जीरो रख रहा हूँ मैं, तो ये अल्फा की पावर जीरो वन हो जाएगा, बीटा की पावर जीरो वन हो जाएगा, तो के वन प्लस के टू, एक इक्वेशन आ गया अपने पास। दूसरा वन रखेंगे तो ये minus four K one alpha plus K two beta. अब हम क्या करते हैं, यहाँ से के टू का वैल्यू इसमें डाल देते हैं, तो के वन अल्फा के टू का वैल्यू आएगा one minus K one beta, तो this is equals to minus four K one alpha plus beta minus K one beta. इन दोनों में से अपना के वन कॉमन आ जाएगा, तो alpha minus beta plus beta. अब ध्यान से देखो, जो अल्फा था अपने पास वो था minus two plus root three iota, और जो बीटा था वो minus two minus root three iota, वो वैल्यू मैं रख रहा हूँ यहाँ पे। तो देखो minus four equals to K one alpha minus beta, alpha minus beta directly अपन करेंगे तो ये कैंसिल हो गया, टू रूट थ्री आयोटा बन रहा है और प्लस बीटा, बीटा की वैल्यू है minus two minus root three iota. तो माइनस टू इधर आके प्लस टू होगा तो ये माइनस टू बच रहा है, प्लस रूट थ्री आयोटा बच रहा है, और ये नीचे आ जाएगा टू रूट थ्री आयोटा। यहाँ से के वन की वैल्यू आ रही है, टू से टू कैंसिल होगा, one by iota minus iota होता है तो आयोटा बाई रूट थ्री, और यहाँ पे हम देखेंगे आयोटा से तो वन बाई टू, ये के वन आ रहा है, तो के वन अपने पास आ रहा है one by two plus iota one by root three, और के टू, के टू क्या है अपने पास, के टू है वन माइनस के वन, वन माइनस के वन, तो ये बन रहा है अपने पास, ये प्लस है सॉरी के वन की वैल्यू में, तो ये half minus one by root three iota. K one K two की अपने पास वैल्यूज आ चुकी है। तो ध्यान से देखो, थोड़ा रफ करना पड़ेगा अपने को। तो एक काम करते हैं, के वन के टू की वैल्यू अपन यूज करते हैं और इसको फर्दर सोल्व करने के लिए मैं इरेज कर लेता हूँ इसको। तो अपन ने जो के वन, हमने जो ए एन लिखा था वो के वन अल्फा की power N plus K two beta की पावर एन लिखा था। <coughs> के वन का वैल्यू अपने पास half plus one by root three iota हम लोगों को मिला था, के टू का value half minus one by root three iota अपने को मिला था। ठीक है, अब जो अपने को पूछ रहा है उसमें अपन आगे चलते हैं। अपने को जो वैल्यू पूछ रहा है वो ए फिफ्टी, ए फिफ्टी का square, A fifty square minus A forty nine A fifty one. Okay, तो फिफ्टी अपन पुट करेंगे यहाँ पे तो ये बन जाएगा के वन अल्फा की पावर फिफ्टी प्लस के टू बीटा की पावर फिफ्टी, इसका होल स्क्वायर। फोर्टी नाइन अपन पुट करेंगे यहाँ पे, के वन अल्फा की पावर फोर्टी नाइन, के टू बीटा की पावर फोर्टी नाइन, फिफ्टी वन पुट करते हैं अपन, के वन अल्फा की पावर फिफ्टी वन, के टू बीटा की पावर फिफ्टी वन। इसको सोल्व करेंगे अपन, ये बन रहा है K one square alpha raise to power hundred plus K two square beta raise to power hundred plus two K one K two alpha into beta raise to power फिफ्टी। इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, minus K one square alpha raise to power forty nine fifty one hundred हो जाएगा, minus K one K two alpha raise to power forty nine है, beta raise to power fifty one, इसको इससे करेंगे minus K one K two alpha raise to power fifty one है, beta raise to power forty nine, और इसको इससे करेंगे तो माइनस, क्योंकि माइनस यहाँ चल रहा है, K two square forty nine fifty one beta raise to power hundred. तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ये और ये कैंसिल आउट हो रहा है। हम्म, तो ये देखिए क्या बन रहा है, के वन के टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं अपन साइड में, K one K two, A plus iota B A minus iota B, तो one by four plus one by three, this is seven by twelve, so two times seven by twelve. Alpha beta की वैल्यू अपन देख लेते हैं, हमने वैसे अल्फा बीटा लिखा था, अल्फा है minus two plus root three iota, और बीटा अपना जो आया था एक बार चेक कर लेते हैं, अल्फा, हाँ ओके ठीक है, तो अल्फा इंटू बीटा फिर से A plus iota B A minus iota B, तो ये हो जाएगा फोर प्लस थ्री सेवन, तो ये आ रहा है अपने पास टू इंटू सेवन, और ये seven raise to power fifty minus, यहाँ से अगर अपन ध्यान से देखें के वन के टू कॉमन आ रहा है और अल्फा की पावर फोर्टी नाइन बीटा की पावर फोर्टी नाइन एक साथ लिख देता हूँ मैं, तो यहाँ beta square plus alpha square ये बच रहा है। तो ध्यान से देखो ये seven raise to power fifty one by six minus K one K two का वैल्यू अपने पास है सेवन बाई ट्वेल्व, ये अपने पास है seven raise to power seven हो जाएगा ये, तो seven raise to power forty nine, और alpha square plus beta square को अपन ऐसे लिख सकते हैं, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, तो alpha plus beta, alpha plus beta minus four है तो सिक्सटीन हो जाएगा ये, माइनस अल्फा बीटा अपने पास सेवन है तो ये फोर्टीन, टू आंसर आ रहा है यहाँ से, तो यहाँ पे हो गया टू, तो ये बन रहा है seven raise to power fifty one by six minus seven raise to power fifty by six. तो ध्यान से देखो भाई, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। अब इन दोनों में से seven raise to power fifty by six common आ रहा है, seven raise to power fifty divide by six common आ रहा है, तो ये बच रहा है सेवन माइनस वन, तो सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया, तो अपना seven raise to power fifty आ रहा है, प्राइम नंबर है, पावर फिफ्टी है, नंबर ऑफ डिविजर्स अगर अपन देखें Find the number of positive integer divisor, तो 50 प्लस 1, तो आंसर अपना हो जाएगा 50 प्लस 1, 51 डिवीजर हो जाएंगे इसके। ओके, थैंक यू। आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे अपने Kuldeep sir.
Hello, myself Kuldeep Rathore, team mathematics CLC Sikar. Question number 11 है IOQM के 2023 के पेपर में। A positive integer m has the property that m square is expressible in the form of 4n square. तो अपने को बोला है कि m square को कैसे लिखना है, 4n square minus 5n plus 16 ऐसे लिखा हुआ है। और कुछ कुछ m और n कैसे है, इंटीजर है। और दूसरी चीज अपने को इसका minimum sorry maximum value find out करना है। पहली चीज तो मैं ये जो n वाली चीजें हैं इनको इकट्ठा कर लेता हूँ परफेक्ट स्क्वायर बना के। तो देखो कैसे बनाएंगे। 4 यहाँ से मैंने कॉमन ले लिया तो बचेगा क्या, n square minus five by four n और प्लस में 16। और यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, मल्टीप्लाई कर देता हूँ ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटी फोर। और ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटी फोर से किया तो यहाँ पे अपने पास में आ जाएगा माइनस का ट्वेंटी फाइव बाई फोर से डिवाइड करते ही 1 और 6, 16, ये हो गया एम स्क्वायर। तो यहाँ पे अपने पास में बन गया m square equal to four into n minus five by eight square plus ये अपने पास में आ जाएगा sixteen into sixteen, sixteen two fifty six और minus twenty five, two thirty one. तो ये हो जाएगा टू थर्टी वन अपॉन में सिक्सटीन। मैं क्या कर देता हूँ, 16 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ इसको। तो 16 से मल्टीप्लाई करते ही ये हो जाएगा अपने पास में m square, sixteen m square equal to यहाँ पे 64 आएगा, ये 4 और ये 16, तो कैंसिल, तो ये हो जाएगा eight n minus five whole square और प्लस का टू थर्टी वन। यहाँ पे देखो ये फोर एम का होल स्क्वायर और इधर फोर एन माइनस फाइव, तो four m square minus eight n minus five square equal to two thirty one, कुछ इस तरह से लिख लिया। अब देखो ये a square minus b square type की आइडेंटिटी बन गई, तो इसको अपन थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके ऐसे लिख सकते हैं, four m minus eight n plus five और एक आ जाएगा four m plus eight n minus five equal to two thirty one है। तो टू थर्टी वन के कुछ फैक्टर है वो इस तरह से देखो 3 से डिवाइड होता है तो 3 इंटू में थ्री इंटू थ्री से डिवाइड करोगे तो थ्री सेवेंटी सेवन, तो three into seven into eleven कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब देखो ये four m eight n five ये सब इंटीजर है, क्योंकि एम और एन इंटीजर है, इनको ऐड सब्ट्रैक्ट करोगे तो भी इंटीजर ही आना है। इसको क्या करना है, अपने को दो नंबर के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखना है। ये सब के सब प्राइम नंबर है, तीन नंबर है। अब अपने को ये भी बोला है कि m माइनस एन हाईएस्ट रखना है, तो m को हाईएस्ट कर देंगे तो ऑटोमेटिकली m माइनस एन क्या हो जाएगा, हाईएस्ट हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे को इसको हाईएस्ट रखना है, तो इनमें से जो भी बड़ा है, कौन सा बड़ा है यहाँ से, एट एन माइनस फाइव और ये, तो ये वाला अपने पास में बड़ा है, तो इस नंबर को तो मैं यहाँ से बड़ा, बड़े से बड़ा हो जाए, यानी four m plus eight n और माइनस फाइव ये कितना हो सकता है, और four m minus eight n plus five ये कितना हो सकता है। देखो इन दो नंबर को टू थर्टी वन है तो ये भी टू थर्टी वन है, तो ऐसे लिख देता हूँ एक बार, तो one into two thirty one, उसके अलावा कुछ भी आएगा तो फिर उससे नीचे जाएंगे, अगर इससे आ जाते हो तो अपना एक्यूरेट आंसर आ जाएगा। तो इसको तो मैंने ये बड़ा नंबर है इसको टू थर्टी वन लिख दिया और इसको मान लिया वन, इन दोनों को ऐड करूंगा तो यहाँ से अपने पास में आ जाएगा एट एम का वैल्यू, वो कितना है टू थर्टी टू, टू थर्टी टू में एट का डिवाइड होता है, एम इक्वल टू सिक्सटीन और सेवेंटी टू ट्वेंटी नाइन, तो एम का वैल्यू ट्वेंटी नाइन। अब एन का वैल्यू निकालना है, एन का वैल्यू निकालने के लिए एम की वैल्यू यहाँ पे रख देते हो ट्वेंटी नाइन इंटू फोर, तो इसमें रख रहा हूँ मैं four into twenty nine minus eight n plus five और एक इधर से आएगा तो ये हो जाएगा फोर इक्वल टू जीरो। देखो इसको और इसको ऐड करेंगे अपन तो कितना हो रहा है फोर और ट्वेंटी नाइन और एक यहाँ से, तो फोर इंटू थर्टी और एट एन उधर चला जाएगा। तो यहाँ से ध्यान से देखो तो एन का वैल्यू कितना आ रहा है फिफ्टीन। अब देखो अपन ने किसको लिया वन और टू थर्टी वन, तब दोनों इंटीजर आ रहे हैं, इन्होंने बोला इंटीजर है और एम और एन इंटीजर है, इनका डिफरेंस कितने का आएगा, वो आएगा डिफरेंस फोर्टीन का। तो फोर्टीन अपना क्या है maximum possible value of m minus n, तो आंसर कितना हो जाएगा फोर्टीन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है px, px equal to this, एक पॉलिनोमियल गिवन है px equal to this, a b c all are integer and c is odd and pi is the value of polynomial, pi is the value of px and px is the value of polynomial at x equal to i, given that this a cube plus b cube plus c cube, इस टाइप का कुछ जब भी आता है तीन नंबर्स का क्यूब, उन तीनों के प्रोडक्ट और थ्री से मल्टीपल, तब अपन क्या मानते हैं कि p1 plus p2 plus p3 ये या तो क्या रहा होगा जीरो या फिर क्या रहा होगा ये तीनों नंबर इक्वल रहे होंगे।
अब कुल मिला के अपने को निकालना है इन P one, P two, P three की वैल्यू। तो पी वन तो यहाँ से ध्यान से अगर अपन निकालेंगे तो वो आएगा अपने पास में A plus B plus C plus one, X की जगह वन पुट कर दिया। ऐसे ही पी टू कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगा four A plus two B plus C और प्लस में एट। ऐसे ही पी थ्री आएगा nine A plus three B plus C और प्लस का ट्वेंटी सेवन। अगर मैं ये वाली बात को सही मानूं तो इन तीनों का सम करना है अपने को, और वो किसके इक्वल होना चाहिए, जीरो। तो यहाँ से इन तीनों का सम करोगे तो ये आएगा अपने पास में फोर्टीन ए प्लस का सिक्स बी प्लस का थ्री सी और प्लस में थर्टी सिक्स। ठीक, अब इन्होंने क्या बोला है, सी इज ऑड। तो अगर सी ऑड है अपने पास में तो ये वाली चीज क्या हो गई, ऑड हो गई। इसको इवन इवन इवन, तीन इवन मिलके क्या बनेगा, एक इवन बनेगा। और एक क्या है अपने पास में ऑड, ऑड और इवन को कभी भी ऐड करोगे तो जीरो तो आएगा नहीं, यानी ये वाला केस तो कभी भी पॉसिबल होगा नहीं इसके लिए। तो अब रही की बात कौन सी रहेगी अपने पास में, ये वाली। तो P one equal to P two करते हैं पहले तो, फिर P two equal to P P three कर लेते हैं। तो इन दोनों को पहले सॉल्व करके अपन क्या निकाल देते हैं, एक इक्वेशन निकालते हैं। तो इसमें से इसको माइनस कर देता हूँ या इक्वल कर दिया तो क्या आ जाएगा, फोर ए माइनस ए यानी थ्री ए और टू बी माइनस बी यानी बी और C minus C cancel, eight minus one यानी ये हो जाएगा सेवन इक्वल टू जीरो। ऐसे इसमें से इसको माइनस कर दो यानी पी टू और पी थ्री इक्वल है, या फिर इन दोनों को इक्वेट कर दो तो क्या आ जाएगा फाइव ए प्लस में बी और plus nineteen is equals to zero. यहां से अपन किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, ए और बी की। तो ए की वैल्यू इन दोनों को माइनस करोगे तो आएगी टू बी प्लस में नाइनटीन माइनस सेवन यानी ट्वेल्व इक्वल टू जीरो। तो बी की वैल्यू तो ए सॉरी ए की वैल्यू तो आ जाएगी अपने पास में यहाँ से माइनस का सिक्स, ए की वैल्यू माइनस का सिक्स तो ये हो गया माइनस का थर्टी, थर्टी उधर जाएगा माइनस नाइनटीन यानी बी की वैल्यू आ जाएगी अपने पास में इलेवन। ए बी की वैल्यू आ जाएगी, सी की कैलकुलेट करें तो इलेवन माइनस सिक्स तो वो हो जाएगा फाइव और वन यानी सिक्स। फिर नेक्स्ट अपने को क्या देखना है, वैल्यू निकालनी है किसकी, P two to P one. P two का मतलब हो गया ये four A plus two B plus C plus eight और पी टू पी वन, इसमें टू से मल्टीप्लाई करके ऐड कर रहा हूं मैं, ये हो जाएगा अपने पास में सिक्स ए प्लस में फोर बी और थ्री सी और प्लस टेन, और उसमें से माइनस करना है P zero three time, three time P zero मतलब पी जीरो, ये तो तीनों जीरो हो जाएंगे और प्लस का बचेगा C three time minus three C, तो सी से सी कैंसिल, अपने को सी की वैल्यू की जरूरत ही नहीं, तो सिक्स ए प्लस फोर बी और प्लस में ten, A will be minus six तो माइनस थर्टी सिक्स और फोर्टी फोर एंड प्लस टेन, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टी सिक्स प्लस का फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में से थर्टी सिक्स माइनस करोगे तो ये आ जाएगा एट और वन, एटीन क्या हो जाएगा अपना आंसर। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन का आंसर कौन सा है, एटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन, question number thirteen, the x radii, x radii of triangle are, देखो एक्स रेडियाई का मतलब आर ए, आर बी और आर सी ऐसा कुछ है, आर सी, ये तीनों वैल्यू है। अब अपने को पता है एक्स रेडियाई का फॉर्मूला क्या होता है, delta upon S minus A, ये तो है आर ए, वो कितना हो गया ट्वेंटी वन बाई टू, यानी एस माइनस ए का वैल्यू कितना आ गया यहाँ से अपने पास में टू डेल्टा अपॉन ट्वेंटी वन। ऐसे ही आर बी, आर बी क्या हो गया delta upon S minus B, और वो हो गया अपने पास में ट्वेल्व, मीन्स एस माइनस बी का वैल्यू हो गया डेल्टा अपॉन ट्वेल्व। ऐसे ही एस माइनस सी निकाल लेंगे तो वो आ जाएगा डेल्टा अपॉन फोर्टीन। अब अपन क्या करते हैं, एक फॉर्मूला अपने को ये पता है क्या होता है, इन तीनों को ऐड कर सकते हैं ना अपन, चलो ऐड कर लेते हैं फॉर्मूला बाद में। इन तीनों को ऐड करते क्या आ जाएगा थ्री एस और minus A plus B plus C, यानी three S minus A plus B plus C, और वो किसके इक्वल हो जाएगा, इन तीनों को ऐड करना है two delta upon twenty one plus delta upon twelve plus में डेल्टा अपॉन फोर्टीन। तो ये तो टू एस होता ही है वैसे भी, A plus B plus C upon two S होता है, तो ये टू एस, यानी एस का वैल्यू अपने पास में क्या आ गया, यहाँ से अगर ध्यान से देखे जाए तो एटी फोर इसका क्या आएगा, एलसीएम आ जाएगा। एटी फोर है यानी फोर, तो ये एट डेल्टा, और एटी फोर है यानी सेवन, ट्वेल्व इंटू सेवन होता है एटी फोर, तो सेवन डेल्टा, और यहाँ पे आ जाएगा अपने पास में सिक्स डेल्टा, सिक्स डेल्टा आएगा, फोर्टीन से डिवाइड कर दोगे एटी फोर को तो सिक्स, तो ये आ जाएगा सिक्स डेल्टा, सिक्स और फोर्टीन और सेवन ट्वेंटी वन, तो ये आ गया ट्वेंटी वन डेल्टा अपॉन में एटी फोर, यानी एस का वैल्यू अपने पास में आ गया डेल्टा बाई फोर, आया ना। चलो एक चीज आ, अब देखो ध्यान से, एक अपने को फॉर्मूला पता होता है कि R one R two plus R two R three plus R three R one equal to S square. R one R two यानी ट्वेंटी वन बाई टू और twelve plus twelve into fourteen plus fourteen into twenty one by two equal to S square. तो यहाँ से तो आ गया अपने पास में सिक्स और ये हो गया सेवन। इन सब में सेवन कॉमन है, देखो यहाँ पे सेवन कॉमन ले लूं मैं, थोड़ी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी यहाँ से। थ्री इंटू सिक्स वो हो जाएगा एटीन प्लस ट्वेल्व इंटू फोर्टीन, ये क्या हो जाएगा ट्वेल्व इंटू फोर्टीन वन ट्वेंटी और ट्वेंटी, सॉरी वन फोर्टी और ट्वेंटी एट, वन सिक्सटी एट, तो ये हो गया वन सिक्सटी एट और प्लस में ट्वेंटी वन इंटू सेवन तो बाहर आ, सॉरी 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 सॉरी, क्योंकि यहाँ से सेवन बाहर ले लिया ना, तो ये वन सिक्सटी फोर ना आके अपने पास में क्या आएगा सेवन ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे सेवन बाहर आते ही ट्वेंटी वन, ये हो गया एस स्क्वायर। सेवन एटीन और ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी वन, ये हो जाएगा अपने पास में थ्री और सिक्स, सिक्सटी थ्री एस स्क्वायर। ये देखो ये नाइन इंटू सेवन है तो एस का वैल्यू आ जाएगा ट्वेंटी वन, सेवन और थ्री, ट्वेंटी वन आ गया एस का वैल्यू। तो यहाँ से अपन निकाल सकते हैं ए बी सी या हाँ एस का वैल्यू ट्वेंटी वन आ गया, तो यहाँ से अपन डेल्टा निकाल सकते हैं। डेल्टा का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ से ट्वेंटी वन इंटू फोर, यानी डेल्टा का वैल्यू आ गया अपने पास में एटी फोर। अब देखो यहाँ पे अपन एस और डेल्टा के वैल्यू रख देते हैं तो उससे क्या आ जाएगा अपने पास में ए बी सी आ जाएगा। तो डेल्टा का वैल्यू तो अपने पास में ट्वेंटी फोर, तो यहाँ से ए का वैल्यू देखो एस माइनस ए, यानी एस का वैल्यू है twenty one minus A, A calculate करना है टू डेल्टा, डेल्टा का वैल्यू एट्टी फोर, एट्टी फोर को ट्वेंटी वन से डिवाइड करेंगे फोर, तो ये आ गया एट, यानी ए का वैल्यू कितना हो गया अपने पास में थर्टीन। ऐसे ही निकालेंगे तो बी का आ जाएगा फोर्टीन और सी का आ जाएगा फिफ्टीन। ये तीन नंबर आ गए अपने पास में। अब इन्होंने बोला है कि एक इक्वेशन है, कौन सी इक्वेशन है, x cube minus p x square plus q x और माइनस आर इक्वल टू जीरो। इसके रूट्स है ए बी सी, आया ना, और ए बी सी अपने को पता है क्या है, थर्टीन, फोर्टीन एंड फिफ्टीन। अपने को एक वैल्यू निकालनी है root over p plus q plus r. P plus q plus r की वैल्यू अगर ध्यान से देखो तो पी की वैल्यू तो है सम ऑफ रूट्स, यानी a plus b plus c, और क्यू क्या है ए बी बी सी और सी ए, प्लस आर क्या है यहाँ पे ए बी सी। अब देखो ध्यान से देखो तो मैं इसमें अगर प्लस वन और माइनस वन कर दूं तो उसका एक फायदा होगा कि ये सब के सब कितने नंबर बन गए, नौ, नौ नंबर बन गए, तीन छह आठ, सॉरी आठ। तो ये क्या बन जाएगा अपने पास में a plus one, b plus one और सी प्लस वन, इसका प्रोडक्ट बन जाएगा, और माइनस का वन है ही, a plus one b plus one यानी फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन। तो यहाँ पे ये आ गया फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन माइनस वन। इसका अपन रूट कैलकुलेट करेंगे तो अप्रोक्स इसका अपने पास में आंसर आ जाएगा कितना, फिफ्टी एट आ जाएगा, फिफ्टी एट आएगा, फोर्टी एट, फोर्टी एट, फिफ्टी एट जो भी आएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में fourteen number. Let A B C be a triangle in the XY plane where B is the B is at the origin. Let BC be produced to D such that, कुछ इस तरह से कि एक ट्रायंगल अपने पास में ABC, ऐसे नॉर्मल सा ट्रायंगल बना लेते हैं।
ए बी सी, इन्होंने क्या बोला है, ए बी सी को प्रोड्यूस कर देते हैं अपन, सॉरी ए बी सी को नहीं, बी सी को, बी सी को प्रोड्यूस करना है डी तक, किस तरह से बी सी और सी डी इक्वल आ जाए, यानी ये पॉइंट हो गया अपना डी, ये, ये रेशियो क्या हो जाएगा वन रेशियो वन। नेक्स्ट देखो, फिर इन्होंने क्या बोला है, सी ए, सी ए को प्रोड्यूस करना है, यानी इसको इस तरह से प्रोड्यूस करना है, क्या हो जाए सी ए और ए ई का रेशियो, यानी ई पॉइंट यहाँ कहीं पे होगा, ये रेशियो हो गया टू रेशियो वन। अब ए बी को प्रोड्यूस करना है कहाँ तक, बी एफ तक, ये हो जाएगा वन रेशियो थ्री, ये हो जाएगा अपने पास में यहाँ कहीं पे कोई पॉइंट मान लो, इस पॉइंट को नाम दिया इन्होंने, ए बी को प्रोड्यूस किया एफ तक और ये है अपना ई, इन सबको मिला दिया, हाँ या ना। चलो बी को इन्होंने बोला है कहाँ पे, ओरिजिन पे, तो बी के कोऑर्डिनेट हो गए जीरो कॉमा जीरो। एक जानकारी हो रहा है अपने पास में कि इसका जो सेंट्रोइड है ए बी सी ट्रायंगल का, वो जो जी है उसके कोऑर्डिनेट ये रहे। अगर मैं ए और सी को किसी को मान लेता हूं तो जी से अपन क्या निकाल सकते हैं, उस दूसरे वाले के कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं। तो ए को मैंने मान लिया अल्फा कॉमा बीटा, आया ना। अब देखो अल्फा प्लस जीरो प्लस सी का एक्स कोऑर्डिनेट मिलके क्या बनाएंगे, थर्टी टू, तो थर्टी टू मतलब डिवाइड थ्री से करने, थर्टी टू कॉमा थ्री से मल्टीप्लाई करके अल्फा माइनस कर दूंगा तो इसका कोऑर्डिनेट आ जाएगा, यानी सी के कोऑर्डिनेट आ जाएंगे अपने पास में थर्टी टू इंटू थ्री यानी नाइन्टी सिक्स माइनस अल्फा, और ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर इंटू थ्री यानी ट्वेल्व सेवेंटी टू माइनस बीटा, ये सी के कोऑर्डिनेट आ गए। अब ध्यान से देखो ए बी सी तीनों के कोऑर्डिनेट है, अपने को एक ये वाला पॉइंट, ई पॉइंट और एफ पॉइंट निकालना है। तो डी पॉइंट कैसे निकालेंगे, डी एक पॉइंट है एच कोमा के जो भी मानना चाहिए अपन उसको, उसका मिड पॉइंट ये सी है, तो एक तरह से ये जीरो जीरो है तो ये डी क्या हो जाएगा, इसका डबल हो जाएगा, तो डी पॉइंट अपने पास में आ जाएगा इसका डबल, वो कितना है ninety six into two, one ninety two minus two alpha, और सेवेंटी टू का डबल कितना हो जाएगा one forty four minus two beta, ये तो डी आ गया। ऐसे ही अपने को एफ निकाल सकते हैं यहाँ से, तो एफ कौन सा है, एफ ये वाला पॉइंट है, तो थ्री तो मल्टीप्लाई होगा अल्फा से, एफ, एफ को एक बार के लिए अपन एच के मान ही लेते हैं कि कुछ मिस्टेक ना हो जाए उसके लिए कैलकुलेशन में। तो किससे मल्टीप्लाई करना है, थ्री तो होगा वन से मल्टीप्लाई और वन किससे होगा एच से, अपॉन में फोर, और वो क्या जाएगा बनेगा जीरो, तो फोर से जीरो हो गया मल्टीप्लाई, और अल्फा यानी ये, ये कुछ इस तरह से है, H plus three alpha upon में फोर इक्वल टू जीरो, यानी एच का वैल्यू कितना आ गया माइनस थ्री अल्फा, और वैसे ही के का वैल्यू आ जाएगा माइनस का थ्री बीटा। अब देखो ई को भी एक बार के लिए कुछ मान लेते हैं, ये लो कुछ मान लेते हैं एक्स कोमा वाई मान। अब देखो एक्स तो किससे मल्टीप्लाई होगा, वन से, और ये जो मल्टीप्लाई होगा 96 माइनस टू, यानी x into one plus two into ninety six minus alpha upon में one plus two equal to में क्या है, अल्फा। तो अल्फा किससे मल्टीप्लाई होगा, थ्री अल्फा से। तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा अपने पास में, थ्री अल्फा माइनस ये वाली चीज आके मल्टीप्लाई two into ninety six minus alpha. तो देखो माइनस टू माइनस अल्फा तो मिलके हो जाएगा टू अल्फा, यानी ई के कोऑर्डिनेट में क्या आएगा फाइव अल्फा और माइनस टू इंटू ये ninety six, ninety six into two होता है वन नाइनटी टू। ऐसे ही वाई कोऑर्डिनेट अल्फा की जगह क्या करना है बीटा, और 96 की जगह करना है 72, तो ये हो जाएगा फाइव बीटा और माइनस वन फोर्टी फोर। ये एक ट्रायंगल बन गया डी ई एफ। इसका सेंट्रोइड इन्होंने बोला है centroid of the triangle ABC and K be the centroid of triangle DB. इसका सेंट्रोइड यानी इन तीनों वर्टेक्स को अब मिला के अपने को एक ट्रायंगल बनाना है, उसका सेंट्रोइड आएगा के। अब इन तीनों का एक्स कोऑर्डिनेट को ऐड करो, ये सब ऐड होके क्या बन गया जीरो, और थ्री से डिवाइड करते जीरो, तो के जो पॉइंट आएगा वो सेंट्रोइड है डी ई एफ का, उसके कोऑर्डिनेट क्या आ गए जीरो जीरो। अब के और जी के बीच की डिस्टेंस निकालनी है के जी, वो कितनी आएगी thirty two minus zero, twenty four minus zero, यानी थर्टी टू का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। थर्टी टू में एट कॉमन है, यहाँ से भी एट, तो एट तो बाहर आ जाएगा, बचेगा कितना, ये तो फोर हो गया, तो फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर वो होता है फाइव का स्क्वायर, यानी एट इंटू फाइव, और वो कितना हो जाएगा फोर्टी। तो ये जो केजी डिस्टेंस है वो किसके इक्वल है अपने पास में फोर्टी। आंसर क्या रहेगा फोर्टी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने पास में fifteen number question. Let A B C D be a unit square. एक यूनिट स्क्वायर है, पहले बना ही लेते हैं, देखते हैं बाद में क्या बनता है। एक स्क्वायर है ए बी सी डी, इन्होंने क्या बोला है, suppose M and N are points on B C. M तो किस पे, बी सी पे, और एन किस पे, सी डी पे। These are two point respectively on BC and CD respectively, such that perimeter of triangle MCN, इस ट्रायंगल का पेरीमीटर यानी इन तीनों साइड को मिलाने के बाद में जो पेरीमीटर बनेगा, मैं इनको कुछ मान लेता हूँ, ये x मान लिया, ये y मान लिया, तो ये कितनी हो जाएगी वन माइनस एक्स और ये हो जाएगा वन माइनस वाई, ये वन है ही अपने पास में, और ये कितनी है वन।
अब इन्होंने बोला कि ए एम एन, ये वाली एम एन साइड भी वैसे निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से, 90 डिग्री है, root over x square plus Y square. इन तीनों का सम क्या बोला इन्होंने, x plus y plus root over x square plus y square equal to 2। Perimeter 2 बोला, तीनों साइड का सम करके 2 का इक्वल कर दिया अपन ने। चलो यहाँ से कुछ निकाल लेते, रिलेशन आएगा तो फिर उसको यूटिलाइज कर लेंगे, कोई जरूरत पड़ेगी तो। X square plus Y square, square हटा रहा हूँ, 2 के उस साइड में लेके जा रहा हूँ एक्स प्लस वाई को, तो उसमें ऐसे बन जाएगा 4 प्लस एक्स प्लस वाई का स्क्वायर और minus four into x plus Y. यहाँ से एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आएगा, वो इससे कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या यहाँ पे टू एक्स वाई। इस फोर एक्स वाई को इधर ले आऊंगा और 2 से डिवाइड और कर रहे हैं, तो 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 time x plus y equal to, यहाँ पे 4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2, यहाँ पे टू एक्स वाई आएगा, उसको बन जाएगा एक्स वाई। ये वाली इक्वेशन कहीं पे यूज कर लें। अब देखो मैंने क्या किया, इन्होंने बोला कि एक ट्राइंगल ए एम एन बन रहा है, हाँ एम ए एन या ए एम एन जो भी, ये ट्राइंगल बन गया। अब देखो यहाँ पे अलग अलग कुछ एंगल है, अपने को क्या निकालना है इसके लिए, एक इसका एक क्या होगा, सरकम सेंटर होगा, यानी इस ट्राइंगल के लिए एक सरकम सेंटर होगा, और ये वाली डिस्टेंस अपने को पता है किसके इक्वल होगी, radius R one, R one मान लेते हैं इसको, और इसके भी अंदर एक ट्राइंगल है उसकी रेडियस मान लेंगे अपन आर टू। एक अपने पास में साइन रूल का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, A upon sine A, B upon sine B equal to C upon sine B, और वो किसके इक्वल होता है, टू आर। यहाँ पे अपन अगर कैसे भी करके अपने को ये वाली चीज पता लग जाए, ये वाला एंगल, तो अपना काम थोड़ा आसानी से हो जाता है, क्योंकि ये अगर फाई है, थीटा है, जो भी मानो, इसको फाई मान लिया मैंने, तो ये कितना हो जाएगा टू फाई, क्योंकि आर क्या है, सेंटर है किसका, सर्कल का, जो इसको पास कर रहा है, यानी ऐसा कुछ सर्कल होगा, यानी ये एक कॉर्ड बन गई तो कॉर्ड सरकमफ्रेंस पे जो एंगल बनाती है उसका डबल सेंटर पे बनाएगी, यानी ये एंगल पता लगते ही ये पता लग जाएगा। तो कैसे भी करके अपने को ये वाला एंगल निकालना है। ये एंगल क्या है, 90 में से इन दोनों एंगल को माइनस कर दूं तो आ जाएगा। ध्यान से देखो टेन अल्फा का वैल्यू यहां से पता लग गया अपने को कितना आएगा, टेन अल्फा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो 1 माइनस एक्स अपॉन 1, तो ये 1 माइनस एक्स। ऐसे ही टेन बीटा का वैल्यू क्या आ गया अपने पास में, 1 माइनस वाई। अब देखो अल्फा प्लस बीटा को ऐड कर लेते हैं, उससे क्या होगा, फाई का वैल्यू पता लग सकता है, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालो एक बार के लिए, तो टेन अल्फा प्लस बीटा वो किसके इक्वल आएगा, tan alpha tan B plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta, यानी वन माइनस एक्स और वन माइनस वाई तो यहाँ पे आ गए, और यहाँ पे वन में से इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस हो जाएगा। देखो ऊपर तो बन गया two minus x plus y और डिनोमिनेटर में बनेगा वन और वन वन ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो एक्स प्लस वाई तो आएँगे प्लस के, और एक्स वाई यहाँ पे माइनस हो रहा है लेकिन तीन बार माइनस है तो ओवरऑल क्या रह जाएगा माइनस का। तो एक बार देखो x plus y x y इनके कुछ वैल्यू रख सकते हैं, तो मैं इसी की वैल्यू रख देता हूँ, एक्स वाई की वैल्यू, वो यहाँ पे एक्स वाई की वैल्यू रखेंगे two minus x plus y upon में x plus y minus x y की वैल्यू क्या है टू एक्स प्लस वाई और माइनस में टू। देखो माइनस माइनस तो हो जाएगा प्लस और एक एक्स प्लस वाई इससे कैंसिल होके तो ये ओवरऑल डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर सेम बन जाएंगे, यानी टेन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू अपने पास में क्या आ जाएगी वन। अगर अल्फा प्लस बीटा टेन के अंदर वन हो रहा है यानी अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा अपने पास में फोर्टी फाइव। अगर अल्फा प्लस बीटा फोर्टी फाइव है तो यहां से तुरंत अपने को पता चल गया फाइव का वैल्यू कितना है फोर्टी फाइव डिग्री। अगर फाइव का वैल्यू फोर्टी फाइव डिग्री है अब अपन साइन रूल लगा सकते हैं। एम एन क्या है, देखो एक ट्रायंगल अपने पास में, इस तरह का एक ट्रायंगल है, यहाँ पे है एंगल फाइव और यहाँ पे एंगल है टू फाइव। इस ट्रायंगल की रेडियस ये वाले, इसके लिए आर वन मान लो और इसके लिए मान लो आर टू, सरकम रेडियस की बात करें। अगर ये एंगल, ये एम और एन थे शायद, एन और एम, तो इसके लिए अगर अपन देखें तो ए अपॉन साइन है, यानी एम एन अपॉन में साइन फाई, वो किसके इक्वल होगा टू आर वन आया ना। और अगर इसके लिए मैं देखूं तो एम एन अपॉन में साइन टू फाई, वो किसके लिए हो जाएगा टू आर टू। और अपने को क्या पूछा है, आर वन और आर टू का रेशियो पूछा है शायद। इफ ओपी, ओपी क्या है, हाँ आर वन और आर टू का रेशियो, तो इसको और इसको डिवाइड कर देंगे अपन, तो यहां से तो आ जाएगा साइन टू फाइव और यहां से आ जाएगा अपने पास में साइन फाइव, और वो किसके इक्वल है two R one, R one upon R two, आया ना। देखो R one upon R two टू फाइव, यानी टू फाइव का वैल्यू कितना है अपने पास में, साइन टू फाइव, फाइव अगर फोर्टी फाइव है तो टू फाइव कितना हो जाएगा नाइन्टी, तो साइन टू फाइव यानी नाइन्टी साइन नाइन्टी होता है वन, और ये कितना हो गया one by root two equal to R one upon R two. R one upon R two क्या आ गया अपने पास में रूट टू, इसका स्क्वायर कर दोगे तो R one upon R two का स्क्वायर किसके इक्वल आ जाएगा अपने पास में टू, और इसी को इन्होंने एम बाई एन या एन बाई एम कुछ बोला है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा एम बाई एन है या एन बाई एम, क्योंकि उन दोनों का सम पूछा है दिया, तो वन बाई टू करके सम कर लो या टू बाई वन करके सम कर लो, तो एम और एन जो भी इन्होंने बोले हैं उन दोनों का वैल्यू टू वन या फिर वन टू ऐसा कुछ आएगा, तो उन दोनों का सम करोगे टू वन करो या वन टू करोगे, आंसर ओवरऑल कितना आना है थ्री। तो ये अपने पंद्रह क्वेश्चन थे ग्यारह से।
तो चलो इसके बाद हम आगे कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन नंबर 16। देखो क्वेश्चन नंबर 16 में क्या बोला गया है, the six sides of a convex hexagon A one to A six are coloured red. मतलब जो आपका हेक्सागन है उसकी जो साइड्स हैं उनको रेड कलर से, रेड से कलर किया गया है। Each of the diagonals of the hexagon is coloured either a red और ब्लू। इसका मीनिंग है कि जो हेक्सागन के डायगोनल है उनको, उनकी जो कलरिंग है वो किससे की गई है, रेड और ब्लू, दोनों ऑप्शन है, रेड से भी कर सकते हैं और ब्लू से भी कर सकते हैं। आगे बोला गया if n is the number of colouring, n is the number of colouring such that every triangle A I A J A K, मतलब जो आपका ट्रायंगल बनेगा वर्टेक्स की हेल्प से, टोटल 6 वर्टेक्स हैं तो उनमें से कोई भी 3 वर्टेक्स आप लेट करोगे तो क्या बनेंगे, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। तो जो ट्रायंगल्स फॉर्म होंगे उनमें ट्रायंगल की कोई भी साइड कॉमन हो सकती है, वन साइड कॉमन हो सकती है, टू साइड कॉमन या नो साइड कॉमन। जब वन साइड कॉमन होगी तो उसमें 2 डायगोनल यूज होंगे, टू साइड कॉमन होगी तो 1 डायगोनल यूज होगा, और नो साइड कॉमन तो जो डायगोनल है वो विदाउट साइड वाले होंगे, ओनली वो डायगोनल होंगे, सॉरी ओनली क्या होंगे बोलो वो डायगोनल्स। ये इसका मीनिंग है। वेयर आई जे के 1 टू 6 है, मतलब आई जे के को 1 से 6 लेना है, A one A two A three, A one A two A five up to so on, है ना, इसका मीनिंग है। आई जे के तीनों डिफरेंट है। Has at least one red side, मतलब जो आपका ट्रायंगल बनेगा उसमें एटलीस्ट वन साइड क्या होनी चाहिए, रेड होनी चाहिए, ध्यान दें। Find the sum of the squares of the digit of N, तो जो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बनेंगे कलरिंग वाले, उनकी जो डिजिट होंगी उनके स्क्वायर का सम आपको करना है कैलकुलेट। तो चलो वो तो बात की बातें हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हमको एन को क्या करना है बेटा, फाइंड आउट। तो देखो उसको करने की थीम क्या, थोड़ा समझो। देखो क्वेश्चन का मीनिंग है कि जैसे लेट ये आपको एक 6 साइड का क्या गिवन है, हेक्सागन, A one, A two, A three, A four, A five and A six. First of all तो बात आती है कि इसमें नंबर ऑफ डायगोनल्स क्या होंगे, तो ध्यान दें ये अपन को पता है number of diagonals equal to क्या होगा, टोटल कितने वर्टेक्सेज हैं, सिक्स। तो डायगोनल का मतलब क्या है, एक स्ट्रेट लाइन, तो सिक्स वर्टेक्स की हेल्प से हम टोटल कितनी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, six C two. But in six C two straight line में कुछ लाइन तो पॉलीगन की साइड्स होंगी और रिमेनिंग आर डायगोनल्स। बट अपन को ओनली क्या बताना है, डायगोनल्स। तो क्या होगा, सिक्स सी टू में से माइनस सिक्स करोगे, इस सिक्स का मीनिंग है नंबर ऑफ साइड्स को माइनस कर दो, तो रिमेनिंग जो साइड, रिमेनिंग जो स्ट्रेट लाइन होंगी वो कौन होंगी, डायगोनल्स ऑफ द पॉलीगन। तो ये जाएगा six C two minus six is nine. Total हमारे पास कितने, नाइन डायगोनल्स। अब देखो इस क्वेश्चन को करने की थीम क्या, थोड़ा समझो। हाँ, टोटल नाइन डायगोनल्स में तीन टाइप के डायगोनल, थोड़ा केयरफुली सुनना। जैसे ए वन का जो अपोजिट डायगोनल है, इस क्वेश्चन को करने का एक वे है, बट वो बहुत लेंथी केसेज है कि आप वन साइड कॉमन लो, बाकी टू उन नाइन में से कोई भी क्या लो डायगोनल, फिर इसकी कलरिंग करो, वन साइड कॉमन और टू आर डायगोनल्स, उसके अकॉर्डिंग करो, फिर two side common one is diagonal, फिर no side common with diagonal, no side common with polygon, तीनों क्या होनी चाहिए, नॉन डायगोनल, ओनली डायगोनल। तो तीन केस में भी इसको अपन ट्राई कर सकते हैं, बट वो थोड़ा लेंथी है, तो इससे बेटर ऑप्शन क्या ध्यान दो। तो टोटल नाइन डायगोनल्स बने। अब इसमें को थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया है। आपने ए वन के साथ ए फोर लिया, ध्यान सुनना केयरफुली। तो अगर ए वन ए फोर डायगोनल को आपने लेट किया तो हमारे पास कोई भी वर्टेक्स लो आप, जैसे लेट एक वर्टेक्स आपने ये लिया, जब आप ए वन के साथ अपोजिट वर्टेक्स लोगे, ए वन के साथ ए फोर लोगे या ए टू के साथ ए फाइव या ए थ्री के साथ ए सिक्स, और अपन ए वन ए फोर को लेट करते हुए क्या बनाएँगे, ट्रायंगल। तो बेटा उसमें से या तो ये वर्टेक्स लोगे या दिस वर्टेक्स लोगे या दिस या दिस, कोई से वर्टेक्स लोगे तो हंड्रेड परसेंट ट्रायंगल की एक साइड तो क्या नहीं है, कॉमन। और ट्रायंगल की जो वन साइड कॉमन होगी तो जो ट्राई सॉरी पॉलीगन की जो साइड कॉमन होगी तो उससे जो ट्रायंगल बनेगा उसकी जो एक साइड कलर है वो हंड्रेड परसेंट क्या होगी, क्योंकि ऑलरेडी बोला गया कि इसकी जो कलर है वो रेड कलर से किया गया और इसने ये पूछा गया कि, कि जो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स है has at least one red side, तो एक साइड रेड हंड्रेड परसेंट होगी। तो इसका मतलब क्या होगा कि जो ए वन ए फोर है, फिर
ए वन ए फाइव है और ए वन ए थ्री है, इन तीनों डायगोनल को तो आप किसी भी कलर से कलरिंग करो, उनसे जितने भी ट्रायंगल्स बनेंगे वो ऑलवेज क्या होंगे, one side colour with red side. तो इससे क्या जाएगा, तो ए वन ए फोर को कलर करने के दो ऑप्शन है, अगले के भी टू ऑप्शन है, इसके भी टू ऑप्शन है। तो इससे जो भी ट्रायंगल्स बनेंगे वो क्या होंगे, सारे के सारे वन साइड रेड, एक साइड रेड होगी क्योंकि एक साइड तो इसमें आनी आनी है, बाकी को डायगोनल्स जो लोगे आप कोई भी उसको किसी से भी कलर करो नो प्रॉब्लम। तो एक तो आ गया इनटू, इनटू क्यों करो, सारे काम करने हैं अपन को, सारे डायगोनल की काउंटिंग करनी है। तो आगे क्या किया गया, अब जो रिमेनिंग सिक्स डायगोनल है उनका बिहेवियर देखो आप, A one, A two, A three, A four, A five और ए सिक्स। ध्यान दो सभी, देखो एक ऑप्शन क्या होगा, ध्यान दो, एक बार तो अपोजिट ले लिया अपन ने, अब नॉन अपोजिट की बात करते हैं। एक पेयर तो होगा, ध्यान देना, आप इन तीनों को लोगे, साइड की बात नहीं करनी, साइड का काम हो चुका है, ध्यान देना। उसके बाद एक पेयर ये वाला हो जाएगा आपका, ये जो टू पेयर है, तो अगर आप इन तीनों डायगोनल को लोगे तो इससे एक ट्रायंगल बन जाएगा और एक इससे ट्रायंगल बन जाएगा, ध्यान देना। तो इस इन दोनों पेयरिंग में कोई भी ट्रायंगल लोगे आप तो बस केवल आपको डायगोनल्स को कलर से फिल करना है। तो सुनो, ये टोटल सिक्स डायगोनल है, तो टोटल कलरिंग क्या होंगी, टू की पावर सिक्स। बट टू की पावर सिक्स में क्या होगा, ध्यान देना कि जो पहला पेयर है, अगर ये पेयर सेमी कलर से कलरिंग हो गया तो उसको माइनस करेंगे, तो माइनस टू की पावर थ्री, कि जो ये पेयर है वो एक ही कलर से है, रेड और ब्लू से। सेम अगले के लिए करोगे तो इसको भी क्या लिखोगे, माइनस टू की पावर थ्री। बट इस टू की पावर सिक्स का मतलब है कि इन सिक्स डायगोनल को रेड और ब्लू से कलर करने के मेथड। तो इसमें क्या होगा कि दोनों को रेड से किया हुआ है, दोनों को ब्लू से, सॉरी अपन को वन साइड रेड लेनी है, तो हो सकता है इस टू की पावर सिक्स में जो सारी की सारी साइड है वो ब्लू से हो सकती है, फर्स्ट पेयर की भी और सेकंड पेयर की। तो आपने क्या किया, एक केस इसमें एक्स्ट्रा आ रहा है जिसमें All sides are this and all sides are this are colouring with blue. तो आपने 2 की पावर 3 में क्या किया कि वो सारी की सारी ब्लू से उस केस को हटा दिया और एक अगले में भी से हटा दिया। बट ये ब्लू वाला केस कितनी बार माइनस हो गया, 2 बार, वो फर्स्ट में भी हो गया और सेकंड में, तो सो आपको एक बार उसको क्या करना पड़ेगा, ऐड। तो इतने तरीके से हम डायगोनल्स को क्या कर सकते हैं, कलरिंग। और जितने वे से हम डायगोनल्स को क्या करेंगे, कलर करेंगे, उतने ही क्या बनेंगे, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना जाएगा, 2 2 2 8 आ गया और ये आ गया 2 की पावर 6 64 माइनस 8 माइनस 8 प्लस 1। इसको सॉल्व करना तो आपको नंबर एन आ जाएगा और उसके बाद उसकी डिजिट का क्या करना, अपन को स्क्वायर करके ऐड करना, ठीक है। हाँ, 17 क्वेश्चन देखो, एक सेट गिवन है S equal to A B C D E और आपको सीक्वेंस गिवन है A greater than B greater than C 0 से 100 और ए बी सी डी सारे इंटीजर्स हैं। फिर क्या बोला गया, D is the average value of the fourth element of such tuple in the set S. Set S में जितने भी टपल बनाओगे आप उनमें क्या करना है, डी की जो एवरेज वैल्यू है उसको क्या नाम, जो फोर्थ एलिमेंट है उसकी एवरेज वैल्यू उसको डी नेम दिया गया। तो बताओ find the largest integer less than equal to D. D की जो लार्जेस्ट वैल्यू उसका इंटीजर क्या होगा मैक्सिमम बताना है। मतलब जैसे लेट डी आ गया आपका twenty by three, this is six point something, तो उसका लार्जेस्ट इंटीजर क्या जाएगा 6, इसका मतलब। तो देखो क्या थीम है, 0 से 100 के बिटवीन टोटल कितने इंटीजर है, 1 से लेकर नाइनटी, नाइनटी नाइन एलिमेंट है। अब उन 99 एलिमेंट्स में से आपको 5 एलिमेंट का क्या करना है, सिलेक्शन। तो ए बी सी डी ई को लेने के जो टोटल वेज है वो तो क्या होंगे, नाइनटी नाइन सी फाइव। अब अपन को बोला गया कि जो डी है, डी को लेने के जो ऑप्शंस हैं उन सब का एवरेज बताना है। तो देखो डी लेने के कितने तरीके हो सकते हैं, तो एक बात को सोचो, डी की मिनी वैल्यू क्या ले सबसे पहले, तो ए को मिनिमम ले सकते हो, फिर बी को 2, सी को 3, तो डी को क्या लोगे 4। तो इसमें केसेज अराइज करेंगे, इफ अगर हमने डी को 4 ले लिया तो ए बी, थोड़ा समझना, सी डी एंड ई, तो इसको लेने का ए बी सी को लेने के एक ही ऑप्शन है 1 इन टू। जब डी 4 आ गया तो ई को 5 भी ले सकते हैं, 6 भी ले सकते हैं, 7 और मैक्सिमम 99। तो 4 के बाद 99 तक कितने एलिमेंट है, 95, तो ये जाएगा 95 सी 1। सिमिलरली इफ अगर डी को 5 लोगे, मतलब अल्टीमेटली ये आपका 5 आ गया। तो अब ए बी सी को लेने के कितने ऑप्शन है, टोटल एलिमेंट 4 है, 1 2 3 4, बट लेने 3 है तो फोर सी थ्री, तो इधर क्या जाएगा four C three into this is, अब डी फाइव आ गया तो रिमेनिंग कितने एलिमेंट बचे 94, दिस इज 94 सी वन। ऐसे ये प्रोग्रामिंग आपकी कंटिन्यूसली चलती रहेगी। तो डी की मैक्सिमम वैल्यू क्या ले सकते हैं 98, क्योंकि डी को अगर 98 ले लिया तो ये तो कितना आएगा 99, और इधर कितने एलिमेंट है 97, बट लेने कितने 3, तो ये जाएगा 97 सी थ्री इंटू वन। मतलब ये इसको तो डी फोर है तो इनको इस तरीके से लेना है। तो अब डी की फोर्थ एलिमेंट की जो एवरेज वैल्यू, इसका मतलब क्या होगा, इसको 4 लेना है, 4 into this part plus 5 into this part dot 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 ninety nine, ninety eight into this part. ये इस डी को लेने के टोटल, उस नंबर को उसके टोटल वेज से मल्टीप्लाई करके आपको ऐड करना है एवरेज वैल्यू के लिए, ठीक है ना। तो अपन करते हैं आगे। तो, तो देखो कैसे करना है। तो एवरेज बाद में करेंगे, पहले सम करते हैं। फोर्थ एलिमेंट का एवरेज देखते हैं, तो क्या लिखोगे, four into ninety five C one, four into ninety five C one plus अगला क्या आएगा five dot four C three, four C three into ninety four C one, ऐसे last is ninety eight into ninety seven C three. तो इसका सम करेंगे using with the help of binomial theorem. तो हम इसका पहले लिखते हैं सिग्मा, तो ध्यान दो, इधर आओ, जैसे इसके आगे अपन जैसे four C three, five C three, इसको थ्री सी थ्री लिख सकते हैं। तो वेरिएशन केवल इसमें आ रहा है, ऊपर तो ये कांस्टेंट है 95, 94, तो ये तो सीधा जाएगा अपना। तो three C three, four C three, इसको लिख देते हैं R C three, R starting from 3, इसका टी एन टर्म लिखनी है। 3 पे 4 आ रहा है, 4 पे 5, तो दिस इज आर प्लस 1, और ये 95 है, फिर 94 है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा 100 माइनस आर, तो 100 में से आर गया तो 3, जैसे 3 कम किया तो 7, और 2 कम करो तो 95 आ जाएगा, फिर 94 आ जाएगा, सी वन तो सी आ गया। अब इस सीरीज का सम चाहिए, तो एक काम करो आप इसको कर दो एज इट इज मल्टीप्लाई, तो ये जाएगा सिग्मा आर, हाँ 3 से लेके कहां तक जाना है अपन को 97 तक, तो कितना जाएगा ये 100 into R plus one R C three minus sigma R equal to 3 से 97, this is R plus 1 R plus two into R C three. अब ध्यान दो सभी, हम इसको फॉर्मूला बना सकते हैं। एक काम करो, इसको फोर से कर दो उसको डिवाइड, तो फॉर्मूला बन जाएगा आपका R plus one into R C three upon four. ये बन जाएगा R plus one C four का फॉर्मूला, किसका, R plus one C four का। तो उसके बाद सगमा लगा देना आपका, ये भी आप क्या करोगे, इसको फोर और फाइव से डिवाइड करना, तो ये सीरीज बन जाएगी आपकी, क्या बन जाएगी बोलो, इस सीरीज को सॉल्व कर देना, और सॉल्व करने के बाद क्या करना है, इसको 99 सी फाइव से क्या करना है डिवाइड। तो ये सॉल्व करने के आपके पास आ जाएगा टू हंड्रेड बाय थ्री। तो इसका देख लेना स्टेप क्या आने वाला, ठीक है। तो इस तरीके से उसके बाद देखो 18 क्वेश्चन क्या है, तो सिंपल क्वेश्चन है। Let P be a convex polygon with 50 vertex, मतलब एक 50 वर्टेक्स का आपके पास पॉलीगन है। A set F of diagonals of P, F का मतलब है set of diagonals of P, जो पॉलीगन है उसकी डायगोनल का सेट है, is said to be minimal friendly if any diagonal D, कोई भी डायगोनल बिलोंगिंग टू एफ, जो टोटल डायगोनल है आपका उनमें से कोई भी डायगोनल वो मिनिमली फ्रेंडली कब बोला जाता है, intersect at most one other diagonal in F, अगर वो डायगोनल किसी अदर डायगोनल को एटमोस्ट वन पॉइंट पे क्या करना चाहिए, कट करना चाहिए, या तो कट करना चाहिए वन पॉइंट पे, otherwise no intersect. Interior to P, polygon के inside. Find the largest possible number of elements in a minimal friendly set है, मतलब उस कॉन्वेक्स पॉलीगन के अंदर टोटल कितने ऐसे डायगोनल हो सकते हैं जो इस कंडीशन को फॉलो करते हैं। तो देखो इसका मीनिंग समझो एक बार आप, ये चलता रहेगा ऐसे A one, A two, A three, A four, A five, A fifty, A forty nine. देखो इधर आओ, जैसे लेट हमने क्या किया, किसी एक को ले लो, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, वो तो नेम दिया गया है, नेम तो अपन दे रहे हैं, नेम है नहीं इसमें, फिफ्टी वर्टेक्सेज हैं। ए वन के साथ आपने ए थ्री लिया, फिर अपन ने ए फोर लिया, ये तो लेना नहीं है अपन को, डायगोनल लेना है। फिर ए, अगर आप ए वन के साथ ये वाले सारे केसेज अराइज करोगे तो ये कौन से डायगोनल है जिसमें नो इंटरसेक्ट, या एटलीस्ट वन पॉइंट बोल सकते हैं, नो प्रॉब्लम, कि दो डायगोनल, एक डायगोनल अदर को एक पॉइंट पे कट कर रहा है, बस ये सेम पॉइंट से पास हो रहा है, तो एक पेयर तो क्या गया। हाँ, उसके बाद क्या हो सकता है, अब हम ए टू के साथ और कोई से नहीं ले सकते, क्योंकि ए टू के साथ अगर आप सारे ऑप्शन लेते हो A two A four, A two A five, तो देखो अगर ए वन ए थ्री ले लिया तो हम ए टू के साथ ए फाइव ले नहीं सकते, क्योंकि वो तो क्या करेगा, मोर देन वन पॉइंट पे क्या करेगा, इंटरसेक्ट। तो अपन ने ए वन को लेट फिक्स कर दिया ए वन के अकॉर्डिंग, तो एक पेयर तो आ गया ए वन के साथ ए थ्री, ए वन के साथ ए फोर और ए वन के साथ ए फोर्टी नाइन। तो टोटल कितने डायगोनल है? थ्री से लेके फोर्टी नाइन तक क्या होंगे? Forty nine minus three, forty six, forty seven, ये लो फोर्टी सेवन डायगोनल थे। अब सुनो, अब हमने क्या किया, ए वन के साथ ए थ्री आ गया, ए फोर आ गया। अगला ऑप्शन क्या होगा ध्यान दो, ए वन का काम खत्म। अब ए टू के साथ ए वन ए थ्री लेना नहीं है, अगर ए वन के ए टू के साथ अगर ए फोर ले लिया तो अब हम ए टू के साथ और कोई से ले नहीं सकते, क्योंकि ए टू के साथ ये लो, ए टू से ए फोर ये केवल ए की डायगोनल को क्या करता है, कट करता है। अब ए वन ए टू के साथ ए फोर ले लिया तो ए टू के साथ और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास, क्योंकि वो तो मोर देन वन डायगोनल को क्या करेगा, कट। फिर ए थ्री की बात करो, ए थ्री जब ऑलरेडी ए वन से ज्वाइन है तो अपन दूसरा ज्वाइन कर ही नहीं सकते, क्योंकि वो दो बार कट करेगा इसको। तो क्या करना है ध्यान दो, अब हम सीधा ए फोर को लेंगे। ए फोर के पास ऑप्शन होगा ए सिक्स, क्योंकि ए फोर क्या करेगा फिर, मतलब अल्टीमेटली ए टू के साथ जब आपने एक को छोड़ के लेना है, कंटिन्यूस लोगे तो क्या बनेगा, वो साइड बन जाएगी आपको। तो एक ही ऑप्शन और बचा कि ए टू के साथ ए फोर लोगे, फिर ए फोर के साथ ए सिक्स लिखना है, फिर ए सिक्स के साथ ए एट लोगे, dot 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 A forty eight के साथ क्या लेंगे बोलो, ए फिफ्टी। थोड़ा केयरफुली समझो उसको, किसी एक को फिक्स्ड किया तो उसके अलोंग तो आपने ले ली फोर्टी सेवन, उसके अलावा कोई भी आप वर्टेक्स लोगे तो उसके लिए एक ही ऑप्शन है, नेक्स्ट टू नेक्स्ट, ध्यान देना इस बात को। तो इसके अकॉर्डिंग क्या जाएँगे, A two, A four, A six, A forty eight, twenty four, तो ये ट्वेंटी फोर है और ये फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन प्लस ट्वेंटी फोर का सम क्या हो जाएगा, सेवेंटी वन आंसर। ठीक है, इस तरीके से किया गया। उसके बाद देखो नाइनटीन क्वेश्चन क्या है, for n belonging to natural number let P N denote the product of the digits in N. मतलब पी एन का मीनिंग है डिजिट्स हैं, एन नेचुरल नंबर में से जितनी भी डिजिट्स हैं उनका प्रोडक्ट है। P N denote the product of the digits in N, natural numbers में से जो भी डिजिट्स, जितनी भी डिजिट्स हैं उन सबका प्रोडक्ट है। And S N denote the sum of the digits in N, S N उन डिजिट्स का क्या बोलो, सम है। जितनी भी डिजिट्स लोगे उन सबका कौन है, सम। डिजिट्स का सम है, नॉट नंबर का सम। एन में लेट फाइव डिजिट है तो उनका प्रोडक्ट पी एन है और उनका सम एस एन, ये मतलब है। अब एक सेट है A, N belonging to natural number, P N is non zero square free. Non zero का मतलब पी एन में जो प्रोडक्ट है डिजिट का वो नॉन जीरो नंबर होना चाहिए। स्क्वायर फ्री का मतलब है कोई भी डिजिट रिपीट नहीं होनी चाहिए, जैसे टू स्क्वायर नहीं आना चाहिए, थ्री स्क्वायर नहीं आना चाहिए, मतलब एक डिजिट को केवल एक ही बार लेना है, है ना।
And S N is proper divisor of P N, S N proper divisor of P N, S N is the proper divisor of P N. S N उस डिजिट एन नंबर, जो नंबर जितनी भी डिजिट है उनका सम भी है, और एस एन क्या है, जो पी एन है उसका प्रॉपर डिवाइजर है। अब देखते हैं प्रॉपर डिवाइजर कौन सा लेना है अपन को। अब आगे क्या बोला गया है, find the maximum possible number of digits of the numbers in A. A में काफी सारे नंबर हैं, उनमें से वो नंबर लेना है जो maximum possible, find the maximum possible number of digit of number A, maximum possible number of digit. तो किसी में maximum possible number of digit कब हो सकती है, जब ए क्या हो, मैक्सिमम हो। जो नंबर लोगे आप, जिन नंबर का, जिन डिजिट्स का प्रोडक्ट करोगे उससे जो नंबर होगा वो ए है, और उस नंबर ए में अगर नंबर ए जितना ग्रेटर होगा उसकी डिजिट, उसमें उतनी नंबर ऑफ डिजिट्स क्या होंगी, ज्यादा होंगी, क्योंकि जितने ज्यादा फैक्ट होंगे उसकी उतनी ज्यादा डिजिट्स होंगी। तो देखो कैसे करना है। हाँ, अब digit N, digit in N, अब एन में कौन कौन सी डिजिट हो सकती है, हमारे पास नंबर होते हैं one two three four five six seven eight और नाइन, ये हमारे पास डिजिट्स हैं total. Product of the digits in N. अब ध्यान दो सभी, अब हमको जो नंबर लेना है, जो डिजिट्स लेनी है इसमें से, एक तो फोर नहीं ले सकते अपन, ना मैं एट ले सकता ना नाइन, क्योंकि इनमें से कोई भी ले लिया तो ये तो नॉट ए स्क्वायर फ्री, ये स्क्वायर फ्री हो नहीं सकती ना। तो फिर क्या होगा, हम one two three, one two three five six और सेवन में से लेंगे। अब मैक्सिमम डिजिट लेनी है ताकि प्रोडक्ट मैक्सिमाइज आना चाहिए। तो एक बात को सोचो, वन ले लिया आपने, टू ले लिया और थ्री ले लिया, जिसमें टू और थ्री का रोल आ गया उसमें सिक्स नहीं आ सकता, और जिसमें सिक्स आ गया उसमें टू और थ्री नहीं आ सकता, क्योंकि सिक्स ले लिया आपने और टू आ गया बाई चांस, तो टू स्क्वायर आ गया तो वो not a square free number होगा। तो उसमें दो ही ऑप्शन है मेरे पास शायद। मैक्सिमम के लिए हम सबसे बड़ा नंबर मानेंगे तो वन टू थ्री फाइव और सेवन, एक पेयर तो ले सकते हो, या फिर वन पेयर क्या होगा, वन फाइव सिक्स और सेवन, यही ऑप्शन है। टू थ्री आ गया, अगर आप ओनली टू ओनली थ्री लोगे नॉट सिक्स, तो वो वैल्यू छोटी होगी, वो नहीं चाहिए हमको, तो मैक्सिमम चाहिए। अब इनका एक बार देखते हैं प्रोडक्ट क्या आता है, क्योंकि पी एन का मतलब है प्रोडक्ट। फाइव टू टेन, सेवन थ्री ट्वेंटी वन, तो दो सौ दस आ गए। इधर क्या होगा तीस, ये भी टू, कोई सा भी पेयर ले लो आप, कितना आ रहा है टू टेन। तो जो पी एन है उनकी डिजिट का प्रोडक्ट क्या आ गया टू टेन।
तो पी एन जो जितने भी आपने डिजिट्स ली उनका प्रोडक्ट क्या गया 210। अब इसके डिवाइजर्स देखो, प्रॉपर डिवाइजर बोला गया है तो अपन 210 तो ले नहीं सकते, तो इसका प्रॉपर डिवाइजर क्या हो सकता है, कोई बहुत सारे हो सकते हैं, 105 होगा, उसके बाद 110, 70 भी ले सकते हैं, और भी 35 भी आ सकता है ना। अब थोड़ा समझने वाली बात ये, जैसे लेट आपने 105 लिया, S N is proper divisor of P N, S N P N का प्रॉपर डिवाइजर है, तो 105 का मतलब क्या होगा ध्यान देना, इसके फैक्टर करते हैं अपन। 105 का मीनिंग लिखेंगे अपन। अब अपन को क्या करना ध्यान दो, तो इसका जो मैक्सिमम सॉरी जो डिवाइजर है, प्रॉपर डिवाइजर है हमारे पास, कोई भी ऑप्शन हो सकते हैं, बट एक बात ध्यान दो, अगर प्रॉपर डिवाइजर आप स्मॉल लोगे, इसका मतलब यही है S N is the proper divisor of P N, और एस एन की जो डिजिट्स है उसका सम भी तो एक वन जीरो फाइव आना चाहिए ना। वैसी सी बात ये, अगर आप एस एन सेवेंटी लोगे तो इनकी डिजिट का सम 70 लाने के लिए डिजिट कम लेनी पड़ेंगी, बट 105 लाने के लिए नंबर ऑफ डिजिट क्या होंगी ज्यादा, क्योंकि क्वेश्चन में यही बोला गया कि maximum possible number of digit, maximum कितनी पॉसिबल डिजिट हो सकती हैं ताकि सम क्या होना चाहिए, मैक्सिमम आना चाहिए। तो एक बात सुनो, अगर अपन 105 की बात करेंगे तो 105 के फैक्टर क्या होंगे, 7 5 इंटू 3। अब आपको सम 105 लाना है with the help of digit this part and this part. 105 लाना है, ध्यान से सुनना सभी, आपको 1 2 3 5 7 की हेल्प से जो डिजिट है उनका सम 105 लाना है। तो या तो ये पेयर लोगे या ये पेयर, कंटिन्यू दी डिजिट है। आपने भाई अपन को पता है कि इनकी डिजिट का सम भी 210 है, इसका भी कितना है 210, तो आप डिजिट या तो ये लेके कर सकते हो या दिस, दोनों ऑप्शन से समझते हो। देखो अगर आप इन डिजिट को लेते हो और सम कितना लाना है 105, तो एक काम करो, और फ्री फ्रॉम है तो इन सबको एक एक बार, तो 7 12 15 और 2 17, मतलब 105 लाने के लिए क्या लिखोगे, 7 प्लस 5 प्लस 3 प्लस 2 प्लस, अब 1 कितनी बार लें, ये आ गया 17, क्या आ गया 17, ये 17 आ गया। 17 आने के बाद 105 लाने के लिए क्या लोगे, 88, एक बार को 88 इंटू 17 कितना जाएगा, यस सर, मतलब 1 को क्या लोगे 88 टाइम। इसका मतलब ये कह रहा है कि जो डिजिट्स एन है उसका मतलब है कि 1 तो 88 बार आना चाहिए और 2 3 5 7 1 1 टाइम। तो इसके केस में तो क्या होगा, मतलब अगर ये नंबर मानते हैं अपन, ये पेयरिंग मानते हो आप, तो जो नंबर एन है आपका उस नंबर एन में डिवाइजर 105 आ गया और उस केस में डिजिट का सम आ जाएगा 88, तो 1 लेने पड़ेंगे और 1 2 3 4, तो 92 डिजिट्स होंगी टोटल, जिसमें 188 टाइम्स होगा और 2 3 5 7 1 टाइम। अगर आप ये वाली पेयरिंग लेते हो तो देखो ध्यान दो इसमें क्या होगा, क्योंकि आपको पता है कि 2 10 है, हाँ 7 6 12 18, अगर ये 18 आ गया, ये 18 है तो फिर क्या लोगे 87, तो इसका मतलब उसमें 91 आंसर जाएगा, तो आंसर कौन सा सही माना जाएगा 92। मतलब अल्टीमेटली आपको इन डिजिट की हेल्प से जो नंबर बनाना है, तो ये डिजिट लोगे तो प्रोडक्ट तो 210 आ गया, 1 को कितनी वाले को क्या प्रॉब्लम है, बट एस एन के केस में जो इसका डिवाइजर है 105, उसके लिए ये केस लेने पे नंबर ऑफ डिजिट क्या होंगी आपकी ज्यादा, तो देन आपको इसका 92 आंसर फिल करना, मतलब अल्टीमेटली आपको इस पेयर के लिए काम करना। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 20 क्या है, for any finite non empty set X of integer, मतलब एक सेट एक्स है इंटीजर्स का, फिर एक लाइन लिखी गई है मैक्स ऑफ एक्स, मतलब जो सेट एक्स है उसके मैक्स का मतलब क्या, denote the largest element of X. Set X में जितनी भी एलिमेंट है उनमें जो लार्जेस्ट एलिमेंट है उसको नाम देगा max of X, and mod of X का मतलब denote the number of element in X. Set X में जो नंबर ऑफ एलिमेंट है उसको मोड ऑफ एक्स से डिनोट किया गया है। N is the number of ordered pair A comma B. N क्या है, ए कॉमा बी का नंबर ऑफ, दो सेट है ए और बी, उनके नंबर ऑफ ऑर्डर्ड पेयर है। और finite non empty set of, मतलब set of positive integer such that, मतलब ए और बी ऑर्डर्ड पेयर है पॉजिटिव इंटीजर्स का ध्यान देना, सच दैट वो इन दो कंडीशनों को क्या करता है, फॉलो करता है। अगर max of A, set A का जो मैक्सिमम एलिमेंट है और बी में नंबर ऑफ एलिमेंट है उसका प्रोडक्ट 1 आना चाहिए, सेट ए में नंबर ऑफ एलिमेंट और सेट बी में मैक्सिमम एलिमेंट है उसका प्रोडक्ट 11 आना चाहिए, और n can be written in this part, then find A plus B. तो देखो क्या थीम है क्वेश्चन करने समझना, हम इसमें केसेस अराइज करते हैं, ध्यान से सुनना सभी, इसका काम करते हैं पहले। इफ अगर हमने, आपको पता है कि इसमें ये तो नंबर ऑफ एलिमेंट है, ये सेट बी में जो मैक्सिमम एलिमेंट है उसका वैल्यू है, उनका मल्टीप्लाई 11 लाना है। अब 11 तो कैसा नंबर है, प्राइम नंबर, तो उसके दो ही ऑप्शन है, या तो डिटरमिनेंट ऑफ ए वन होगा, मतलब सेट ए में एलिमेंट वन होंगे, एंड सेट बी में जो मैक्सिमम एलिमेंट है वो क्या होगा, इलेवन। एक पेयर तो ये हो गया, थोड़े केस से ज्यादा बट कर सकते हैं अपन। सेकंड केस क्या होगा, ध्यान सुनो, इफ सेट ए में एलिमेंट है इलेवन और बी में जो मैक्सिमम एलिमेंट है वो कौन है, वन। तो देखो हम पहले सेकंड केस की बात करते हैं। ए क्रॉस बी का मल्टीप्लाई लाना है ट्वेल्व, या पहले ये केस देख लो, वो करने दोनों ही अपन को। जैसे सेट ए में, हाँ, अब मैक्स ए और बी का मल्टीप्लाई लाना है ट्वेल्व, ध्यान दो इधर आओ, लिख लेते हैं maximum of A into B में नंबर ऑफ एलिमेंट का मल्टीप्लाई लाना है ट्वेल्व। तो इसमें देखो केसेस बनाओ, अगर मैंने सेट बी में, सेट ए में मैक्सिमम एलिमेंट मान लिया ट्वेल्व, सेट ए में एक ही एलिमेंट मानना है और वो मैंने क्या मान लिया ट्वेल्व, तो फिर डिटरमिनेंट ऑफ बी क्या आ गया, वन आ गया। इधर एक एलिमेंट माना तो इधर डिटरमिनेंट बी वन, बट ये केस तो गलत है, सॉरी सही है। इधर एलिमेंट एक है और वो एलिमेंट ट्वेल्व ही मान लिया आपने, सेट बी में एक एलिमेंट मानो क्योंकि इधर सेट ए में वन एलिमेंट है और वो एलिमेंट कितना है ट्वेल्व, तो मैक्स ए ट्वेल्व आ गया, ट्वेल्व इंटू वन, तो सेट बी में एक एलिमेंट है और वो एलिमेंट भी कौन है इलेवन, तो इसका मतलब बी में कौन है इलेवन। तो सेट ए में एलिमेंट ट्वेल्व है, सेट बी में एलिमेंट इलेवन है, तो कितने ऑर्डर पेयर बनेंगे एक, ट्वेल्व कॉमा इलेवन का। अगेन अगर आपने ए में लेट किया सिक्स, फैक्टर करने अल्टीमेटली बारह लाना है तो सिक्स, तो इधर लिखोगे बी में नंबर ऑफ एलिमेंट क्या होंगे टू। अब अगर बी में नंबर ऑफ एलिमेंट टू है तो उनका मैक्सिमम तो कौन है इलेवन। अब एक एलिमेंट लेना है इधर, कितने ऑप्शन है, इंटीजर है वो भी पॉजिटिव इंटीजर है, तो टेन सी वन, दस ऑप्शन है उसके, तो टेन सी वन इंटू इधर एक एलिमेंट है उधर दस ऑप्शन है, तो कितने ऑर्डर पेयर बनेंगे टेन। सिमिलरली अब आपने ए को ले लिया फोर, तो इधर डिटरमिनेंट ऑफ बी एलिमेंट बी में, सेट बी में कितने एलिमेंट होंगे थ्री। अब अगर सेट बी में थ्री एलिमेंट है, ध्यान सुनना, एलिमेंट तो लेना लेना है, तो दो एलिमेंट लेने हैं, कितने में से टेन में से, तो क्या जाएगा टेन सी टू। ये काम आपको दो तीन बार करना है। फिर करोगे थ्री, अगर ए में आपने लिया मतलब मैक्स ऑफ ए थ्री है, सेट में एक ही एलिमेंट है और वो एलिमेंट कौन है, थ्री। तो इधर बी में क्या होंगे, फोर एलिमेंट होंगे, उनका सबसे बड़ा एलिमेंट तो कौन है, इलेवन। तो इधर क्या लोगे, टेन सी फोर, टेन में से कितने होंगे बोलो, फोर एलिमेंट। अगर सेट ए में जो वन एलिमेंट है, ओनली केस है, वो एलिमेंट टू है, तो number of B, set B में कितने एलिमेंट लोगे, सिक्स, उसका एक एलिमेंट इलेवन है। अब ये फाइव एलिमेंट लेने, सॉरी इधर आएगा टेन सी थ्री, एक तो इलेवन आ गया, बाकी तीन लोगे टेन सी थ्री, इलेवन आ गया फाइव, तो टेन सी फाइव आ जाएगा। अगेन अगर सेट ए में एक एलिमेंट है वन ले लिया, तो इधर बी में कितने एलिमेंट होंगे, ट्वेल्व। अब आप ये बताओ, जब इधर मैक्सिमम एलिमेंट आपका इलेवन है, इधर टेन है हमारे पास, क्योंकि ऑर्डर सेट में एलिमेंट सारे क्या होते हैं, डिस्टेंट, तो ये केस तो क्या होगा, फीजिबल। तो एक तो क्या जाएगा, फर्स्ट केस से तो आ जाएगा answer one plus ten C one plus ten C two plus ten C three plus ten C five, एक तो इसको ऐड कर देना। फिर सेकंड केस में क्या काम करोगे, अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए इलेवन, ध्यान सुनना, ए में टोटल इलेवन एलिमेंट है और मैक्स भी लाना है कितना, मैक्स भी इंटू बी ट्वेल्व लाना है, तो एक काम कर सकते हैं, लिख लेते हैं इसको, max of A into B में नंबर ऑफ एलिमेंट कितने, ट्वेल्व। तो मैक्स बी अगर मेरा ट्वेल्व है, ध्यान से सुनना, सेट ए में इलेवन एलिमेंट है और एक एलिमेंट बारह आ गया, बाकी कितने दस, कितनों में से, इलेवन में से आपने एक एलिमेंट ट्वेल्व ले लिया, बाकी टेन एलिमेंट लेने वन से इलेवन में से, तो क्या जाएगा इलेवन सी टेन। इसको लेने के तरीके क्या होंगे, इलेवन सी टेन। फिर इधर जब ट्वेल्व ले लिए तो इधर तो क्या लोगे वन, मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट वन है और मैक्सिमम कितना भी, तो एक आ जाएगा इलेवन सी टेन इज इलेवन, बस। उसके बाद और कोई केस नहीं बनेगा इसमें, ठीक है ना। बाकी अगर आप इसको कम करोगे कि इधर बारह ना लो इधर सिक्स लोगे, तो इधर सिक्स ले लिया तो फिर ग्यारह एलिमेंट आ नहीं सकते। इसमें एक ही केस ऑप्शन है कि मैक्स, जब इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट इलेवन है तो मैक्सिमम एलिमेंट ट्वेल्व लेना पड़ेगा आपको, क्योंकि ट्वेल्व से कम करोगे तो उसमें एलिमेंट क्या हो जाएंगे आपके कम। तो आपको इन सबको क्या करना है, ऐड, तो ऐड करने से आपको आंसर मिल जाएगा।
Hello students, myself Kamal Singh, CLC maths faculty. तो आज अपने ओलंपियाड का पेपर का सॉल्यूशन करेंगे, उसके क्वेश्चन नंबर 21 से 25। तो क्वेश्चन क्या है आपके पास है, for n belongs to natural number, consider non negative integer valued function f on satisfying the this condition. ये f I is greater than equal to f j, So for I is greater than j and we have, ये आपको दे रखा है इसमें, तो select n such that the f I sigma varies from i is equal to 1 to is the least, ये लीस्ट होना चाहिए। So how many such function exist in there. तो देखो इसकी कोडोमेन में है ना, द फंक्शन की डोमेन और कोडोमेन यही है, तो फंक्शन की वैल्यू कभी जीरो तो आएगी नहीं, क्लियर है। तो आपके पास में ये यहाँ पे कंडीशन दे रखी है non negative integer valued function, तो इसका मतलब उसकी रेंज मतलब उसकी कोडोमेन में जीरो एलिमेंट होगा, फंक्शन की वैल्यू जीरो आएगी, पर जीरो तो फंक्शन डिफाइंड ही इस पे कह रहा है, क्लियर है। तो फंक्शन की कभी वैल्यू जीरो नहीं आएगी, तो लीस्ट वैल्यू उसकी क्या होगी, वन आएगी। तो अब आपके पास में देखो यहाँ से इसका जब समेशन लगाएंगे तो क्या आएगा, n n plus one upon two, तो plus one two n f of I, so this is 2023। अगर अपने देखो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या लेते हैं, 62 लेते हैं, सो दिस विल बी 1953, ये 1953 हो जाएगा। तो अब आपके पास में i is equal to 1 2, here we have 62, so f of i, तो 2023। तो ये आपके पास में इसकी वैल्यू देखो आप f one plus f two plus f three कहां तक, एफ सिक्सटी टू तक। So this will be equal to here 70, clear है। अब अपने पास में देखो ये 70 को अपने सब में डिवाइड करना है, तो देखो each will have the at least one value, तो सबकी क्या वैल्यू 1 तो होगी होगी, तो आपके पास में रह गया 8। 8 को अपने को डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब अपने को 8 के पार्टीशन करने हैं किन में, 62 में, ठीक है। तो उसको देखो आप किस तरीके से करेंगे। तो सपोज करो ये आपके पास में ए वन है, ये ए टू है, तो ये ए सिक्सटी टू है, सो दिस 70। अब अपने पास में each will have the at least one value, तो आपके पास में 62 तो पहले से आ गया, अब रह गया मेन क्या आपके पास में 8। 8 को अपने 62 में डिवाइड करना है अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको डिवाइड करना है। तो देखो वो कैसे करेंगे अपने, तो पहले हो सकता है कि ए सिक्सटी टू को अपने क्या दे दिया, 8 दे दिया, 1। अब 8 के दो पार्ट कर लेते हैं। 8 के दो पार्ट्स क्या होंगे आपके पास में यहाँ पे, तो पहले देखो 1 7, फिर 2 6, फिर 3 5, ठीक है, फिर 4 4, तो चार पार्ट चार वे से देखो ए सिक्सटी टू को आपने दे दिया 7 और ए सिक्सटी वन को आपने दे दिया 1। तो ऐसे सिमिलरली आपको उसी कंडीशन को फॉलो करते हुए चलना है। अब तीन पार्ट्स में अपने डिवाइड करना है, 8 को तीन पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो आपके पास में 1 1 6, तो इधर से क्या करोगे 1 2 5, ठीक है। अब फिर इसमें से फिर 1 3 4, तो अब इसमें से 3 में से आप क्या करो 1 निकाल लो तो 2 2 4, क्लियर है। तो और पॉसिबिलिटी देखो अब इसमें क्या हो सकती है, तो ये थ्री थ्री हो जाए, ये थ्री थ्री, इधर थ्री थ्री, ये टू, ठीक है, तो ये फाइव ये हो गए, क्लियर है। अब अपने को एट को फोर पार्ट्स में डिवाइड करना है, तो फोर पार्ट्स में डिवाइड करना है, पहले वन वन फाइव कर दो, तो ये आपके पास में one one four, sorry one one two four, इस तरीके से। फिर वन वन थ्री थ्री, अब इसमें से आप क्या करोगे, यहां से इसको टू निकाल लो, वन टू टू थ्री, और you can have two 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 two. So this can be in five ways, ये फाइव वेज से, तो और कोई पॉसिबिलिटी है नहीं इसमें, ठीक है। अब अपने पास में फाइव में फाइव पार्ट में, जैसे देखो वन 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 वन, क्लियर है, फोर, इस तरीके से। तो ये अब यहां से आपके पास में क्या आएगा, one one, so this we have two three. तो अब इसमें से आप क्या करोगे, तो टू इसमें से निकाल कर इसमें ऐड कर दो, यहाँ पे क्या आएगा one one two two two, okay. और कोई पॉसिबिलिटी देखो इसमें, और कोई पॉसिबिलिटी क्या आती है इसमें, तो यहाँ से तो वी हैव सिक्स एंड टू, तो और पॉसिबिलिटी देखो इसमें कोई और केस बनता है क्या, ये देखते हैं। तो यहाँ से थ्री, इधर टू हो गया, तो इधर आपके पास में तो तीन केस इसमें हो गए, तो थ्री। अब अपने पास में पांच पार्ट में, फाइव पार्ट में, ये पांच में तो ये हो गया, छह में देखते हैं, तो पहले वन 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 वन, ठीक है, तो ये सिक्स एंड फाइव हो गया, सो दिस वी हैव थ्री। अब एक क्या आपके पास में वन वन, तो ये इसमें सिक्स पार्ट में डिवाइड किया ना, तो वन वन टू टू ऐसा हो गया, ये टू कैसे ये बन गए। अब सेवन में देखो आपके पास में क्या आएगा, सेवन में पहले छह में क्या दे दिया, छह में वन वन दे दिया, फिर दे दिया टू, तो दिस इज वन केस, ठीक है। तो अब अपने पास में अगर वन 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 वन, तो इसमें तो ये वन केस ही हो गया, तो ये आपके पास में टोटल कितने बने यहाँ पे देखो, तो four twenty, so these are we have twenty two cases, ये ट्वेंटी टू केसेस बनेंगे, क्लियर है। तो यहाँ पे four eight twelve twelve and ten, this is twenty two.
अगर अपने देखो, अगर मैं इसको इस तरीके से भी अगर जाए तो अपने देखो फंक्शन क्या बोला उसमें, non negative integer valued function है। अगर अपने इसको देखो, अगर कोडोमेन में अगर जीरो एलिमेंट लेट करते हैं तो उस कंडीशन में फिर क्या करें, केस बनता है। देखो उसमें इस ये पॉसिबिलिटी भी अगर उसको इसका अकॉर्डिंग करें तो देखो उसमें n n plus one upon two, ठीक है, sigma one two f I, so this we have 2023। अगर एन की वैल्यू आप इसमें 63 डालोगे ना तो उस केस में आपके पास में i is equal to n f of i, ठीक है। सो दिस विल बी, यहाँ पे आपके पास में ये 2017 हो जाएगा। तो यहाँ से वैल्यू आपको क्या मिलेगी, ये 2017, सो प्लस इधर आपके पास में क्या आएगा, तो इसका 6 आएगा, सॉरी 2016, सॉरी 2016, तो 64 था, सो ये आपके पास में 2023। तो इस केस में i is equal to 1 to n f of i, so this will be here we have 17, sorry 7, 7 आएगा, 7। अब 7 के पार्टीशन अगर आप करते हो, ठीक है, तो आपके पास में ये n इज इक्वल टू कितना है यहाँ पे 63 है, तो a1 plus a2 plus a3, तो कहाँ तक जा रहा है ये a63 तक, यहाँ पे 7। तो 7 को आपने डिवाइड करना है किसमें, ओवर दिस 63 एलिमेंट्स में। तो पहले उस अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन, इस कंडीशन से आप करोगे। तो यहाँ से जब आप इसमें पार्टीशन करोगे 7 के, क्लियर, तो पहले आपको 63 को ए 63 को 7 दे दिया, बाकी आपने क्या किया सब में, तो 7 इसको दे दिया, तो बाकी सब में आपको 0 देना पड़ेगा। अरे क्लियर है। तो फिर आपके पास ऐसा भी हो सकता है, फिर इसमें इसके पार्टीशन जब करोगे तो how many partition will be there, इसके आपके पास में 15 बनेंगे, तो इसके 7 के आप पार्टीशन करते जाओगे तो आपका you will get there 15। Okay, तो आंसर टू दिस क्वेश्चन इसके अकॉर्डिंग 15 होगा, उसके अकॉर्डिंग क्या रहेगा आपके पास में एन के n is equal to 62 लेते हो तो 22 रहेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। In equilateral triangle of side length 6 pegs are placed at the vertices and also evenly along each side at a distance of the 1 from each other. मतलब इसमें आपके पास में तो length of the side of the equilateral triangle is 6, clear है? So and also evenly along each side at a distance of the 1 from each other. 4 distinct pegs are selected from the 15 interior pegs. तो 15 पैक्स है, मतलब ये क्या आपके पास में you have the equilateral triangle, equilateral triangle है, On each side we have there are 5 pegs, आपके पास में 5 पैक्स हैं, क्लियर है? So from these 15 pegs you have to select 4 pegs, ठीक है। तो 15 इंटीरियर, ये 15 इंटीरियर पैक्स है on sides. So that is the selected ones are not the vertices of the triangle. तो वर्टिसेस ट्रायंगल के वर्टिसेस को सिलेक्ट नहीं करना। फिर आगे क्या कह रहा है, and each peg is joint, each peg is joint respective opposite. तो जैसे आपके पास में अगर हमने इससे एक पैग लिया तो उसको किससे ज्वाइन करना है, to the opposite vertex, respective opposite vertex by a line segment. If n denotes the number of ways we can select the pegs such that the, the drawn line segments divide the interior of the triangle into exactly 9 regions. तो अपने को इस तरीके से सिलेक्ट करना है, you have to select the 4 pegs in such a way that the so that divide the region of the equilateral triangle into 9 equal parts. तो 9 equal parts में डिवाइड करना चाहिए, क्लियर है। अब इसमें देखो अगर अपने यहाँ पे भी इस तरीके से, यहाँ पे इसके 6 पार्ट है, इसमें भी इसके 6 पार्ट है, इसमें भी 6 पार्ट है, क्लियर है। तो अगर अपने देखो इस साइड के जो, जो मिडिल पैग है उसको अगर अपोजिट साइड से अगर अपने ज्वाइन करते हैं, यहां देखें, क्लियर है, तो ये तभी पॉसिबल होगा when the 3 line segments concurrent at a one point, वो तीन एक पॉइंट पे कॉन्करेंट होगी। वो देखो कैसे, अब मेरे को यहां से देखो, यहां से मैं इसके कोई एक पैक लूंगा, वो इस तरीके से लेना है कि यहां से जैसे देखो ये वन इज टू कितने में 5 में डिवाइड कर रहा है, इधर से भी वन इज टू फाइव में डिवाइड करेगा, वन इज टू फाइव में, इधर से इनको अगर इनको आपने ज्वाइन करते हैं so they intersect at a one point, एक पॉइंट पे कॉन्करेंट होंगे। नाउ फ्रॉम दी एनी, मतलब अब आप क्या करोगे, देखो कोई भी एक पैक ले लो, कोई भी एक पैक, अब आप क्या है उसमें देखो मैं एक पैक इसको ले लिया, रिमेनिंग पैक में से आप क्या करोगे, कोई एक पैक ले लिया तो उसको ज्वाइन टू द वर्टेक्स, तो आपके पास में इस तरीके से आपने ज्वाइन कर दिया। तो अब अपने ये पार्ट गिनते हैं तो देखो कितना हुआ आपके पास है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो ये आपके पास में 9 पार्ट्स बन गए यहाँ पे। तो उसके लिए देखो in order to have 9 region, 9 region के लिए आपके पास में क्या होना चाहिए, तो 3 लाइन सेगमेंट है जो they must be concurrent at a one point. तो वो तभी पॉसिबल हो सकता है जब आपके पास में देखो इधर से ये वन इज टू फाइव में कर रहा है, ये भी वन इज टू फाइव में कर रहा है, इधर ही वन इज टू फाइव में, और एक साइड का कोई भी जो वन इज टू वन में आपके पास में है। तो यहां पर आपके पास में देखो इधर कितने रेशियोज बनेंगे आपके पास में, यहाँ पे 4 पॉसिबिलिटीज हो जाएंगी।
क्लियर है? तो हर एक साइड के लिए आपके पास में क्या रहेगा, तो वी हैव द फोर वेज इधर से फोर इधर से रहेंगे आपके पास में four each side we have four ratios. तो आपके पास में चार रेशियो रहेगा। फिर मैं क्या करूंगा, टू इज टू थ्री में करूंगा। फिर इधर, इधर देखो जैसे इधर क्या किया, इधर टू इज टू फोर में करेंगे, फिर आपने थ्री, थ्री इज टू फोर में करेंगे। तो जो इक्वली डिवाइड करते हैं उनको अपने अलग केस में ले लेंगे। तो आपके पास में यहाँ पे क्या आएगा, तो on all the three sides we have the four ways to select the ratios, ठीक है। तो फोर इंटू थ्री एक ही केसेस बनेगा, फोर प्लस इसमें देखो एक वो केस होगा जिसमें क्या आपके पास में when we take the pegs from each side which divide the this side equally in one part, one is to one में, वन इज टू वन में कर रहा है इधर ऐसे, ठीक है। So they will intersect, all will be concurrent at this point. अब कोई एक पैक को आप किसी से देखो किसी से भी ज्वाइन कर देते हैं, जैसे देखो अपने को मैं एक पैक यहां से इस, इस वर्टेक्स से ज्वाइन कर देता हूं, ठीक है। अब अपने पास में यहाँ पे फिर नाइन इक्वल पार्ट्स बनेंगे, तो आपके पास में कितना आएगा ये one two three four five six seven eight, ठीक है, और एक ये नाइन, क्लियर है। तो वन, तो ये आपके पास में थर्टीन हो गया, क्लियर है। तो अब अपने पास में देखो ये थर्टीन वेज से देखो each on each side we have the four ways to select the ratios, clear है। अब फोर्थ जो वर्टेक्स है, जो फोर्थ जो आपके पास में पैग है, that can be selected in how many ways, twelve ways. तो ट्वेल्व वेज से आपके पास में सिलेक्ट कर सकते हो। तो this will give the how much, ये आपके पास में कितना आ रहा है, वन फिफ्टी सिक्स आ रहा है। एक तरीके से तो ये हुआ when the all the when the peg is joined to the opposite vertex in such a way that the three line segment must be concurrent, वो concurrent होनी चाहिए। तो आपके पास में वन फिफ्टी सिक्स वे से आपके पास में ये पॉसिबिलिटी हो गई। अब ये तो एक ये पॉसिबल है, ये केस फर्स्ट हो गया, क्लियर है। अब सेकंड में देखो आपके पास में क्या आएगा, तो सेकंड में ऐसा हो सकता है, देखो अगर मैं ऐसे करता हूं भी दो पैक्स को इस वर्टेक्स से ज्वाइन कर देता हूं, क्लियर है। तो सिमिलरली इधर से दो वर्टेक्स को मैं ज्वाइन कर देता हूं, इस साइड की दो वर्टेक्स ले ली, बी से वर्टेक्स बी से ज्वाइन कर दिया, देखो इधर ही हूं, क्लियर। अब अपने इसमें पार्ट देखो कितने, 3 यहाँ पे, 3 यहाँ पे, 3 यहाँ पे, तो ये 9 पार्ट्स। क्लियर है। तो अपने पास में देखो कोई भी अपने 5 पैक में से दो, दो पैक्स लिए, five C two into five C two, ये सेकंड केस हो गया, केस सेकंड। क्लियर है। तो यहाँ से five C two, five C two, तो ये कितने तरीके से हो सकता है, जब मैंने ये केस में से लिया ये रह गई, फिर इसको और इसको लिया तो आपके पास में ये रह गई, तो this is possible in 3 ways, so into 3, तो ये आपके पास में यहाँ पे 300 आएगा। तो पहले अपने फर्स्ट केस में कितनी पॉसिबिलिटी थी, so in how many ways we can select the packs so that the when the packs are joined to the opposite vertex they give the divide the this triangle in 9 equal part, 9 parts, 9 parts में divide कर रहा है। तो आपके पास में total cases कितने बने, 156 plus 300, so this we have 456. So according to question, sum of the squares of the digits 4 square, 5 square, 6 square, so this we have 36 plus 25 and plus 16, this is 77. So answer to this question we have 77. Okay, next question देखें, the, in the coordinate plane a point is called the lattice point. Next question है coordinate geometry से है। In the coordinate plane a point is called a lattice point if both of its coordinates are integer. अगर इसके दोनों coordinates क्या है, दोनों मतलब point के दोनों coordinates क्या है, मतलब are integers हो। Let A be the point, A point है उसके coordinates आपको दे रखे हैं 1284. Find the number of right angle triangles, right angle triangles निकालने A B C in the coordinate plane where B and C are lattice points. मतलब B और C के आपके पास में क्या होने चाहिए, जो कोऑर्डिनेट्स हैं they must be integers, दोनों इंटीजर होने चाहिए, ठीक है। Having a right angle at vertex A, so whose incentre is at the origin, जिसका इनसेंटर कहाँ पे है, ओरिजिन पे है। तो अपने ऐसे करते हैं by shifting the, by shifting the coordinate axis, coordinate axis अपने ओरिजिन को देखो ए पे ले जाते हैं उठाकर, तो ओरिजिन को जब ए पे उठा के ले गए, इधर देखें तो ये आपके पास में ए क्या हो गया, 0 0 हो गया। अब आपका इसका जो इनसेंटर है that is we have origin old, clear. Now this is B, this is C, clear है? तो ये ओरिजिन के कोऑर्डिनेट आपके पास में क्या हो जाएंगे इसके, तो 84 12 ऐसे हो जाएंगे, क्लियर है? तो या माइनस एटी फोर जो भी है 12 84, इस तरीके से मैंने बता दिया। So now what is the slope of, इसका स्लोप कितना आपके पास में ए ओ, तो slope of A O that we have equal to 7, तो 7 आ रहा है, 84, 84 अपॉन 12। अब now this side is, this is the angle bisector, ये एंगल बाइसेक्टर हो गया आपके पास में। अब अगर अपने पास में इसका देखो, ये this angle is 45 degree, so what is the in radius, in radius कितना आपके पास में यहाँ पे r is equal to we have here, so this will be equal to OA upon what sin 45, ठीक है। तो इसको अपने OA को निकालेंगे तो this will be here 12 square plus 84 square upon root two, तो ये आपके पास में 60 आएगा। इसको अपने सॉल्व करेंगे तो 60 मिलेगा आपको, ठीक है। अच्छा, अब अपने पास में इसका स्लोप अपने लेट कर ले एम ए, तो अपने इस साइड्स के स्लोप देख लेते हैं इनके स्लोप्स क्या हैं। तो अब अगर अपने इसके स्लोप देखें तो एम ए और इसका स्लोप कितना आपके पास में 7 है। So we have tan 45, tan 45 equal to m minus 7 upon 1 plus 7m। तो you will have the slopes of, आपको ए बी और ए सी के स्लोप्स मिलेंगे, ठीक है। तो ए बी और ए सी के स्लोप मिलेंगे तो देखो किस टाइप से फिर आगे, तो ये हो गया आपके पास, तो m minus seven upon one plus seven m, तो प्लस माइनस वन, तो प्लस का ले लेते हैं पहले, m minus seven this is one plus seven m, तो ये कितना बन गया आपके पास में इधर सिक्स एम और इधर माइनस एट, तो m की वैल्यू आपके पास है माइनस फोर अपॉन थ्री। तो इसके स्लोप आपके पास में देखो इस टाइप से है ना, ये b और ये c, इसका स्लोप अपने minus four upon three let कर लेते हैं, और ये आपका ओरिजिन हो गया, मतलब ये, ये वर्टेक्स ए हो गया, ठीक है। अब इसके स्लोप आपके पास है माइनस फोर अपॉन थ्री, इसका स्लोप कितना है थ्री अपॉन फोर। इसके कोऑर्डिनेट मैं इस टाइप से लेट कर लेता हूं, जैसे देखो three T one and minus four T one, और इसके कोऑर्डिनेट अपने लेट कर लिए क्या है, ये आपके पास में किसके बराबर आएगा, so this will be three T two and four T one, इस फॉर्म में आ गया।
ठीक है। अच्छा, अब अपने पास में देखो ये r is equal to we have according to SOT solution of triangle, so this will be AB plus AC minus BC upon 2। ये आपके पास में इसमें कंडीशन होती है। अब इसमें ये आपके पास में यहाँ पे 42, तो ये पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो देखो BC square, here we have AB square plus AC square, ऐसा है। तो अब इसमें पाइथागोरस थ्योरम में BC स्क्वायर किसके इक्वल है आपके पास में यहाँ पे, तो BC स्क्वायर भी है, तो BC यहाँ से निकालेंगे तो BC equal to भी है equal to what, AB plus AC minus two R, ये है। ठीक है, R हमें पता है कितना है, R यहाँ पे 60 है आपका। ठीक है, so A B, A B is equal to we have five T one and this five T two and this two into sixty, तो BC ये आ गया। ठीक है, तो BC की वैल्यू जब आप इसमें डालेंगे तो देखो five T one plus five T two minus two into sixty, और ए बी स्क्वायर भी है, A B this is 25 common, तो T one square plus T two square इस फॉर्म में आ रहा है। ठीक है, तो यहां से 5 तो देखो चला जाएगा, तो T one plus T two, तो यहाँ पे 5 कॉमन निकाला तो चौबीस, ट्वेंटी फोर आ रहा है, तो T one square plus T two square इस फॉर्म में आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे देखो कुछ वैल्यू अपने अज्यूम कर लेते हैं, या तो इसको देखो मैं टी वन को क्या लेट कर लेता हूँ, यहाँ पे टी वन को मैं लेट किया यहाँ पे x प्लस ट्वेल्व और टी टू को मैंने लेट किया y प्लस ट्वेल्व, तो ये यहाँ पे वैल्यू डालेंगे तो आपके पास में किस फॉर्म में आएगा, तो x plus y, x plus y whole square, तो इधर क्या बना है आपके पास में, यहाँ पे देखो इसमें मैंने टी वन को लेट किया x प्लस ट्वेल्व, टी टू को y प्लस ट्वेल्व, यहाँ रखेंगे तो क्या आएगा देखो आपके पास में, तो x square plus y square, तो here we have twenty four x y, twenty four x plus twenty four y ऐसा आएगा, और टू एटी एट इस फॉर्म में आएगा, तो x square plus y square वो कटेगा आपके पास, ठीक है, और एक एक्स वाई आ जाएगा, तो एक्स वाई आएगा तो इसको देखो अपने इस तरीके से अरे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कटेगा, तो यहां से ट्वेंटी फोर एक्स और एक्स वाई, तो टू एक्स वाई आएगा यहां से, तो इधर आपके पास में ये रहेगा। इसको जब अपने इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखो यहां से क्या आ रहा है, ये x square plus y square cancel हो जाएगा, तो इधर क्या आएगा टू एक्स वाई, ठीक है, और ये आपके पास में यहाँ पर Twenty four x plus twenty four y, ठीक है, और टू डबल एट। अब इसको दो से डिवाइड कर देते हैं। दो से डिवाइड करने पे देखो आपको क्या मिलेगा यहाँ से, तो दो से डिवाइड करने पर इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं तो देखो दो से एक्स वाई इस फॉर्म में आ गया, एक्स वाई और twelve x plus twelve y और वन फोर्टी फोर, ये ऐसा हो गया, ठीक है। अब अपने देखो इसमें इसको अगर अपने थोड़ा सा और सेट करें तो ये x y minus twelve x minus twelve y और प्लस वन फोर्टी फोर मैं दोनों तरफ ऐड कर देता हूं, इधर क्या आएगा टू एटी एट, ठीक है। तो अब ये आपके पास में अगर इसको अपने इस तरीके से देखो, इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, एक्स आ रहा है, और इसमें से आपके पास में ट्वेल्व कॉमन आएगा तो वाई माइनस ट्वेल्व, और इधर क्या आएगा एक्स माइनस ट्वेल्व, तो वाई एक्स माइनस ट्वेल्व और वाई माइनस ट्वेल्व इस फॉर्म में आ रहा है, ठीक है, इक्वल टू टू एटी एट। अब यहां से जो x और y की वैल्यू जो आएगी ना, सो दीज आर क्या है आपके पास में, यहां से जो टी वन टी टू क्या है, दे आर इंटीजर्स, इंटीजर्स ही है आपके पास में। तो यहाँ पे देखो ये x और y मस्ट बी इंटीजर, तो T one T two in order to have the T one T two integers, तो x और y भी तो इंटीजर होने चाहिए। तो इंटीजर होने के लिए आपके पास में देखो इसके क्या फैक्टर बनते हैं आपके पास में, देखो इसमें टू रेस्ट पावर फाइव, इसका देखो प्राइम फैक्टराइजेशन देखो तो क्या आएगा two raised power five thirty two and तो टू रेस्ट पावर फाइव या टू रेस्ट पावर सिक्स, तो देखो वैसे तो ट्वेल्व आ गया ना, तो ट्वेल्व या one forty four, one forty four into two this is twelve, तो ट्वेल्व रेस्ट पावर टू यानी ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व क्या आएगा आपके पास में इंटू टू, सो थ्री कॉमन आ जाएगा तो थ्री स्क्वायर नाइन आ रहा है क्या, तो नाइन नाइन क्लियर है। So this is two raised power five into three square. तो फाइनली देखो आपके पास में ये आपको क्या करना है, यहाँ पे x माइनस ट्वेल्व और y माइनस ट्वेल्व में टू रेस्ट पावर फाइव यानी फाइव आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स को डिवाइड करना है, और इसमें थ्री रेस्ट पावर टू, इसका मतलब क्या है आपके पास में दो आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स हैं। तो ये थोड़ा सा पी एंड सी का कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे x minus twelve and y minus twelve equal to we have two raised power five into थ्री रेज पावर टू। अब यहाँ से क्या करना है अपने को, देखो ये फाइव आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स को इन दो में डिवाइड करना है, so that each of them get at least, so that each of them get none और वन और मोर देन वन। अपने को पाँच आइडेंटिकल ऑब्जेक्ट्स को इन दो में डिवाइड करना है, किसी को एक मिले या नहीं मिले। तो वो कितने तरीके होंगे, देखो five plus two minus one C, तो दो में डिवाइड करना है टू माइनस वन इंटू यहाँ पे क्या आएगा आपके पास में टू प्लस, तो दो में डिवाइड करना है two plus two C minus one, यहाँ पे टू माइनस वन, तो ये आपके पास में बन गया इधर six C one into here भी है, तो इधर आपके पास में आएगा ये so three C one, three C one, तो टोटल आपके पास में एटीन आपके पास में यहाँ पे ट्रायंगल पॉसिबल है। So answer to this question भी है द एटीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है इसमें A trapezium in the plane is a quadrilateral in which a pair of the opposite sides are parallel. A trapezium is said to be non-degenerate. Non-degenerate if it has positive area. Find the number of mutually non-congruent. Non-congruent मतलब कोई भी आपके पास में वो ट्रेपीजियम है एक जैसे नहीं है, ठीक है, सब अलग-अलग है। So non-degenerate trapezium, non-degenerate whose area is क्या है, ए पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है, या पॉजिटिव एरिया है तो नेगेटिव नहीं है। So whose sides are four distinct integers from this set, so whose sides are taken from these we have the six digits. तो आपके पास में देखो दो पॉसिबिलिटी, दो तरीके से ट्रेपीजियम बन सकता है। तो you know the trapezium the two parallel opposite sides, मतलब two opposite sides are parallel and there are the two non parallel sides. तो देखो अब इसमें इस तरीके का एक ट्रेपीजियम तो इस तरीके का हो सकता है आपके पास में, एक तो ये ले लिया, ठीक है, इस तरीके का ये एक ट्रेपीजियम हो गया। यहाँ पे ए बी सी डी, अब ये साइड ए और इधर बी सी और इधर डी, ठीक है। यहाँ पर आपके पास में देखो डी क्या है, D is greater than B and A is greater than C, okay. तो यहाँ से अब अगर अपने देखें इसको थोड़ा सा ध्यान से, अगर मैं इस साइड को एक्स सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, तो इधर सी से पर परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं किस पे, प्रोड्यूस ए बी पे ये। तो अगर इसकी बात करें अपने, देखो ये, ये आपके पास में किसके इक्वल आएगा, अब मैं इसकी बात करूँगा तो ये आप, सो दिस इज हाइट, ये आपके पास में हाइट, ये पॉइंट एम ले लिया, ये पॉइंट एन ले लिया, तो यहाँ पे देखो तो D M is equal to be है अंडर रूट में क्या है, मतलब D M is equal to will be equal to what, D square minus x square. तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो सिमिलरली ये यहाँ पे सी एन, तो इनका स्क्वायर क्या है वो दोनों इक्वल रहेगा। तो यहाँ से क्या आ रहा है आपके पास में देखो, ये वाली आपके पास में साइड कितनी हो गई, ये सी है, दिस इज ए, तो ये ए माइनस एक्स हो गया, तो ये आपके पास में क्या हुआ, c minus a plus x इस फॉर्म में आ गया। तो ये और ये दोनों आपस में क्या, D M is equal to be है, D M is equal to C N, इस तरीके से रहेगा। तो D M equal to be है, तो स्क्वेयरिंग कर दें बोथ साइड्स, सो वी हैव, तो D M is equal to किसके बराबर है आपके पास में यहाँ पे, so this is D square minus x square equal to, तो this we have equal to what, ये बी है आपके पास में, इधर क्या रहेगा ये, तो B square minus C minus A plus x whole square इस फॉर्म में आ गया, ठीक है। अब इसको अपने थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। देखो बी स्क्वायर, तो इधर इसको क्या लिखा, x minus a minus c whole square इस फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। तो D square minus x square, तो इसको आगे सिंप्लीफाई किया, फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो D square minus x square, so B square minus, इसको होल स्क्वायर को खोलेंगे तो देखो एक्स स्क्वायर, तो इधर minus a minus c whole square and plus two x a minus c इस फॉर्म में आ रहा है, ठीक है। तो कुछ कैंसिल हो रहा है यहाँ से, देखो एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो अब आपके पास में x की वैल्यू देखो क्या आ रही है इसमें यहाँ पे, तो D square a square a minus c whole square and D square minus b square, okay, upon में two a minus c, this is x. तो अगर अपने एक सेकंड ट्रेपीजियम अगर अपने सोचे, सेकंड ट्रेपीजियम इस टाइप का हो सकता है, क्लियर है। तो इधर आपके पास में ए है, दिस इज सी, तो इसमें ए बी साथ में पैरेलल है किसके, A B is parallel to what, C D, इस फॉर्म में रहेगा। तो फिर वही है, इसमें भी देखो आपके पास में ये वाली साइड क्या है, this be taken as the smaller than the this D. तो अब अपने पास में ये एक्स सेलेक्ट कर लेते हूँ, ठीक है। तो अब अपने पास में यहाँ पर तो ये हो गया कितना आपके पास में, ये सी हो गया, तो what is this, this is a minus c plus x, c plus x, तो ये उसी फॉर्म में फिर आएगा, तो ये D square minus x square equal to what, तो इसकी बात करें बी स्क्वायर माइनस, तो उसी तरीके से a minus c minus x whole square, इसको फिर वही फॉर्म बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ से फिर ए माइनस सी, तो इसको माइनस का बाहर ले लेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, x माइनस क्या हो जाएगा, a minus c whole square. तो यहाँ से x आपके पास में ये क्वांटिटी आ गई, क्लियर है। तो x को देखो, अब ये x कहाँ से कहाँ तक वेरी करता है, x varies from what, 0 to 2, x is lying between 0 and d, ठीक है, क्योंकि x आपका d तो हो नहीं सकता, तो d अगर इक्वल टू तो, तो ट्रेपीजियम ये आपका इसका एग्जिस्टेंस ही खत्म हो जाएगा। सो, यहाँ से x की वैल्यू देखो कहाँ से कहाँ तक वेरी है, a minus c whole square plus d square minus b square. तो इसको देखो आगे, x is equal to we have a minus c whole square plus d minus d square minus b square upon 2a minus c. So this lies in between what, 0 and d, ठीक है। तो अब इसको देखो a minus c whole square plus d square minus b square upon 2a minus c, this varies from 0 to d। तो इसको अपने सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अब देखो a minus c whole square and d square minus b square is less than 2 d a minus c, इस तरीके से आएगा, ठीक है। अब इसको और आगे सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो देखो क्या आएगा, इसको ओपन करेंगे तो किस फॉर्म में रहेगा ये, तो, तो a minus c is the positive है, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा साइन पे। तो इसको सिंप्लीफाई किया तो a square minus two a c, तो इसको ऐसे ही रखो, ये ऐसे ही रखा, a minus c whole square and d square, तो minus two a a d and plus two d c, इस तरीके से आ रहा है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं अपने, तो देखो इसको a माइनस सी इस फॉर्म में रख लेते हैं, a minus c whole square and minus two d a minus c and plus d square minus b square greater than zero, ठीक है। So this is less than zero, less than zero, ठीक है। तो अब इसमें इसको छोड़ो, तो ये आपके पास में किस फॉर्म में आ गया, देखो a minus c minus d whole square minus b square, so this is less than zero, ये रहेगा। अब इसके फैक्टर करेंगे तो देखो क्या आ रहा है, a minus c minus d plus b and a minus c minus d minus b less than zero, clear है। अब देखो ये तो आपके पास में पॉजिटिव है, so here we have the minus d, minus d can never be exceed the what, ए से ज्यादा तो नहीं हो सकता। अब आपके पास में ये बी क्या है, इसमें ऐड हुआ हुआ है, ठीक है। तो मैंने पहले बताया हुआ है, देखो A is greater than what C, ठीक है, and D is greater than what, D is greater than what B, इस फॉर्म में। क्लियर। अब इसमें देखो अगर अपने इसको माइनस करते हैं इसमें, तो A minus D is greater than what C minus B, इसको आप इधर लेकर आएंगे तो A minus D minus C plus B is greater than zero, यही रहेगा। तो ये आपके पास में क्वांटिटी पॉजिटिव है, तो A minus C minus D plus B is greater than zero. Okay, तो यहां से अब आपके पास में देखो तो क्या क्या कंडीशंस आती हैं। ए माइनस डी, तो यहां से A plus B is greater than what C plus D, तो ए, तो ये आपके पास में बड़ा आ गया। क्लियर है। And, and we have A is greater than C and D is greater than B. अब अपने को इस तरीके के सॉल्यूशन सेट बनाने हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, ठीक है। ए, ए और बी का सम क्या है आपके पास में, किससे बड़ा रहना चाहिए, सी और डी से बड़ा रहना चाहिए। तो ये आपके पास में देखो पहला केस तो ये बनेगा, जैसे टेन, तो इधर मैं क्या कहता हूं ten eight seven nine, so A B C D है ना, तो ये आपके पास में सॉल्यूशन हो गए। So A must be greater than what B, but there sum क्या होना चाहिए, मस्ट बी ग्रेटर देन। तो लास्ट में जो आपके पास में इस टाइप से बहुत सारे केसेस बनेंगे आपके पास में, तो लास्ट में जो आपके पास में बनेगा वो आएगा एट सेवन फाइव नाइन। क्लियर है। तो देखो मैं क्या कह रहा हूं, एट सेवन फाइव नाइन। तो ये टोटल अगर अपने इन केसेस को अगर अपने बनाते जाएंगे तो you will have the thirty one cases. So thirty one trapezium आएंगे, तो जिनके आपके पास में who has the all the sides taken from, जो जो उसकी सभी साइड्स होंगी उन चारों डिस्टिंक्ट डिजिट्स होंगे उसमें से जो आपके पास में सेट दे रखा है। तो आपके पास में थर्टी वन ऐसे आप केसेस बनाते जाएंगे, ऐसे जैसे सेकंड आपके पास में बन जाएगा, यहाँ पे टेन एट सिक्स नाइन इस टाइप से बनाते जाएंगे। तो आपके पास में कितने पॉसिबिलिटीज है यहाँ पे, थर्टी वन पॉसिबिलिटीज है। ओके, तो आंसर टू दिस क्वेश्चन भी है थर्टी वन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, find the least positive integer n such that the there are the at least one thousand unordered pairs of the diagonals. Unordered pairs of the diagonals मतलब तो इसमें पॉलीगन जो होगा उसमें अनऑर्डर्ड पेयर्स ऑफ डायगोनल, जैसे ए वन ए टू, अगर सपोज करो कोई डायगोनल से ए वन ए फोर है तो ए फोर ए वन नहीं लेना, फिर आपको एक ही लेना है, ए वन ए फोर। तो in a regular polygon with a vertices that intersect at a right angle in the interior of the polygons, जो अब आपको ऐसे कम से कम मतलब the least positive integers n, तो n क्या है, लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर्स बताना है आपको, so that the there are the at least 1000 unordered pairs of the diagonals in a regular polygons with the n vertices, with n vertices which intersect at a right angle inside the regular, in the inside the या interior of the polygons। वो सारे के सारे डायगोनल्स क्या होने चाहिए, they must intersect at a 90 degree और वो अंदर की तरफ होना चाहिए। अब देखो इसमें अगर मैं सपोज करो पहले क्या है, अब अपने क्या है स्क्वायर लेते हैं, ठीक है, तो अनऑर्डर्ड का मतलब ये हो गया जैसे आपके पास में यहाँ पे A one A two A three A four, clear है। तो अब आपके पास में यहाँ पे देखो ए वन दो केसेस बनेंगे, A one they intersect at what angle 90 degree, so how many diagonals are there, so A one A two और A one A three and A two A four. अब इसमें ये अनऑर्डर्ड ए थ्री ए वन नहीं लेना, ठीक है, A four, A four A two नहीं लेना। तो अब इसमें देखो, और ऐसे ही फिर आपके पास में देखो 5 का नहीं लेंगे, मतलब पेंटागन नहीं ले सकते। पेंटागन में इसमें क्या नंबर ऑफ साइड्स क्या आएंगे, मतलब नंबर ऑफ वर्टिसेस या तो क्या होंगे 4 होंगे या 6 होंगे या 8 होंगे, तो इस तरीके के बनेंगे आपके पास में। अगर आप इसमें देखो पेंटागन लेते हैं, पेंटागन में आपके पास में पॉसिबल ही नहीं आएंगे, तो पेंटागन में इस टाइप से हो गया, ठीक है। इसमें देखो कोई भी दो डायगोनल्स ऐसे लेंगे तो they will never intersect each other at an angle 90 degree inside the pentagon. तो ऑड नंबर वर्सेस वाला रेगुलर पॉलीगन पॉसिबल नहीं है यहाँ पे, क्लियर है। तो ये एंगल आपके पास में 90 नहीं बनेगा। ऐसे ही इसमें फिर देखो ये इस टाइप से ये एंगल 90 नहीं बनेगा। तो अपने को ये देखना है कि भाई जिसमें डायगोनल्स क्या है इंटरसेक्ट करें in the interior of the polygons at an angle 90 degree. तो वो तो कब पॉसिबल है जब आपके पास में नंबर ऑफ वर्टिसेस क्या हो, या तो 4 हो, 6 हो, 8 हो। तो यहाँ पे दो टाइप्स के रेगुलर पॉलीगन पॉसिबल्स है, पॉसिबल्स है when n is equal to 4k, ठीक है, और n is equal to 4k plus 2। तो 6 को देखो अपने किस फॉर्म में लिख सकते हैं, 4k प्लस 2 के फॉर्म में। तो अपने अलग-अलग केसेस इसमें डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो तो इसमें केस फर्स्ट क्या बनता है आपके पास में, केस फर्स्ट, n is equal to 4k, तो इस केस में number of unordered pairs of the diagonals क्या बनेंगे आपके पास में, 1 plus 3 plus 5 two k minus 1, तो टू के माइनस टू, लास्ट में ये कम होता जाएगा, जैसे देखो लास्ट में आपके पास में 3 plus 1 into k, this must be greater than what, 1000। तो अगर अपने यहाँ पे इंटू में के और आएगा, ठीक है, तो ये अगर अपने इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो this is k square, what is this, this is k minus 1 whole square into k greater than equal to 1000, ठीक है। अब इसमें देखो आपके पास में k, k square, here k minus 1 whole square, so greater than equal to 1000। अब यहाँ पे देखो अगर हमने k की वैल्यू देखो क्या है, यहाँ पे 9 रखते हैं, 9, सो 9 पे यहाँ पे आपके पास में क्या आ जाएगा, 81 आ जाएगा, यहाँ पे 64 आ जाएगा, और फिर इसको 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, that will give the greater than what equal to 1000। तो यहाँ पे k की वैल्यू आपके पास में क्या आएगा, k अगर मैं 8 लेट करता हूँ तो 8 पे यहाँ पे 64, तो यहाँ पे 49, तो उसको वो क्या है, that will never be exceed the, वो क्या आपके पास में k is equal to 8 के लिए आपके पास में वो 1000 से ज्यादा नहीं होगा, तो आपके पास में k इज क्या आ गया, ग्रेटर देन इक्वल टू 9। तो इसमें आपके पास में 2k is greater than equal to what, so we have here 4k, sorry इसको 4k, तो 36, so n is greater than equal to 36, ये केस रहेगा, ठीक है। अब सेकंड केस में आपके पास में क्या हो सकता है, देखो सेकंड केस में केस सेकंड में क्या होगा, केस सेकंड में, ठीक है, उसमें n is equal to 4k plus 2, तो उसमें नंबर ऑफ अनऑर्डर्ड पेयर्स क्या होंगे फिर आपके पास में 1 plus 3 plus 5 plus this will be 2k minus 1 into 2 into 2k plus 1, this must be greater than equal to 1000। Clear है? इसको देखो k square and this is 2 and 2k plus 1 greater than equal to 1000. So this is k square 2k plus 1 is greater than equal to 500. इस तरीके से आएगा। अब इसमें k की वैल्यू अगर अपने देखें यहाँ पे, तो k अगर 7 रखते हैं तो यहाँ पे देखो 7, तो k is greater than equal to, we have here k greater than equal to 7, तो 7 रखा तो यहाँ पे 49 हो गया, 49 इधर आपके पास में 14 15, तो 15, so this will be greater than, तो अगर अपने सपोज करो 6 रखते हैं तो 6 पे देखो ये आपके पास में 6, यहाँ पे 36 एंड 6 इज 12 13, तो ये आपके पास में this is not greater than equal to 500, तो ये आपके पास में 360 एंड 100, तो ये ग्रेटर देन इक्वल टू 500 नहीं होगा, ठीक है। तो आपके पास में k greater than equal to 7, so 4k is greater than equal to 28 and 4k plus 2 is greater than equal to 30. So we have here n is greater than equal to 30. So what is the least, least positive integer n, so that the there are at least 1000 unordered, मतलब unordered pairs. तो आपको क्या है वहां पे 1000 क्या है असंयुक्त युग्म चाहिए, तो वो क्या आएगा फिर आपके पास में n की वैल्यू कितनी रहेगी यहाँ पे, the least value of n is equal to 30। Okay, तो ये 5 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन था ओलंपियाड का। Thank you.
हाँ बच्चों नमस्कार। तो IOQM 2023 मैथ्स के पेपर में अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 को देखते हैं। एक लंबी चौड़ी सी कहानी सुनाई है उन्होंने, पढ़ लेते हैं इस पहले कहानी को। In the land of binary the unit of currency is called ban. ठीक है साहब, किसी बाइनरी लैंड पर, ठीक है ना, करेंसी का नाम क्या है, unit of currency is called ban. जैसे अपने 1 रुपया 2 रुपया, ऐसे इनके हैं, इनके शहर में, इनकी कंट्री में, ठीक है ना, क्या है नाम, बैन है। And the currency notes are available in denominations of 1, 2, 2 का स्क्वायर, 2 का क्यूब एंड सो ऑन। मतलब जो नोट चलते हैं वो क्या चलते हैं भाई, ये चलता है 1 का नोट, ये चलता है फिर कितना 2 का नोट, ये चलता है फिर 4 का नोट, ये चलता है आपका 8 का नोट, ये चलता है 16 का नोट, ये हो गया आपका कितना 32, ये आपका 32, ये आपका 64 एंड सो ऑन। इससे ऊपर के नोट नहीं लेंगे, वो आगे आप बात करते हैं आगे। The rules of the government of binary stipulate that one cannot use more than two notes of any one denomination in any transaction. ठीक है ना, अब गवर्नमेंट के रूल्स क्या है भाई, किसी भी ट्रांजैक्शन में किसी भी नोट का, किसी भी करेंसी बैलेंस जो भी है आपका, ठीक है ना, 2 से ज्यादा यूज नहीं करने। मतलब अगर आपने एक ट्रांजैक्शन में 2 के 2 नोट यूज कर लिए हैं तो आप 2 के 3 नोट यूज नहीं करेंगे, 2 के 4 नोट यूज नहीं करेंगे, 16 2 से ज्यादा बार यूज नहीं करेंगे एंड सो ऑन। इन्होंने एग्जाम्पल से कहानी भी सुनाई है, one can give a change for 2 bens in 2 ways. ठीक है ना, कोई भी बंदा 2 रुपए के चेंज जो है 2 तरीके से दे सकता है। एक, एक तरीका कैसे भाई, एक का नोट एक का नोट, अर्थात इनकी भाषा में बात करें तो 2 की पावर 0, 2 की पावर 0, ठीक है साहब, 2 तरीके। या फिर एक काम कर सकता है वो केवल 2 की पावर 1, मतलब एक 2 का नोट दे दे और मामला खत्म करे। बात क्लियर। ऐसे ही उन्होंने 5 का भी बोला है, उन्होंने बोला है for 5 ban one can give one, one ban and no, one ban note and 1 4, ठीक है ना, मतलब 5 रुपए को कोई कैसे चिल्लड़ बना के दे सकता है, चेंज बना के दे सकता है, ठीक है ना, एक का नोट और ये 2 का स्क्वायर मतलब 4, तो हो गया आपका 1 प्लस 4 5 रुपए। एक और तरीका है उसको देने का, <clears throat> क्या बोल रहा है वो, 1 4 बैन और 1, हाँ 1 One ben note and two two. और भी क्या तरीका है, ये बोल रहा है भाई ऐसे कर लो, टू की पावर जीरो ले लो, टू की पावर वन ले लो, टू की पावर टू ले लो, मतलब एक दो का नोट, एक दो का नोट, मतलब दो दो के नोट और एक एक का नोट हो जाएगा पांच। अब वो ऐसा नहीं कर सकता है कि वो पांच रुपए को ऐसे दे दे, क्या भाई वो एक एक के पांच नोट दे दे, नहीं चलेगा ऐसा, ठीक है ना, क्योंकि किसी भी करेंसी का दो से ज्यादा बार यूज नहीं करना है, ठीक है साहब। आगे वो बोल रहा है find the number of ways in which one can give change for hundred bens, ठीक है ना। अब सौ बेंस देने के लिए टोटल नंबर ऑफ कितने तरीके होंगे, जैसे पांच रुपए देने के कितने तरीके हैं, दो तरीके हैं आपके पास, ठीक है साहब। ऐसे ही वो पूछ रहा है सौ रुपए के चेंज देने के under government restrictions and rules एक बंदा कितने तरीके से सौ के चेंज दे सकता है, ठीक है साहब। तो बहुत सारे तरीके होंगे आपके, बस आपको काउंटिंग प्रॉपर करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर अपन बात करें तो भाई बंदे ने दे दिया एक तो टू की पावर सिक्स, यानी कितना हो गया खुले में सिक्सटी फोर हो गया। उसके बाद एक कर दिया कितना टू की पावर फाइव, ये कितना हो गया सिक्सटी फोर प्लस टू की पावर फाइव, ये हो गया थर्टी टू, नाइन्टी सिक्स। अब वो बचे हुए चार रुपए को कैसे दे सकता है, ठीक है ना, दो के दो नोट दे दे, हो गया काम खत्म, दो दो के दो नोट दे दे। या फिर वो क्या कर सकता है, वो ये भी कर सकता है दो की पावर छह, दो की पावर पांच, और क्या करे वो, वो एक दो का नोट दे दे और एक के दो नोट दे दे। तो इस तरह से हमें पूरी काउंटिंग करना है। तो बहुत ज्यादा तरीके नहीं होंगे, अगर बच्चा पेशेंस के साथ पूरी काउंटिंग शुरू करे तो it can comes out to be total twenty nine ways. ये देखें आप जरा, ये देखें, ये आपका टू की पावर सिक्स, टू की पावर फाइव, टू की पावर टू, हर केस में टोटल अमाउंट कितना बनाना है अपने को हंड्रेड। कीपिंग इन माइंड किसी भी बेन का यूज हमें एक दो से ज्यादा बार नहीं करना है, ठीक है। तो टोटल अपन काउंट कर लेते हैं कितने हो रहा है, ये टोटल आपके नाइनटीन बनेंगे, है ना। काउंट करते हैं भाई, ये हो गया आपका एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। देन इधर काउंट करें अपन ने दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, मतलब दो मिसिंग है हमारे, है ना, मतलब मेरे से गड़बड़ हो गई है। तो गड़बड़ कहाँ हुई है अपन देख लेते हैं। आ, यस, एक गड़बड़ तो यहाँ हो गई है हमसे, है ना। कैसी एक गड़बड़ यहाँ कर दी अपन ने, एक यहाँ पर एक और आ सकता था। ये देखो, ये आपका दो की पावर छह, एक दो की पावर पांच ले लेते हैं, एक ले लेते हैं दो की पावर चार और एक ले लेते हैं दो की पावर दो, मतलब दो दो के दो नोट। एक तो ये काउंटिंग मिस हो गई हमसे, है ना।
बड़े स्ट्रैटेजी की गली है, दो की पावर छह, दो की पावर ये। अब बचे हुए चार रुपए के बाइफर्गेशन कर लो, फिर क्या कर लो आप, ये बना लिए सोलह सोलह रुपए, बत्तीस थे पहले, तो पहले अपन जितने भी कर सकते थे चार रुपए के बाइफर्गेशन कर दिए। फिर क्या करा अपन ने, एक दो इधर निकाला तो कितना हो गया ये sixty four plus thirty two plus sixteen plus sixteen, और उसके बाद है ना, चलिए उसके बाद एक बाइफर्गेशन ये ठीक है one zero zero three two two two. उसके बाद कहाँ गड़बड़ हुई है हमसे, हमसे गड़बड़ हुई है, ये भी ठीक है, छह तक के तो पूरे ओके हैं, है ना। उसके बाद पाँच पाँच ओके, एक यहाँ मिसिंग है हमसे, है ना, क्या मिसिंग है, यहाँ मिसिंग है, देखो दो की पावर पाँच बत्तीस, फिर दो की पावर पाँच बत्तीस, ये दो की पावर चार सोलह, ये दो की पावर चार सोलह, और दो का एक नोट ले लें और दो का एक नोट ले लें, सही है। अब मेरे हिसाब से होपफुली पूरे कंप्लीट होगा 19 वेज, तो total the number of ways are 19, 19 ways are there, perfect, बाकी सब कंप्लीट है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सेवंथ। तो ट्वेंटी सेवंथ क्वेश्चन बोलता है quadruple, quadruple A B C D of distinct integers is said to be balanced if a plus c equal to b plus d, ठीक है ना। तो ये बोल रहे हैं इस क्वाड्रपल को बैलेंस्ड क्वाड्रपल कब बोला जाएगा, जब a plus c है ना, a plus c equal to b plus d, ठीक है साहब। और S क्या है, set of any quadruples A B C D, set है तो एक करली ब्रैकेट कर देते ना। चलिए तो S is the, uh, S be any set of quadruples A B C D, ठीक है साहब। मतलब इसमें वो सारे के सारे A B C D numbers हैं सेट में S में, और जहां पर ए बी सी डी के बारे में क्या बोला है, ये सब छोटे बड़े बढ़ते हुए क्रम में है, एक या एक से बड़े लेकिन 20 या 20 से छोटे। वेयर कार्डिनलिटी मतलब number of elements in S is 4411। तो अगले ने अपने हिसाब से उनकी जो कार्डिनलिटी दी है वो कितनी है आपकी, डबल फोर डबल वन। अब ये बोल रहा है find the number of balanced quadruples in S, ठीक है ना। तो बात को यूं समझिए, इस क्वेश्चन को समझना ही बड़ा काम है, बाकी करना बहुत छोटा काम है। अगले ने बोला है कि इसमें जितने भी क्वाड्रपल्स हैं, इसने कार्डिनलिटी, कार्डिनलिटी नंबर दिया हुआ है, इसके टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, डबल फोर डबल वन। और अगर अपन देखें तो टोटल कितने आएंगे भाई, विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन बात करें अपन तो ट्वेंटी सी फोर, ठीक है ना। तो ट्वेंटी सी फोर का वैल्यू कितना होगा भैया, ट्वेंटी सी फोर का वैल्यू आएगा होपफुली फोर एट फोर फाइव, है ना, four eight four five, four एट फोर फाइव। बात क्लियर? ठीक है साहब, ये ट्वेंटी सी फोर का वैल्यू आ गया है ना भाई, एनसीआर से वैल्यू निकालना सबको आता होगा। तो अब बात इतनी सी है, हम ये मान के चल रहे हैं, हमें पता करना है कि बैलेंस, भाई बहुत सीधी सी बात है, हम ये डिफरेंस देखने चल रहे हैं तो ये तो अच्छा खासा डिफरेंस है, टोटल विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन इतने आ रहे हैं, तो मतलब वो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं तो मिस कर गया है, तो वो हमें वही लीस्ट नंबर ऑफ क्वाड्रपल्स निकालने हैं जिसके लिए क्या हो, a plus C is equal to B plus D हो। तो देखें जरा, सिंपल सा काम है, हमें b plus D equal to A plus C कहां से शुरू करेंगे अपन भाई, मिनिमम कितना हो सकता है ये पांच, और मैक्सिमम कितना हो सकता है ट्वेंटी थर्टी सेवन, है ना। तो सिंपल सा जॉब है, काउंटिंग बड़ी स्मूथ सी कर सकते हैं अपन। कहानी में ट्विस्ट कहाँ आएगा वो देखिएगा, केवल एक जगह, b plus D is equal to A plus C अगर आपका पांच होता है तो ये कैसे होगा भाई साहब, ये हो जाएगा आपके दो तरीके से, केवल फोर वन और थ्री टू, नो अदर चॉइस, ठीक है ना। तो इसको करने के तरीके कितने हुए, टू सी टू, ठीक है ना। ऐसे ही b plus D equal to A plus C कितना आएगा, सिक्स। पैटर्न को पकड़िएगा, दो तीन के बाद पैटर्न आ जाते हैं। ऐसे सारे क्वेश्चंस में इस बार जो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आए उन सब में तीन से चार स्टेप्स के बाद पैटर्न फॉलो हुए हैं, ठीक है साहब। तो आराम से पेशेंसली कीजिए। तो ये आपका एक पांच और ये दो चार, ये भी दो छह, दो two C two, then seven one six two five three four, तो ये कितने आया आपका three C two. Same with eight, इसका भी कितना आया थ्री सी टू। अब यहीं से पैटर्न को पकड़िएगा, नाइन, नाइन के कितने बनेंगे आपके four C two, point to be noted. Ten के भी कितने आएंगे आपके फोर सी टू। अब असली कहानी का ट्विस्ट आएगा ट्वेंटी वन पर, ट्वेंटी वन पर, ट्वेंटी वन पर ट्वेंटी वन देन इलेवन टेन तक। इसमें वापस जो है आगे ट्वेंटी टू एंड सो ऑन, क्योंकि हमारी रेस्ट्रिक्शन कितनी है, हमारी रेस्ट्रिक्शन जो है बच्चे मैक्स टू मैक्स हम कितना ले सकते हैं, ट्वेंटी तक ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ट्वेंटी तक ले सकते हैं, ठीक है ना। तो अब जरा ध्यान से देखिएगा, हम <clears throat> ट्वेंटी टू को ट्वेंटी वन और वन नहीं ले सकते हैं, बात समझ में आ रहा है। तो वापस प्रोसेस आपकी रिवर्स ऑर्डर में चालू हो जाएगी, ठीक है ना। ट्वेंटी टू का कितना आया नाइन सी टू, ट्वेंटी देखिए nineteen one, then eighteen two and so on. ऐसे ही, ऐसे ही अगर अपन चले ट्वेंटी नाइनटीन और ये कितना कर लीजिए थ्री, यहां से शुरू हो जाएगा ना, और ये कितना हो जाएगा, आ, कहां तक जाएगा ये आपका, ये हो जाएगा आपका कितना, आ, नौ और तीन बारह, तो थर्टीन नाइन तक एंड सो ऑन। ऐसे ही जाएंगे आप तो इसके भी कितने आएंगे नाइन सी टू। तो रिवर्स पैटर्न चालू हो जाएगा और टिल ये आपका थर्टी सिक्स वाले का ये कितना बनेगा आपका सिक्सटीन ट्वेंटी सेवनटीन नाइनटीन, तो इसके वापस कितने आएंगे ये, तो nine C two nine C two then eight C two eight C two and so on.
तो ट्विस्ट कहां पर आया, 21 पर। 21 के बाद वापस जो है पैटर्न रिवर्स फॉलो हो गया, ठीक है ना। तो ये टोटल बैलेंस्ड कार्डिनल कितने बन रहे हैं आपके, बैलेंस्ड कार्डिनल बन रहे हैं आपके 4 टाइम्स ऑफ दिस सबका टोटल कर लिया, और ये एक बार आपका तो प्लस का टेन सी टू, तो इसका वैल्यू आएगा कितना आपका 525। तो पॉइंट टू बी नोटेड, वो आपका कितना था ट्वेंटी सी फोर, और ये डिफरेंस कितना आ रहा था टोटल में से जो अब अपन ने निकाला, उनके गिवन कार्डिनल में से अपन ने इसको माइनस करा, तो ये कितना हुआ, ये हुआ आपका कितना 434। तो हम ये मान के चल रहे हैं उसने जितने भी मिस करे हैं कार्डिनल नंबर वो सारे के सारे बैलेंस्ड ही, या यूं समझो अपनी दुनिया का, अपनी जिंदगी का सबसे बुरा वाला दिन, मतलब उसने लीस्ट चाहिए हमको, तो हम ये मान के चल रहे हैं सारे के सारे उसने कार्डिनल नंबर ही मिस कर दिए होंगे। तो बैलेंस्ड के लिए लीस्ट बैलेंस कितना हो गया 525 और माइनस का कितना 434, तो it comes out to be 1, और ये कितना आपका 42 ये, तो ये हो गया आपका कितना 91, ठीक है साहब। तो it comes out to be how much 91, clear है। और इन्होंने क्वेश्चन में पूछा भी शायद यही है, क्लियर। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28। इसका एग्जाम हॉल में इंस्टेंटली कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है, लैंग्वेज भी कॉम्प्लिकेटेड है और इसका एक्सप्लेनेशन भी थोड़ा सा बिट कॉम्प्लिकेटेड रहेगा। बहुत सारे तरीके हैं, उनमें से एक देखिएगा जरा। ये बोल रहा है on each side of an equilateral triangle with side length n units where n is an integer, n greater than equal to 1 but less than equal to 100, ठीक है साहब। Consider n minus 1 points that divide side into n equal segments, ठीक है साहब। Through these points draw line parallel। जैसे मान लीजिए अपन ने एक ये ट्रायंगल लिया, अगला क्या चाह रहा है वो सुन लें, ये अपना 1 2, ये भी आपका 1 2, ये आपका 1 2, ये देखें आप जरा, ये और ये, ये आपने ज्वाइन करे, ठीक है ना। उसके बाद पैरेलल लाइंस, ये इसको और ये इसको, और सेम ईयर ये इधर और ये इधर। इस तरह का इक्विलेटरल ट्रायंगल का क्या बोल रहा है ये, draw lines parallel to the sides of the triangle obtaining a net of equilateral triangle of side length 1 unit, ठीक है साहब। ये 1 1 यूनिट के अपन ने खूब सारे इक्विलेटरल ट्रायंगल का एक नेट तैयार कर लिया। On each of these vertices of these small triangles place a coin head up, मतलब ये जितने भी स्मॉल ट्रायंगल्स हैं, ये, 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 इन सब पर अपन ने कॉइन रख दिया और सब पर जो कॉइन का फेस है डेट, uh, अपवर्ड फेस है इसका कितना है, एच है। Two coins are said to be adjacent if the distance between them is 1 unit. Adjacent कब बोलते हैं, जबकि इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना हो। ये दोनों कॉइन आपके कैसे कहलाएंगे, एडजेसेंट कॉइन। ये वाला कॉइन भी कैसा कहलाएगा, एडजेसेंट कॉइन। ये वाले जितने भी डिस्टेंसेस, एक एक यूनिट के डिस्टेंस पर जितने भी कॉइन्स हैं उन सबको क्या बोलेंगे, एडजेसेंट कॉइन्स, ठीक है साहब।
अब आगे क्या बोल रहा है, the distance between them is 1। A move consist of flipping over any three mutually adjacent coins, है ना। ए मूव कंसिस्ट ऑफ, एक मूव में क्या हो रहा है, कोई से भी तीन म्यूचुअली एडजेसेंट कॉइन्स क्या हो रहा है, फ्लिप हो रहा है, एक साथ तीन हो रहा है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए मैंने हेड से कन्वर्ट करा तो टेल हुआ, तो टेल साइमल्टेनियसली कितनों पर होएगा, तीन पर हो जाएगा। मतलब इसकी तीन, जैसे ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड, तीनों साइड्स पर क्या होगा, हेड से टेल हो जाएगा। मतलब मैं तीन हेड का मूवमेंट लेता हूं तो उसके करस्पॉन्डिंग तीन टेल कन्वर्ट हो जाएँगे। ओके, इनिशियली सारे के सारे कैसे हैं, टेल्स आपके जीरो हैं और हमारे लिए कितने हैं, हेड्स पूरे के पूरे अप हैं। अब जरा देखें, find the value of n for which it is possible to turn all coins tail up after a finite number of moves. तो यूँ समझिए, हम मान लेते हैं टोटल नंबर ऑफ वर्टाइसेस कितने होंगे, total, total number of vertices, total number of vertices तो हो जाएँगे हमारे कितने, n into n plus one और इंटू एन प्लस टू और अपॉन का आपका ये टू, ठीक है साहब। तो ये हो गए आपके टोटल नंबर ऑफ वर्टाइसेस। अब सुनिएगा, <clears throat> अपन एक काम करते हैं, इनिशियली जो हेड है उसको अपन जीरो मान लेते हैं और टेल को कितना मान लेते हैं, वन, ठीक है ना। इनिशियली अपन हेड के वैल्यू को क्या अज्यूम कर लेते हैं, जीरो, और इसको कितना अज्यूम कर लेते हैं, वन, किसको, टेल को। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, बस एक ही लाइन इसमें काम की है। आफ्टर ईच, अच्छा initial value of all vertices, initial, initial में कितना है भाई साहब, इनिशियल, इनिशियल तो सबका जीरो है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है भाई कितना, on each of the vertices, ठीक है ना। और क्या बोल रहा है, through these points lines are drawn this, each vertice place a coin heads up. Initially सारे के सारे कैसे हैं, हेड्स अप हैं। तो इनिशियली हमारी भाषा में लैंग्वेज कितनी हुई, जीरो हो गई, ठीक है साहब। अब आगे सुनिएगा, इसमें ये बोलते हैं after each move three zero becomes three one, after each move, हर तीन, आफ्टर ईच थ्री जीरो मूव लेंगे अपन तो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थ्री वंस में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब तीन हेड्स किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, तीन टेल में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो बात को यूँ समझिएगा, केथ मूव के बाद क्या होगा, द सम विल बी, केथ मूव के बाद जो सम बनेगा वो कितना बनेगा हमारा, केथ मूव के बाद, तो आफ्टर केथ मूव ये कितना बनेगा, f of k is equal to f of k plus का वन और प्लस का कितना, थ्री। यही हुआ आपका, सॉरी उल्टा लिख दिया मैंने ना। केथ मूव के बाद कितना हो जाएगा, f of k plus one और प्लस का थ्री, बिकॉज हर तीन मूवमेंट हेड अपन टर्न करेंगे तो किसमें कन्वर्ट होने वाला है, टेल में, ठीक है साहब। तो finally the number of tails, तो finally final the number of tails ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका n plus one into n plus two upon two. और इनिशियली ऑलरेडी कितना था, जीरो, इनिशियली कितना था आपका, जीरो। तो भाई साहब <clears throat> इनिशियली आपका जीरो था, तो हम क्या बोलेंगे अब, हम बोलेंगे <clears throat> ये वाली जो पिक्चर है थ्री डिवाइड्स दिस, इनिशियली ये वाली पिक्चर तो आपकी जीरो थी, ठीक है ना, तो थ्री डिवाइड्स दिस पिक्चर, ठीक है ना, तो थ्री डिवाइड्स दिस पिक्चर, तो n इज इक्वल टू क्या होगा, n इज इक्वल टू यहां तो होगा थ्री के प्लस वन और यहां होगा कितना, थ्री के प्लस का टू, सही है। N अगर आप चाह रहे हैं तो n क्या होगा, या तो थ्री के प्लस वन होगा या थ्री के प्लस टू होगा। अब नीचे कितना है आपका टू, तो जाहिर सी बात है आपका n जो हंड्रेड से छोटा हो, ठीक है ना, जो हंड्रेड से आपका छोटा हो, क्योंकि क्वेश्चन में ऑलरेडी कितना दिया हुआ है, क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है लेस देन दिस, तो कितना होगा सिक्सटी सेवन, ठीक है ना। तो ऐसे कितने मूव्स रहेंगे हमारे, सिक्सटी सेवन। बात क्लियर। चलिए अगला देखते हैं, अगला ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं। A positive integer n greater than one is called beautiful n, is called beautiful. N can be written in one and only one way. मतलब दुनिया में किसी भी नंबर को इनकी लैंग्वेज में ब्यूटीफुल कब बोला गया है, जब उसे आप केवल और केवल एक ही तरीके से लिख पाए, ठीक है ना। और वो तरीका क्या दिया है इन्होंने, n is equal to a one plus a two plus a three plus one a k for some positive integer. Fine, k आपका कैसा है, ग्रेटर देन वन, ठीक है साहब, और a one greater than equal to a two greater than equal to a three and so on. For example, इन्होंने इसी पूरी बात को एक एग्जाम्पल से मेंशन करा है, नंबर की ब्यूटी को। और नंबर की ब्यूटी क्या है भाई साहब, नंबर की ब्यूटी है सिक्स को उन्होंने लिखा है three into two into one, और इसी को अपन लिख सकते हैं three plus two plus one, and this is unique. इसके अलावा अपन और कोई टुकड़ों में नहीं तोड़ सकते इसको। Fine, but it is not beautiful since eight को ब्रेक करने के दो तरीके हैं, four plus two plus one plus one, four into two into one into one, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं two plus two plus two six plus one plus one, और टू इंटू टू इंटू टू और one into one. So uniqueness यहां पर क्या हो गई, लॉस्ट हो चुकी है। मतलब हम एट को दो अलग-अलग तरीकों से अपन ब्रेक कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं as per their definition given in the question. Fine, तो अब ये बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं भाई साहब सौ से पहले Find the largest beautiful number less than this. तो भाई 100 को तो भूल जाएं अपन, लेस देन 100, तो 99 से शुरू कर दें आप। तो आप 99 को लेंगे, आप 98 को लेंगे, 97 को, 96 को, और ऐसे लेते रहेंगे। और जैसे ही, जैसे ही आप देखें भाई पूरा का पूरा खेल किसका होगा, ऑड और प्राइम का, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल यूं समझिएगा बात को, अपन एक इलस्ट्रेशन से बात करें तो ये देखें जरा, जैसे 99 है तो 99 को अपन कैसे ब्रेक कर सकते हैं, 9 इंटू इलेवन और 79 टाइम्स ऑफ 1। तो 9 इंटू इलेवन और प्लस 79 टाइम्स ऑफ 1, ये कितना हो गया 99। बात क्लियर। अब जरा देखें इस 99 को ब्रेक करने का एक और तरीका था, इस 9 में से 3 को इधर दे दें तो ये कितना हो गया 33 इंटू 3, 99, ठीक है ना। मल्टीप्लीकेशन में तो मर्जी करे उतने ले लो, लेकिन इधर देखो ये हो रहा है 33 प्लस 3 36, लेकिन यहां पर 1 कितने आएंगे 66। तो आप देख रहे हैं आप एक 99 को दो अलग-अलग तरह से मेंशन कर पा रहे हैं। बात क्लियर है। तो अब जरा गौर फरमाइएगा, ब्यूटी यूनिकनेस यानी यूनिकनेस खराब हो गई है, यूनिकनेस इज लॉस्ट। और भी तरीके हो सकते होंगे, लेकिन हमें तो एक से ज्यादा तरीकों से जैसे ही हम मेंशन कर पाएंगे या डिफाइन कर पाएंगे तो it is called beauty is lost. Fine. तो सिमिलर वे अपन बात करते हैं 98 की, तो 98 को भी आप ब्रेक कर सकते हो फर्स्ट क्लास वाला, 49 इंटू 2 में कर लो, 49 और इंटू 2 और इंटू 1 1 1 एंड सो ऑन, और इधर भी 49 और प्लस का 2, एक तरीका तो ये, और प्लस 1 1 1, काउंट कर लो कितने 1 चाहिए आपको। फाइन है। अब जरा देखो जरा 49 इंटू 49 प्लस 2 और 49 इंटू 2, ठीक है, तो ये कितना हो गया आपका, अ, 49, 98 हो गया ना। तो 98 हो गया, तो मुझे लग रहा है 47 टाइम्स, क्योंकि यहां पर कितना हो रहा है, ये हो रहा है 51, 51, तो ये हो जाएगा आपका 47 टाइम्स 1, तो ये आपके 47 टाइम्स देख रहे हैं। तो 98 को ब्रेक करने का एक तरीका तो ये हो गया। अब दूसरा तरीका अपन इसको और कैसे कर सकते हैं, वही पुराना तरीका, इसमें से 7 को इधर ले लो तो ये हो गया आपका 14 इंटू 7, ठीक है साहब। अब इंटू 1 1 1, और सेम ईयर यहां पर आप कर सकते हैं कितना 14 और प्लस का 7 और प्लस 1 प्लस 1, तो यहां पर भी यूनिकनेस खरा-, खता-, यूनिकनेस खत्म हो गई है, यूनिकनेस इज लॉस्ट। तो एट लास्ट ऐसे करते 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 जैसे ही आप पहुंचेंगे 95 पर, 97 की भी यूनिकनेस खराब होगी, 90, 97 तो किसी कीमत पे ही नहीं हो सकता, 1 इंटू 97 है ना, और उसके बाद और कोई तरीका ही नहीं है इसका, ठीक है, तो भूल जाएं अपन। और 97 प्लस 1, अब देखें जरा अपन फाइनली 95 पर पिक्चर परफेक्ट बैठेगी, 95, तो ये 19 इंटू फाइव, ठीक है ना। और वैसे भी कमाल कहां पर होगा, जब ये दोनों आपके कैसे हैं, दोनों आपके प्राइम हैं, ठीक है। तो 19 इंटू फाइव और ऐसे ही आप 19 प्लस 5 कर लो तो कितनी बार मिलेगा, तो into one into one into one and so on, और इधर 19 प्लस का 5 और प्लस का 1 प्लस का 1 प्लस का 1, ठीक है ना। तो यहाँ पर यूनिकनेस खराब नहीं होगी। ये कितनी बार, 1941, तो ये आपका कितना हो जाएगा, 71 टाइम्स आ जाएगा ना, 71 टाइम्स, ओके। तो it comes out to be 71 times, और ये आप मल्टीप्लाई कर दीजिए 71 टाइम्स, तो 95 is the largest number which is lesser than 100 and which does not lost its uniqueness as per given in the question. Fine, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए साहब आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30। ये आपका स्मूथ सा क्वेश्चन है, बोल रहा है let d of m denote, मतलब इसने d of m में कोई फंक्शन से डिफाइन कर दिया है। D of m denote the number of positive integer divisors. इस बार डिवाइजर के काफी सारे क्वेश्चन आए, ठीक है साहब। तो let d of m denote the number of positive integer divisors of a positive integer m, ठीक है साहब। Positive integer divisors of positive integer m. R is the number of integers n less than equal to equal to less than equal to 2023 for which summation I is equal to di is odd. ठीक है साहब, देखते हैं अब जरा। तो find the sum of digits of r, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, शुरू कर लेते हैं अपन d of 1 से d of 2 से एंड सो ऑन, ऐसे निकाल लेते हैं मजाक में। तो d of 1 इसके डिवाइजर्स कितने होंगे, 1। D of 2 इसके डिवाइजर्स कितने होंगे हमारे, d of 2 के डिवाइजर्स हो जाएंगे 2, ठीक है साहब, 1 और 2। और d of 3 के डिवाइजर्स कितने होंगे, ये आपका 1 और 3, इसके भी 2 ही होंगे। D of 4 के डिवाइजर्स कितने होंगे, 3, 1 होगा, 2 होगा और 4 होगा, सही है ना। उसके बाद 5 के, d of 5 के डिवाइजर्स कितने होंगे, d of 5 के डिवाइजर्स 2 ही होंगे। D of 6 के डिवाइजर्स कितने होंगे, 1 2 3 6, तो ये हो गया आपका कितना 4। D of 7 के डिवाइजर्स कितने होंगे, 2। D of 8 के डिवाइजर्स कितने होंगे, ये होगा आपका 1 2 4 8, इसके भी 4 होंगे, फाइन। और उसके बाद d of 9 के डिवाइजर्स कितने होंगे, d of 9 के डिवाइजर्स होंगे 1 9 और 3। तो पॉइंट टू बी नोटेड, सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज जो भी आपका परफेक्ट स्क्वायर होगा उसी के नंबर ऑफ डिवाइजर्स हमेशा कितने होते हैं, ऑड। बाकी सारे नंबर्स के 1 को छोड़ के ना, 1 को छोड़ के बाकी सबके डिवाइजर्स कैसे होंगे, नंबर ऑफ डिवाइजर्स हमेशा इवन होंगे। फाइन, पहली चीज। अब एक काम करते हैं, उनकी लैंग्वेज में बात करते हैं अपन, इनकी लैंग्वेज में बात करें अपन तो n is equal to one, n is equal to one पर कितना होगा, d of 1। अब d of 1 ये तो हो गया आपका 1, अब d of 1 हमें रख लेना चाहिए, नो प्रॉब्लम। अब n इक्वल टू 2 पर मतलब d of 2, d of 2, d of 2 कितना होगा, d of 2 समेशन है तो 1 से लेके 2 तक, तो d of 1 plus d of 2 ये कितना होगा, 2 और 1 3, तो ये हो जाएगा आपका n of equal to plus, ये हटा दें अपन, ये नहीं है, है ना, तो d of 1 और ये कितना आएगा आपका 3, ये भी चल जाएगा क्योंकि अगला हमसे डिमांड किसकी कर रहा है, हमसे डिमांड कर रहा है when summation of di is odd, n equal to 3 पे देखते हैं तो di of 1 मतलब प्लस di of 2 और di of 3, ये कितना होगा आपका 2 2 4 और 1 5, ये भी आपका 5, ये 5 चल जाएगा। n is equal to 4, n is equal to 4 का मतलब कितना हुआ, ये हुआ आपका d of 1, ये हुआ आपका d of 1 plus d of 2, ये हुआ d of 3 और ये आपका d of 4, तो ये कितना हुआ आपका, ये हो जाएगा आपका कितना 3 2 5 और 3 8, ये गड़बड़ कर गया, ये आपका गड़बड़ कर गया, ठीक है ना। तो आप देख पा रहे हैं जितने भी ऑड वाले थे वहां पर कोई दिक्कत नहीं थी, यानी इक्वल टू 1 2 3। पहली गड़बड़ हमें कहां मिली, हमें पहली गड़बड़ मिली n is equal to 4 पर। बिलीव मी, अगली गड़बड़ ऐसे ही आप चलते जाओगे तो अगली गड़बड़ आपको मिलेगी n is equal to 9 पर। सेम वे आप जाओगे तो आपको मिलेगी n is equal to 16 पर। तो बस बन गया आपका पैटर्न। अब हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए कितना, बहुत सीधी सी बात है, हर दो ऑड के बाद एक उनको सब्सट्रैक्ट करना है। तो यूं तो एक डायरेक्ट फॉर्मूला भी है इसका, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है टू एन का square minus two n minus one का होल स्क्वायर। नहीं भी है तो आप गरीब तरीके से कर सकते हैं। हमें जाना कहां तक होगा, 44 के स्क्वायर तक ही जाना होगा, क्योंकि 45 का स्क्वायर जो है आपका 2023 से बड़ा हो जाएगा, 2025 हो जाएगा होपफुली, ठीक है ना। तो 44 के स्क्वायर तक जाना है। तो बात सीधी सी है भैया, हमारा जो रिक्वायर्ड सम है वो कितना हो जाएगा, हमारा रिक्वायर्ड सम हो जाएगा, आ, 2 का स्क्वायर माइनस का 1 का स्क्वायर और फिर प्लस कितना 4 का स्क्वायर माइनस 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर माइनस 3 का स्क्वायर प्लस, आ, ये पिक्चर जाएगी टिल कहां तक, 44 के स्क्वायर माइनस 43 के स्क्वायर तक। तो अब इसमें बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस लगाने की जरूरत नहीं है। Two plus one, two plus one plus four plus three और प्लस, अरे भाई 4 माइनस 3 तो ऑटोमेटिक आपका 1 हो ही गया ना सबका, A plus B A minus B, और ये कितना हुआ 43 और प्लस का 44। तो मुझे लग रहा है ये सीधा सीधा क्या हुआ भाई, ये सीधा सीधा हो गया हमारा सम ऑफ फर्स्ट 44 नेचुरल नंबर, सही है। तो sum of first 44 natural number निकाल दीजिए n into n plus one by two से, सही है। तो ये कितना हो जाएगा 44 और इंटू ये हो गया आपका 45 अपॉन का 2, तो ये हो गया आपका कितना 22 and it comes out to be कितना 990। लेकिन हमसे शायद क्वेश्चन में पूछा है सम ऑफ द डिजिट्स, है ना, सम ऑफ द डिजिट्स ही है, तो सम ऑफ द डिजिट्स कितना हो जाएगा आपका सम ऑफ डिजिट्स 18, ठीक है। तो 18 इसका आंसर फाइनल। ओके, तो थैंक यू।